StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों, पिछले 10 दिनों में जियोपॉलिटिक्स की दुनिया में कुछ महत्वपूर्ण इंसिडेंट्स हुए हैं। सबसे पहले चाइना ने इंडिया के साथ एलएसी पे बॉर्डर पेट्रोलिंग अग्रीमेंट साइन करा। चाइनीज प्रीमियर शी जिनपिंग ने स्टेटमेंट दिया कि they will take Taiwan और even if they have to use military force वो ताइवान को लेकर रहेंगे। उसके बाद चाइना ने अपनी वॉरशिप से ताइवान को हर तरफ से एनसर्कल कर लिया। इसी के बीच बाइडेन का स्टेटमेंट आता है कि they will protect Taiwan at any cost. कुछ ही दिन पहले रशियन प्रेसिडेंट पुतिन जो हैं वो नॉर्थ कोरिया को विजिट करने गए। नॉर्थ कोरिया ने इसके बाद अपने सदर्न पार्ट में साउथ कोरिया के साथ जो भी रोड्स लिंक अप हो रही थी उन सबको ब्लो अप कर दिया। उसके बाद नॉर्थ कोरिया ने लगभग 3000 के आसपास अपने सोल्जर्स रशिया में यूक्रेन वॉर में रशिया की सपोर्ट करने के लिए भेजे, जिसे अभी साउथ कोरिया की इंटेलिजेंस एजेंसी और सीआईए ने फेशियल रिकॉग्निशन के माध्यम से कंफर्म कर दिया है। अब जो किम जोंग उन है उसने भी अनाउंसमेंट करी है कि भाई मेरी कंट्री के 14 लाख लोगों ने आर्मी में पार्टिसिपेट करने के लिए एप्लीकेशन दिया है। इसी के बीच पिछले हफ्ते कनाडा और फाइव आईज अलायंस ने निज्जर मर्डर केस में भारत के डिप्लोमेट्स और इंटेलिजेंस का पब्लिकली अनाउंस करके इन्वॉल्वमेंट बताया है। इसके बाद इंडियन फॉरेन मिनिस्टर 2015 के बाद पहली बार पाकिस्तान में एससीओ का समिट अटेंड करने गए और अभी भारतीय prime minister Narendra Modi BRICS summit attend करने गए हैं, जहां दो महत्वपूर्ण घटनाएं हुई। पहला, 2019 के बाद पहली बार इंडियन प्राइम मिनिस्टर और चाइनीज प्रीमियर के बीच बायलैटरल टॉक्स हुई और साथ ही वहां पे Putin, Xi Jinping and prime minister Modi ने ब्रिक्स करेंसी लॉन्च करी या इस लॉन्च करने की बात करी। पुतिन ने एक नोट भी दिखाया जो आप सबने देखा होगा। इसके बाद एक रिपोर्ट आती है कि यूएसए के ऊपर 35 ट्रिलियन का डेट है और आज की डेट में इस डेट को रीपे करने के लिए उसकी ईयरली इंटरेस्ट पेमेंट 1 ट्रिलियन को क्रॉस कर चुकी है। और लास्टली फिफ्थ नवंबर को यूएसए में प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हैं, जहां ट्रंप और कमला हैरिस इस प्रेसिडेंशियल रेस के कॉन्टेस्टेंट्स हैं। अब दोस्तों, ये सब मेजर जियोपॉलिटिकल इवेंट्स एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और अगर आप इन्हें ध्यान से ऑब्जर्व करें तो इनमें एक नया थ्रेड निकल के आता है जो इस बात को प्रूव करता है कि the next war will be definitely fought near Korean peninsula and Taiwan. अब इन जियोपॉलिटिकल इवेंट्स के पीछे का हिडन लिंक क्या है, इन सब कंट्रीज का हिडन एजेंडा क्या है, क्योंकि ये हिडन एजेंडा हमारे लिए जानना जरूरी है because this is going to shape the twenty first century of human history. और आज की इस क्लास में हम इन सब इवेंट्स को डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन इस सबसे पहले मैं आपको एक सिनेरियो बताता हूं।
दोस्तों देखो, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में ना फिफ्थ ऑफ नवंबर को इलेक्शंस होने वाले हैं। Now this is sure that उनके present president Biden isn't coming back to power, क्योंकि वो इलेक्शन कंटेस्ट ही नहीं कर रहे। अब बचे वहां पे दो लोग, one is Donald Trump, second is Kamala Harris. अब डोनाल्ड ट्रंप के साथ रशिया और चाइना का अपने ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शंस को लेकर ऑलरेडी एक पास्ट एक्सपीरियंस है। अब क्योंकि ये दोनों कंट्रीज रशिया, चाइना और versus NATO and US, Middle East में ईरान, इजराइल और for that matter Israel Palestine war में एक दूसरे के अगेंस्ट खड़े हैं, तो वापस आके न्यूली इलेक्टेड ट्रंप इनको इकोनॉमिक रैथ का नुकसान ना पहुंचाए, उससे पहले ही they want to open a new front for him, and that front is in the Korean Peninsula and Taiwan region. और रही बात कमला हैरिस की, अगर कमला हैरिस वापस आती है तो उस सिनेरियो में भी एक इनएक्सपीरियंस्ड प्रेसिडेंट के लिए दूसरा फ्रंट संभालना ऑल टुगेदर एक चैलेंजिंग टास्क हो जाएगा, जिसका आज की डेट में रशिया और चाइना को पता है। अब इसका फायदा ये दोनों के दोनों मिडिल ईस्ट में उठाएंगे। और ब्रिक्स समिट के बाद ही कल ही आपने ये बात देखी कि इजराइल के अगेंस्ट रशिया और चाइना का एक जॉइंट स्टेटमेंट आ गया कि भाई हम ईरान की साइड खड़े हैं। दूसरा, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का आज की डेट में चार्म है उसका डॉलर, और वो डॉलर ऑलरेडी वीक हो रहा है। और ये दोनों ब्रिक्स प्लेटफॉर्म का यूज करके चाइना और रशिया डी डॉलराइजेशन और वेस्टर्न सैंक्शंस को ओवरकम करने के लिए ब्रिक्स करेंसी को लॉन्च कर रहे हैं। अब तीसरा, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की इकोनॉमी जो है वो एक डीप डेट में है। इस टाइम यूएसए के ऊपर लगभग 35.7 ट्रिलियन डॉलर का डेट है, जिसमें से अब यूएसए का नियरली इंटरेस्ट पेमेंट एक ट्रिलियन डॉलर से ऊपर जा चुका है, जिससे इनका अनुमान है कि यूएसए का internal economy will be crippling very soon. अब इसमें शी जिनपिंग के माइंडसेट को अगर हम समझें तो चाइना के चार मेजर बॉर्डर्स हैं। नॉर्थ में रशिया है। अब रशिया के साथ जहां ऑलरेडी जी और पुतिन हमें साथ में दिखाई दे रहे हैं, तो they are secure from there. दूसरा, अगर हम उसकी वेस्टर्न साइड की बात करें तो आज की डेट में वहां सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं, जहां हमें लास्ट डिकेड में इतना कोई खास डिस्प्यूट देखने को नहीं मिलता। तीसरा, अगर हम साउथ की बात करें तो वहां पे इंडिया है। इंडिया में अक्साई चिन में they are at war, India में अरुणाचल में they are at tussle, India में गलवान के आसपास हमें टसल देखने को मिला था, लेकिन वहां पे अभी इन्होंने डीएस्केलेट कर लिया है और इन्होंने एलएसी पर बॉर्डर पेट्रोलिंग के ऊपर अग्रीमेंट साइन कर लिया है, या बातें चल रही हैं, जिसके बारे में कल शक एक जताया था जयशंकर जी की स्टेटमेंट ने, क्योंकि इससे पहले इसको राजनाथ सिंह ने कंफर्म कर दिया था। और चौथा है ईस्ट में कोरियन पेनिनसुला, जापान, ताइवान और साउथ चाइना सी।
अब चाइना के शी जिनपिंग का माइंडसेट इस टाइम पे ये है कि बाकी तीनों साइड एक पीस एस्टैब्लिश करके अगर हमें कल को चौथी साइड एक नया फ्रंट खोलना भी पड़ता है तो हमें इस तरफ से प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े और हम ईस्टर्न पे, ईस्टर्न फ्रंट के ऊपर, चाइना की ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर एक नया फ्रंट खोलते हैं। बिकॉज आज की डेट में ताइवान कैप्चर करना चाइना के लिए अपनी सुपर पावर प्रोजेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है, अपने इंटरनल डिसेंट को सप्रेस करने के लिए इंपॉर्टेंट है और ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की बैकबोन चिप और सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी के लिए चाइना के लिए ताइवान आज की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी कंटेक्स्ट में अगर हम नॉर्थ कोरिया की बात करें तो जो न्यूज़ वायरल हुई कि उसके 3000 सोल्जर्स को फेशियल रिकॉग्निशन से साउथ कोरिया की इंटेलिजेंस एजेंसी और सीआईए ने आज की डेट में वेरीफाई कर दिया है, तो उसके दो लॉजिक निकल के आ सकते हैं। सबसे पहला तो ये कि ये एक अलायंस का पार्ट हो सकता है जिसमें रशिया, चाइना, नॉर्थ कोरिया और ईरान ये मिल के वेस्टर्न पावर्स और नेटो को एक टक्कर देने की कोशिश करेंगे। और दूसरा ये है कि नॉर्थ कोरिया इन सबके बीच ये मौका जो है वो कोरियन पेनिनसुला की रीयूनिफिकेशन के लिए भी यूज कर सकता है, जो 1953 से इन दोनों मुल्कों के बीच, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच में एक हॉट मुद्दा है। अब बोला जाता है कि हम हिस्ट्री से बहुत कुछ सीख सकते हैं। इसी बात को अगर मैं आपको परवेज मुशर्रफ की एक स्टेटमेंट से बताऊं तो आप बेहतर तरीके से समझ पाओगे। जब पाकिस्तान ने मुजाहिद क्रिएट करके अफगानिस्तान में भेजे थे तो मुशर्रफ का बयान आया था कि do you think we have trained them to fight in Afghanistan? No, this is their training to fight in Kashmir. दरअसल कोरियन आर्मी ने 1953 से कोई वॉर नहीं लड़ा यार। अभी हो सकता है कि ये रशियन हेल्प उनके लिए अपनी आर्मी को एक प्री वॉर एक्लेमेटाइजेशन देने का एक चांस हो। और तीसरा एक कारण यह भी निकल के आता है कि ऐसा मूव और अनाउंसमेंट्स किम जोंग उन तभी करता है जब उसे अपने देश में अपने खिलाफ कोई लोगों या कुछ लोगों के मन में एक मास डिसेंट दिखाई देता है। और इस टैक्टिक से over the years in the history कई सारे लीडर्स इसको इस्तेमाल करते आए हैं ताकि वो अपने लोगों को नेशनल सिक्योरिटी के नाम पर एकजुट कर पाए। अब इसमें एक एंगल पाकिस्तान, नॉर्थ कोरिया और ईरान का एक्सेस का भी निकल के आ रहा है, क्योंकि आप सबको ये बात पता होगी या पता होनी चाहिए कि भाई नॉर्थ कोरिया ने जब अपना आईसीबीएम यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल जब बनाई थी तो उसको बनाने के लिए इसको हिडन सपोर्ट ईरान और पाकिस्तान से मिला था। अब अगर आज की डेट में ये नया थिएटर बनता है, क्योंकि मिडल ईस्ट में एक थिएटर ऑलरेडी गोइंग ऑन है, दूसरा अगर थिएटर यहां पे बनता है तो चाइना को ताइवान का लालच होगा, नॉर्थ कोरिया को कोरियन पेनिनसुला की रीयूनिफिकेशन का लालच होगा, रशिया को इसमें इंटरेस्ट है कि अगर ये फ्रंट खुलता है तो US एंड नेटो की जो फोर्सेस हैं वो यूक्रेन फ्रंट से थोड़ी ईज आउट हो जाएंगी, जिसमें अभी तक उसने अपनी मेजर आर्टिलरी और साथ में दो लाख से ज्यादा सोल्जर्स गंवा दिए हैं।
और कुछ ऐसा ही इंटरेस्ट ईरान का भी हो सकता है कि अगर ये फ्रंट खुलता है तो शायद US एंड नेटो इतनी ज्यादा एड इजराइल को ना दे पाए जो वो आज की डेट में दे रहा है। अब चलिए सारी कहानी को विस्तार से डिकोड करते हैं और इस किस्से को धीरे-धीरे बिट्स एंड पीसेस में समझ के एक लिंक बनाने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, chapter number 1, with the eagle in the flight and dragon on the rise, the clash of empires is no longer a distant thunder. It's the storm that will shape the century. The two big players. What if US and China goes into war? दोस्तों, प्रेजेंट डेट में आज से पहले ये दोनों कंट्रीज, अगर हम डायरेक्ट वॉर की बात करें, डायरेक्ट एक दूसरे के साथ कॉन्फ्रंटेशन में आई हैं, ऐसा मौका बहुत कम देखने को मिला है। एक बात थी 1800s की, उसके बाद बॉक्सर रेबेलियन की बात करें 1899, 1901 में हुई जो, उसके बाद लगभग कुछ हद तक हम इन दोनों कंट्रीज की जो कॉन्फ्रंटेशन थी वो 1950 से लेके 53 में जो कोरियन पेनिनसुला की वॉर थी तब देखने को मिली थी। लेकिन तब से लेकर अब तक 70 साल हो गए, ये दोनों कंट्रीज जरूर लड़ती हैं, इकोनॉमिक लेवल पे लड़ती हैं, लेकिन हमें इन दोनों में डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन देखने को नहीं मिली। अब दोस्तों, आज के टाइम में यूनाइटेड स्टेट्स दुनिया की सबसे बड़ी मिलिट्री पावर है और चाइना अगर हम बात करें तो वो एक रैपिडली राइजिंग पावर है जो आने वाले टाइम में यूएसए को चैलेंज करने की कैपेबिलिटी जरूर रखता है, लेकिन अभी वो इस लेवल तक नहीं पहुंचा है। अब शुरू करने से पहले एक और इंपॉर्टेंट सवाल, क्या इन दोनों के बीच कॉन्फ्लिक्ट होना प्रोबेबल है? The answer to this question is a big yes. ये दोनों पावर्स एक सिचुएशन में फंसे हुए हैं जिसे हिस्टोरियंस थूसीडाइडीज ट्रैप कहते हैं। अब थूसीडाइडीज एक एंशिएंट ग्रीक हिस्टोरियन थे जो एथेंस और स्पार्टा के राइज और फॉल के बारे में लिखते हैं। अब थूसीडाइडीज का कहना है कि जब एथेंस की मिलिट्री पावर बढ़ने लगी थी तो स्पार्टाज में अपनी टॉप पोजीशन खोने का डर पैदा हो गया था और जिसकी वजह से स्पार्टा एंड एथेंस के बीच एक लड़ाई होती है और उन दोनों में इस वॉर को रोकना इनएविटेबल हो गया था। अब अगर आप सोच रहे हैं कि भाई ये तो बहुत पुरानी बात है, तो मैं आपको बता दूं कि ह्यूमन हिस्ट्री के पिछले 500 सालों में जब भी एक राइजिंग पावर ने एक प्री एग्जिस्टिंग पावर को चैलेंज किया है तो 16 में से 12 बार वॉर हुआ है। Hence clearly US and China के बीच वॉर को अवॉइड करना इतना आसान नहीं लगता। लेकिन सोचिए, अगर ये दोनों मिलिट्री जाइंट्स एक दूसरे के अगेंस्ट एक डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट में आ जाते हैं और ये सब चाइना की अपनी बाउंड्री पे होता है, यानी कि चाइना की ईस्टर्न कोस्ट पे होता है, तो क्या चाइना अपने आप को यूएस इन्वेजन से बचा पाएगा? अब इनमें दोनों कंट्रीज में उस फ्रंट पे सबसे बड़ा फ्लैश पॉइंट आज की डेट में ताइवान का इशू है। ताइवान की इंडिपेंडेंस और चाइना का साउथ पैसिफिक में अग्रेसिव एक्सपेंशन दोनों नेशंस के बीच टेंशंस को बढ़ा रहा है। अब अगर वर्स्ट केस सिनेरियो होता है और यूएस इन्वेड करने का प्लान बनाता है तो क्या वो सक्सेसफुल हो पाएगा?
देखो, आज की डेट में यूएसए की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ उसकी all over the globe military presence है और इसका क्रेडिट जाता है उसके डिफेंस अग्रीमेंट्स को जो उसने अपने अलाइज के साथ साइन करें। ये अग्रीमेंट्स सिर्फ यूएसए को ही नहीं बल्कि उसके जितने भी अलाइज हैं, यानी कि होस्ट कंट्रीज जिसके साथ अग्रीमेंट हुआ है और वहां पे उसने अपना बेस बनाया है, उनको भी एक इकोनॉमिक और सिक्योरिटी बेनिफिट देते हैं। अगर हम बात करें तो यूएसए के पास जापान में, फिलीपींस में, गुआम में, साउथ कोरिया में, सिंगापुर में, ऑस्ट्रेलिया में, थाईलैंड में मिलिट्री बेसिस का एक बहुत बड़ा नेटवर्क है। और इस नेटवर्क का फायदा यह है कि अगर वॉर जैसा सिचुएशन होता है तो यूएस अपने फोर्सेस को जितनी जल्दी से जल्दी हो पाए डिप्लॉय कर पाएगा। अब दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो चाइना फेस करता है वो ये है कि उनकी जो इकोनॉमी है वो ओवरसीज ट्रेड रूट्स के ऊपर हेवीली डिपेंडेंट है। अगर हम इसका क्वांटम समझें, आज की डेट में चाइना का 60% से ज्यादा ट्रेड साउथ पैसिफिक के थ्रू पास होता है, जहां पे यूएसए के बेसिस हैं। और प्रेजेंट US मिलिट्री पोजीशनिंग को देखकर यह लगता है कि यूएसए का एक फुट चाइना ट्रेड की जगुलर वेन पे है। अब ऐसे में अगर वॉर होती है तो यूएसए इजीली नेवल और एयर ब्लॉकेड शुरू कर सकता है, जो चाइना को इकोनॉमिकली कोलैप्स करने के लिए काफी होगा। अब इसके रिस्पॉन्स में चाइना अपनी नेवी उतारेगा। तो चलिए अब हम नेवल स्ट्रेंथ की बात करें तो ये एक एस्टैब्लिश्ड फैक्ट है कि चाइना की नेवी जो आज की डेट में है वो प्रेजेंटली यूएसए से ज्यादा शिप्स रखती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन उनकी मेजर लिमिटेशन है कि ये चाइनीज नेवी अपने शोर्स से दूर ऑपरेट नहीं कर सकती, यानी कि अपनी जो उनकी कोस्टलाइन है उससे दूर ऑपरेट नहीं कर सकती, क्योंकि ज्यादातर चाइना की नेवी की जो ट्रेनिंग करी गई है, चाइना की जो नेवी बनी है वो कोस्टल डिफेंस के लिए बनाई गई है, जिसका डायरेक्ट इंप्लीकेशन ये निकलता है कि चाइना के लिए अपने ट्रेड रूट्स, जैसे कि one of the important here we are talking about is Malaccan Strait, उसको सिक्योर करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। और आज की डेट में मलक्का स्ट्रेट से उसका 60% क्रूड ऑयल, 66% नेचुरल गैस और ओवरऑल मैरीटाइम ट्रेड का 66% हिस्सा यहीं से पास होता है। अब चाइना के जो वॉरशिप्स हैं अगर अपने टेरिटोरियल वाटर्स को छोड़कर बाहर निकलने की कोशिश करेंगे, यहां एक और प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी। इसमें यूएसए के अलाइज और पार्टनर्स जो हैं, जो वॉर के केस में जरूर यूएसए का साथ देंगे, डेफिनेटली देंगे, क्योंकि उनके अग्रीमेंट्स साइंड हैं और वो यूएसए का कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस खोने का डेयर नहीं कर सकते। वो हर तरफ से चाइना को एक थ्रेट पोज करेंगे। लेकिन यह भी सच है कि चाइना के पास अपनी People's Liberation Army rocket force है, जिसको आप पीएलएआरएफ बोलते हो, जो यूएसए के बेसिस जो भी हैं, चाहे वो गुआम में, चाहे साउथ कोरिया में, चाहे जापान में और शायद फिलीपींस को भी हैवी मिसाइल से टारगेट करना शुरू कर देगा। अब ये अटैक्स इतने सीवियर होंगे कि यूएसए ने इन देशों में जो मिसाइल डिफेंसेस लगाए हैं वो उनको भी ओवरवेलम कर सकते हैं। जैसे कि कल ही ईरान ने इसराइल को थ्रेट दिया है कि भाई तुमने यूएसए से थाड को मंगा तो लिया है, लेकिन जैसे हमने तुम्हारा जो आयरन डोम था उसको ब्रीच करा, सिमिलर तरीके से थाड भी ब्रीचेबल है।
अब इससे क्या होगा, यूएसए के जो बेसिस हैं उसको बहुत ज्यादा डैमेज पहुंचेगा और इस केस सिनेरियो में यूएस के ऑफेंसिव ऑपरेशन कुछ वीक्स के लिए डेफिनेटली डिले हो जाएंगे। लेकिन यहां एक और बात भी है, अब चाइनीज मिसाइल्स जब आएंगी जो कि पीएलएआरएफ लॉन्च करेगा, उससे definitely Japan, South Korea, Philippines या जहां भी वो लॉन्च करेगा वहां पे कोलेटरल डैमेज होगा और कोलेटरल डैमेज में मिलिट्री असेट्स के साथ साथ उनके सिविलियंस को भी अटैक का शिकार होना पड़ेगा, जो कि इन कंट्रीज की जो पोजिशनिंग है वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की साइड पर और भी स्ट्रॉन्ग कर देगा। अब इन सब डेवलपमेंट्स के बीच कुछ महीनों में यूएस चाइना की नेवी और एयरफोर्स को डोमिनेट करके उनके ऊपर एक इकोनॉमिक स्ट्रैंगल होल्ड बना लेगा, जो चाइना को वॉर में वीकन कर देगा। और रियल वर्ल्ड में यूएसए का प्लान भी यही है कि चाइना की नेवी और एयरफोर्स को डिस्ट्रॉय करना और उसको इकोनॉमिकली कोलैप्स करने के लिए मजबूर कर देना। चाइना की सबसे बड़ी कमजोरी चाइना के एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं, क्योंकि इन दोनों देशों के बीच में अगर वॉर होगी तो इन दोनों देशों के बीच में एक जायंट पैसिफिक ओशन है। अब यूएसए के पास ऑलरेडी जेराल्ड आर फोर्ड है जो 365 डेज पानी में रहने की कैपेबिलिटी रखता है, यूएसए आ जाएगा। लेकिन चाइना के पास जो एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं वो बहुत ज्यादा कमजोर हैं। प्रेजेंटली चाइना के पास तीन कैरियर्स हैं। सबसे पुराना है उनका लियोनिंग, जो कि एक नाइंटीज़ एरा यूक्रेनियन बिल्ट शिप है और प्रेजेंटली चाइना उसको फाइटिंग के लिए नहीं, सिर्फ ट्रेनिंग पर्पज के लिए यूज कर रहा है। चाइना का सेकंड कैरियर है शैंडोंग और तीसरा कैरियर है फुयान। अब दो जो शैंडोंग एंड फुयान है इनमें एडवांस्ड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कैटापुल्ट्स लगी हुई हैं, बट एनीवे किसी भी हालत में यूएसए का super carrier USS Gerald R Ford इन सबसे एडवांस है। और दूसरा, अगर हम माने कि जो दो चाइनीज एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं वो एक यूएस के जो जेराल्ड आर फोर्ड है उसको टक्कर देने के लिए आए भी, तो पीपल्स लिबरेशन आर्मी की जो नेवी है उसको अपने पायलट्स को या कैरियर पायलट्स को आज की डेट में दो अलग तरह के टेक ऑफ्स पर ट्रेनिंग देनी होगी, जिसमें अभी वक्त लग सकता है और यह भी चाइना के लिए एक चैलेंज होगा। अब दूसरा, यूएसए की नेवी के पास एक एआरजी है, एआरजी यानी कि एम्फीबियस रेडी ग्रुप। ये एम्फीबियस रेडी ग्रुप्स के दो तीन यूनिट्स फॉरवर्ड डिप्लॉय करके हमेशा यूएस रखता है, जिसमें से प्रेजेंटली अगर हम बात करें तो एक मेडिटेरेनियन सी में है क्योंकि वहां पे इसराइल वाला वॉर चल रहा है, एक पर्शियन गल्फ में है और तीसरा इंडियन ओशन रीजन में है, और एक या दो वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में भी आज की डेट में माना जा रहा है कि वो वहां पे प्रेजेंट है। अब इस वक्त एक एआरजी ओकिनावा जापान में बेस्ड है। एआरजीज को अगर आप डिफेंस की दुनिया में समझो तो एआरजीज को कैरियर स्ट्राइक ग्रुप्स के साथ अटैच किया जाता है, जो इन्हें लैंड और सी बेस्ड अटैक से प्रोटेक्ट करते रहते हैं। अगर हम यूएस नेवी की बात करें तो वो अकेली ही आज की डेट में पीएलएन को हैंडल कर सकती है, लेकिन अगर शूटिंग का कोई वॉर होता है तो इसमें दूसरी कंट्रीज भी शामिल हो सकती हैं जो चाइनीज नेवल पावर को अपोज करती हैं। इन कंट्रीज में आपका जापान है, साउथ कोरिया है, फिलीपींस है, वियतनाम है, इंडोनेशिया है, ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है और यहां तक कि इंडिया भी शामिल है।
दूसरा, साउथ चाइना सी को अपना बनाने के चक्कर में चाइना के जो कंटिन्यूअस एफर्ट्स इस एरिया में चल रहे हैं, उसने सब नेवल पावर्स को डोमेस्टिकली स्ट्रेंथन करना शुरू कर दिया है, क्योंकि अब सबको थ्रेट फेस होता है तो सब अपने अपना मिलिट्री कैपेबिलिटीज को बढ़ाएंगे। फॉर that exam, अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं, जापान की एग्जाम्पल देखते हैं। अब दुनिया के सबसे बड़े डिस्ट्रॉयर्स जापान बना रहा है, जिनकी कैपेबिलिटी जापान का कहना है कि 20,000 टन के आसपास होगी। आप इसकी समझना चाहते हो तो यूएस जो कि आज की डेट में टॉप पे बैठा है, उसके जो जुमवॉल्ट डिस्ट्रॉयर्स हैं वो भी सिर्फ 16,000 टन के आसपास के हैं। अब ये डिस्ट्रॉयर्स जापान के जो पहले लिजुमो और कागा कैरियर्स हैं उनको कॉम्प्लीमेंट करेंगे। जो लिजुमो और कागा हैं वो आज की डेट में सिर्फ हेलीकॉप्टर डिस्ट्रॉयर्स को कैरी कर सकते हैं, लेकिन लेकिन इसके बनने के बाद ये एफ थर्टी फाइव बी जो कि एक advanced joint striker fighter jet है, ये उसको भी ऑपरेट कर पाएंगे। और जब ये कंप्लीट हो जाएंगे तो ये जापान के वर्ल्ड वॉर टू के बाद के पहले कैरियर्स होंगे। इसके बाद जापान के अलावा यूएसए ने ऑस्ट्रेलिया और ग्रेट ब्रिटेन के साथ भी एक लॉन्ग टर्म अग्रीमेंट साइन करा है, जिसमें वो state of the art nuclear powered attack submarines का फ्लीट बिल्ड कर रहा है। इसी के बीच इंडिया ने भी अपनी नेवल स्ट्रेंथ को बढ़ाया है, स्पेशली तब जब चाइना के साथ हमारा हिमालयन बॉर्डर पर वॉयलेंट कॉन्फ्रंटेशंस ऑलरेडी चल रहे थे। अब अगर हम इस सिनेरियो को एक कदम और आगे ले जाएं कि भाई ये तो समंदर में लड़ाई हो रही है, और हम ये सोचें कि United States of America China को इन्वेड करने का प्लान करता है, तो इस इन्वेजन का क्या सिनेरियो होगा? तो अगर यूएसए ग्राउंड लेवल के ऊपर चाइना में इन्वेजन करता है तो यूएसए को अपनी एम्फीबियस फोर्सेस को फुल स्केल पर डिप्लॉय करना होगा। और अगर यूएस अपनी एग्जिस्टिंग ग्लोबल कमिटमेंट्स को बरकरार रखते हुए इन्वेजन की प्लानिंग भी करे तो यूएसए को आज की डेट में पोटेंशियली अपनी मिलिट्री में 145 मिलियन एडिशनल पर्सोनल ऐड करने पड़ेंगे। अब इसका अगर हम कंपैरिजन चाइना के साथ करके देखें तो चाइना की पॉपुलेशन लगभग 1.3 बिलियन है और उनकी मीडियन एज देखते हुए आज भी थ्योरेटिकली चाइना 753 मिलियन लोगों का एक डिफेंसिव फोर्स आराम से बना सकता है। But this all will require money, इसके लिए पैसा चाहिए होगा, क्योंकि ग्राउंड रियलिटी तो यही बोलती है कि भाई अगर आपको अपनी फोर्स को लेके आना है तो मिलिट्री इक्विपमेंट चाहिए होंगे, उनकी ट्रेनिंग चाहिए होगी। बट ग्राउंड रियलिटी ये कि चाइना का जो मिलिट्री बजट है वो बहुत छोटा है और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के ट्रेड ब्लॉकेड और एयर और नेवल अटैक्स की वजह से चाइना की इकोनॉमी पहले से ही स्ट्रगल कर रही होगी, और हेंस रियलिस्टिकली चाइना अपनी इतनी बड़ी पॉपुलेशन का सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा ही ट्रेन और इक्विप कर पाएगा। लेकिन वहीं पे कुछ उसी तरह अगर हम यूएसए को भी देखें कि भाई यूएसए इतने लोग अपने अंदर ले आएगा जो उसकी रिक्वायरमेंट है, तो वो भी अपने सारे रिजर्व स्क्वाड्स को इक्विप नहीं कर पाएगा, जिससे इन the end अगर हम नंबर्स के एडवांटेज देखें तो वो डेफिनेटली चाइना के हाथ में रहेगी ग्राउंड इन्वेजन के सीन में।
अब अगला सिनेरियो आता है कि इन दोनों कंट्रीज के बीच द जायंट पैसिफिक ओशन है। तो देखो यूएसए ट्रेडिशनली काफी फास्ट है। लार्ज स्केल ट्रूप मूवमेंट्स की अगर हम बात करें तो इसमें यूएसए के पास काफी एक्सपर्टीज है। यूएसए के पास आज तीन मरीन एक्सपीडिशनरी फोर्सेस हैं जो हॉस्टाइल बीचेस पर लैंड करने के लिए ही ट्रेन करी गई हैं। और अगर मैं आपको एक्चुअल नंबर्स बताऊं तो एक एक्सपीडिशनरी फोर्स में बीस हज़ार से लेकर नब्बे हज़ार के आसपास के मरीन और मरीन सोल्जर्स और सेलर्स होते हैं। अब सूरत हाल ये होगा कि शुरू में जब तक पूरी फोर्स लैंड नहीं होती, अमेरिकन मरीन्स को बीच पर अकेला ही होल्ड करना पड़ेगा। एक टाइम पर पूरी स्ट्रेंथ में लैंड करना भी अमेरिका के लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि यूएस एयर एयरफोर्स और नेवल पावर चाइनीज बीच पर एक सिर्फ छोटी सी सेफ जोन ही बना पाएगी, जिसके चलते हुए इनिशियल लैंडिंग्स के दौरान हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अमेरिका अपने पंद्रह हज़ार से लेकर बीस हज़ार तक पर्सोनल्स पर डे लैंड करवा पाएगा। और अगर हम इसको पास्ट हिस्ट्री में एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करें तो ऐसा कुछ होता हमने नॉर्मेंडी इन्वेजन के दौरान देखा था। और पूरी की पूरी अगर अमेरिका अपनी एक्सपीडिशनरी फोर्स को लैंड भी करवाना चाहेगा तो इसमें लगभग अमेरिका को तीन से चार दिन का टाइम लग जाएगा। लेकिन इसमें प्रॉब्लम यह है कि सिर्फ बीस हज़ार मरीन्स को एक नैरो स्ट्रिप ऑफ बीच पर लगभग नौ लाख पचहत्तर हजार चाइनीज पीपल्स लिबरेशन आर्मी के ट्रूप्स के खिलाफ होल्ड करना पड़ेगा, जो कि सिर्फ एक्टिव सोल्जर्स हैं। हमने यहां पे कॉन्स्क्रिप्ट्स और रिजर्विस्ट को नहीं गिना। अब हालांकि डेफिनेटली जो यूनाइटेड स्टेट्स है वो एक एयर सुपीरियॉरिटी को अचीव कर लेगा, लेकिन इतनी large number of Chinese ground troops को सिर्फ एयर पावर के थ्रू कंट्रोल में रखना will definitely be a tough task. अब इसका मतलब है कि मरीन्स की जो एक्सपीडिशनरी फोर्सेज हैं उसको पूरा लैंड होने से पहले ही जो चाइना है वो समंदर की तरफ वापस धकेलना शुरू कर देगा। और हेंस चाहे यूएस की टेक्नोलॉजी सुपीरियर क्यों ना हो, लेकिन नंबर की वजह से चाइना का जो मेनलैंड है उसको इन्वेड कर पाना आज की डेट में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के लिए प्रैक्टिकली इंपॉसिबल है। और इसी वजह से एक्सपर्ट्स का मानना है कि यूएसए के पास चाइना को इन्वेड करने का कोई फूल प्रूफ प्लान नहीं है, बल्कि यूएसए का स्ट्रैटेजी ये होगा कि अगर वॉर होती है तो वॉर के केस में चाइना के नेवी और एयरफोर्स को डिस्ट्रॉय किया जाए और उसको इकोनॉमिकली ब्लॉकेड करके एक सबमिशन करने पे मजबूर किया जाए। लेकिन यहां हमें एक और बात देखनी है कि चाइना के पास इसको काउंटर करने के लिए एक बहुत अच्छा प्लान है। अब चाइना अच्छे से समझता है कि यूएसए की जनता मिलिट्री कैजुअलिटीज को लेकर बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, इसलिए चाइना का प्लान है कि वॉर के स्टार्ट होने में ही यूएसए को हम ह्यूज लॉसेस दे दें, चाहे वो मेन का हो चाहे वो मिलिट्री इक्विपमेंट का हो। अब चाइनीज मिसाइल स्ट्राइक्स का पहला और सबसे इंपॉर्टेंट टारगेट होगा US aircraft carrier. American super carriers China के नेवल शिपिंग के लिए एक बड़ी थ्रेट है और अगर चाइना एक भी कैरियर को डिस्ट्रॉय कर देता है तो हजारों अमेरिकन सेलर्स की जान जा सकती है। अब चाइना ये होप करेगा कि भाई इतना बड़ा लॉस अमेरिकन पब्लिक को वॉर को सपोर्ट करने से रोके और वो अपनी गवर्नमेंट के ऊपर अपनी कंट्री में एक प्रेशर बनाए कि वो इस वॉर को बंद करें, क्योंकि आज की डेट में China is aware of this fact कि वो एक लॉन्ग टर्म कॉन्फ्लिक्ट को यूएसए के साथ नहीं जीत सकता।
अब चाइना के पास इतने रिसोर्सेज नहीं है कि वो अपनी ओवरसीज ट्रेड को प्रोटेक्ट कर सके और ना ही वो आज की डेट में अमेरिकन ग्लोबल ट्रेड को इफेक्टिवली थ्रेटन कर सकता है। अब अगर चाइना अपनी बैलिस्टिक मिसाइल से यूएस कैरियर को बे में रख भी सके और फ्रेंडली एयरफील्ड्स को डिस्ट्रॉय कर भी दे तो उसके पास एक या दो हफ्ते का टाइम होगा ताइवान को कैप्चर करने के लिए। उसके बाद USA is definitely going to come back. लेकिन इस सब के बाद आपके मन में सवाल आएगा कि ये तो दोनों का बाइलेटरल कॉन्फ्लिक्ट हो गया, लेकिन और भी मेजर प्लेयर्स इन्वॉल्व हैं। व्हाट इफ या डेफिनेटली ही यूएसए की सपोर्ट में नेटो आएगा और आज की डेट में जो हम हालात रशिया और चाइना के बीच देख रहे हैं, definitely Russia is going to back China और चाइना को इसकी सपोर्ट चाहिए भी होगी। और दूसरा, ये एक आइडियोलॉजिकल वॉर भी बन जाएगा जिसमें जो लिबरल वेस्ट है वो आएगा और दूसरा यहाँ पे जो कंपैरेटिवली इतने लिबरल नहीं है, काइंड ऑफ अथॉरिटेरियन रिजीम्स में चाइना और रशिया एक दूसरे के साथ आके उसके खिलाफ लड़ेंगे। तो एक कोट है कि दो एलिफेंट एक सेम जंगल में नहीं रह सकते, two elephants can not stay in the same jungle. या जैसे भारत और चाइना के कंटेक्स्ट में भी कहा जाता है कि a dragon and an elephant can not dance in the same room. तो दोस्तों वही कुछ हाल है आज के अथॉरिटेरियन ईस्ट और लिबरल वेस्ट का। अब इन दोनों के बीच जो टेंशन्स हैं, अगर हम पिछले पचास सालों का एनालिसिस करके देखें तो किसी भी साल में वो इतनी ज़्यादा नहीं थी। यूक्रेन के इन्वेजन ने नेटो और यूएस को रशिया के साथ एक हॉट वॉर के करीब ला दिया है। ऐसा एक हॉट वॉर जो हमें कुछ देखने को मिला था लगभग अराउंड 1962 के क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के दौरान, लेकिन उसके बाद से हमने नहीं देखा। और क्यूबन मिसाइल क्राइसिस में भी अगर मैं आपको बताऊं तो शॉट्स फायर होने से पहले ही जो ये टेंशन थी वो ठंडी हो गई थी, लेकिन यूक्रेनियन वॉर में हजारों लोगों की जान जा चुकी है। तो इस कंटेक्स्ट में नेटो एक तरफ है। तो सबसे पहले हम नेटो के बारे में दो तीन चीज़ें जानते हैं। तो नेटो का एक आर्टिकल है जिसका नाम है आर्टिकल नंबर फाइव। अब आर्टिकल नंबर फाइव कहता है कि भाई किसी भी नेटो मेंबर पर अगर कोई अटैक होता है तो सारे नेटो नेशंस पर अटैक माना जाएगा। और एक वक्त था जब रशिया और नाटो के बीच ऑल आउट वॉर की बातें एक ब्लॉगोस्फीयर, एक नया टर्म आया ब्लॉगोस्फीयर, तो ब्लॉगोस्फीयर में छाई हुई थी। अब रशियन ऑफिशियल्स बार बार नेटो को उस वक्त के ऊपर अग्रेसर दिखाने की कोशिश कर रहे थे और एक नैरेटिव ये बना रहे थे कि भाई बेचारा छोटा सा रशिया, छोटा नहीं है वो, ज्योग्राफिकली बहुत बड़ा है, एक बड़े नेटो एनिमी के अगेंस्ट लड़ रहा है। और वहीं यूएस और उसके अलाइज का कहना है कि वो सिर्फ यूक्रेन की डिफेंस में मिलिट्री एड और इंटेलिजेंस शेयरिंग से ही मदद कर रहा है, पर बूट्स ऑन द ग्राउंड नहीं भेज रहा है। अब दूसरी तरफ ग्लोब के दूसरे कोने में चाइना ताइवान को लेकर काफी थ्रेटनिंग जेस्चर्स दे रहा है, जैसा हमने रिसेंट आर्म्ड जेट इंट्रूजन्स देखे चाइनीज एयर स्पेस में।
स्पेशली वो भी तब जब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की जो स्पीकर थी पेलोसी, उसने 2022 में ताइवान का ट्रिप किया और फिर 2023 में भी स्पीकर मैकर्थी ने ताइवान का विजिट करा। और अप्रैल 2024 के ट्रिप के बाद तो चाइना ने जो ताइवान का एयर स्पेस है उसको फाइटर जेट्स के साथ इफेक्टिवली बंद कर दिया था। और पहली बार हमें ऐसा लग रहा था कि भाई चाइना ताइवान के ईस्ट से यूएसए की सपोर्ट को रोकने के लिए ये सब कर रहा है। अब तो ये भी बातें हो रही हैं कि भाई चाइना ताइवान स्टेट से गुजरने वाली शिप्स को बोर्ड और सर्च करने की शुरुआत कर देगा। जो ताइवान ने कहा है कि अगर ऐसा होता है will come with our entire force और हम इसको विगरसली अपोज करेंगे। तो दोस्तों ये तीन चार सिनेरियो से एक क्वेश्चन उठता है कि क्या हम सब लोग एक हॉट वॉर के करीब हैं? तो देखो, चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने पब्लिकली कहा है कि वो पीएलए यानी कि पीपल्स लिबरेशन आर्मी को ताइवान को फोर्स से लेने के लिए 2027 तक रेडी देखना चाहते हैं। तो ये रिस्क तो बिल्कुल है। अब अगर हम पोटेंशियल वॉर के दो मेन थिएटर्स देखें तो एक तरफ नेटो और यूरोप में यूएसए के फोर्सेस जो कि रशिया के अगेंस्ट हैं, और दूसरी तरफ यूएसए के पैसिफिक नेवल फोर्सेस जो चाइना आर्मी और नेवी के अगेंस्ट खड़ी हैं। ये दो पोटेंशियल स्पॉट्स हैं। अब यूरोप में रशिया की मिलिट्री स्ट्रेंथ की अगर हम बात करें तो यूक्रेन के इन्वेजन से पहले दुनिया रशिया को सेकेंड मोस्ट पावरफुल मिलिट्री के रूप में देखती थी। रशिया के पास मैसिव नंबर्स में टैंक्स, आर्टिलरी थी, उनकी एयरफोर्स अमेरिकन एयरफोर्स की इक्वल समझी जाती थी और उनकी नेवी भी कैपेबल और फियर्ड थी, यानी कि लोग डरते थे उससे। अब चाहे वो यूनाइटेड स्टेट्स की नेवी जितनी बड़ी नहीं थी, लेकिन यूक्रेन में रशिया की मिलिट्री फियास्को जो लोगों को देखने को मिला, उसने रशियन मिलिट्री को एकदम से एक्सपोज कर दिया है। उसने हमें यह दिखाया कि रशियन टैंक्स आज की डेट में आउटडेटेड हैं और पुअरली डिजाइंड हैं। अभी प्रॉब्लम रशिया का एक और भी है, वो है उनका लॉजिस्टिक्स का प्रॉब्लम। अगर दोस्तों आप आज की डेट में रशिया का लॉजिस्टिक्स सिस्टम देखो तो जैसे ही अपने रेल नेटवर्क से रशिया दूर जाता है वो वैनिश हो जाता है, और उनकी जो एयरफोर्स है वो इतनी फ्रेजाइल है कि भाई शॉट डाउन होने के डर से वो यूक्रेनियन टेरिटरी पर फ्लाई भी नहीं कर रहे थे। अब उनके मिलिट्री के सिर्फ दो पार्ट्स हैं जो अभी भी थोड़े अनशेकन हैं, और वो है उनकी आर्टिलरी और उनके न्यूक्लियर वेपन्स। लेकिन रशियन आर्टिलरी दो नंबर्स में काफी ज्यादा है, लेकिन उसमें प्रॉब्लम है कि वो इतनी एक्यूरेट नहीं है। और उनके न्यूक्लियर फोर्सेस जो हैं, जिनका डर वो बार बार अभी पुतिन ने देना शुरू कर दिया, बिकॉज उनको पता है कि भाई मेरे कन्वेंशनल वेपन्स इतने अच्छे नहीं हैं, वो जो न्यूक्लियर फोर्सेस हैं वो दोनों की दोनों आज की डेट में अनयूज्ड और अनप्रूवन है। अब अप्रैल 2023 में ओरेक्स नामक एक रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, उसने भी ये बात कंफर्म करी थी कि आज तक यूक्रेन फ्रंट में रशिया ने अपने 10,000 व्हीकल्स डिस्ट्रॉय कर दिए हैं, जिनमें से 1,000 से ज्यादा मेन बैटल टैंक्स थे, जो कि presently Russian pre invasion tanks का आधा नंबर है। यानी कि प्री इन्वेजन से पहले रशिया के पास लगभग 2000 टैंक्स थे, आज की डेट में 1000 बचे हैं।
अब इसके साथ 830 आर्मर्ड फाइटिंग व्हीकल्स, 2200 से ज्यादा इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स, 800 से ज्यादा आर्टिलरी पीसेस, 79 एयरक्राफ्ट्स, 81 हेलीकॉप्टर और 12 रशियन सरफेस वेसल्स भी डिस्ट्रॉय हो चुकी हैं। अब इसमें से वो सबसे फेमस रशिया का ब्लैक सी फ्लीट, जो उसका फ्लैगशिप था, guided missile cruiser Slava class का मॉस्कवा, वो भी इसमें शामिल है, वो भी डिस्ट्रॉय हो चुका है। अब इन सबके अलावा लगभग 2 लाख से ज्यादा रशियन मिलिट्री कैजुअलिटीज हुई हैं। और अगर मैं आपको इसका क्वांटम समझाऊं तो मैं आपको यहां पे बता दूं कि भाई इतने सोल्जर्स तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने 10 साल की अफगानिस्तान वॉर में नहीं खोए। अब सिचुएशन इतनी सीरियस हो गई है कि अर्ली 2023 में रशिया ने अपने 75 साल पुराने टी फिफ्टी फोर और टी फिफ्टी फाइव टैंक्स को दोबारा सर्विस में लाना शुरू कर दिया है, जो कुछ वैसा ही सिनेरियो है जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने रेप्लिकेट करा था कोरियन वॉर के दौरान, क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू से अभी अभी वो बाहर आया ही था कि नाइनटीन फिफ्टीज में कोरियन पेनिनसुला का वॉर हो गया था और ऐसे में वो अपने एम फोर्टी सेवन को वापस लाया था। अब इसी में सबसे बड़ा ब्लो जो रशिया के लिए है वो है कि रशिया ने 1500 के करीब अपने ऑफिसर्स भी खो दिए। अगर हम इन 1500 ऑफिसर्स की बात करें तो इनमें 160 टॉप लेवल जनरल्स और कर्नल शामिल थे। और ये सब हमको दिखाता है कि भाई रशिया की जो मिलिट्री है, जो कभी फियर्ड हुआ करती थी, अब सिर्फ अपने पुराने रूप का एक शेल बन चुकी है। और अब इस डिप्लीटेड और शेकन मिलिट्री जो रशिया की मिलिट्री है उसके सामने नेटो जो आज की डेट में खड़ा है वो अपनी 74 इयर्स ऑफ हिस्ट्री का सबसे स्ट्रांग और सबसे यूनाइटेड मोमेंट पे है। अब अप्रैल 2023 में जब फिनलैंड ने नेटो में एडमिशन लिया तो उसके बाद नेटो के पास लगभग 31 मेंबर्स हो गए हैं। अब अगर नेटो की आर्मी की स्ट्रेंथ की बात करें तो इसका आज की डेट में कंबाइंड ट्रूप स्ट्रेंथ सभी कंट्रीज को मिला के 3.5 मिलियन यानी कि लगभग 35 लाख के आसपास सोल्जर्स हैं नेटो में, जिसमें अगर हम सिर्फ यूएस की बात करें तो 14 लाख के आसपास की स्ट्रॉन्ग स्टैंडिंग आर्मी नेटो में सिर्फ यूएस की है। बाकी उनतीस कंट्रीज में मिलके 17 लाख के आसपास जो ट्रूप्स हैं वो कंट्रीब्यूट किए हैं, जिसमें कि फ्रांस है, जर्मनी है, पोलैंड है, इटली है, तो लगभग 1,60,000 के आसपास एक्टिव पर्सोनल्स हैं इन, इन कंट्रीज का। अब जबकि दूसरी जो कंट्रीज हैं जितनी भी बाकी बची इन मेजर को छोड़कर, उनके पास छोटी छोटी फोर्सेस का कंट्रीब्यूशन है। इसके बाद टर्की भी जो है वो नेटो का मेंबर है, लेकिन टर्की के कंटेक्स्ट में हमें यह समझना है कि टर्की नेटो में आज की डेट में लगभग सवा चार लाख के आसपास सोल्जर्स कंट्रीब्यूट करता है। लेकिन नेटो को टर्की के कंटेक्स्ट में प्रॉब्लम यह है कि टर्की का जो नेटो के प्रति कमिटमेंट है वो थोड़ा क्वेश्चनेबल है, क्योंकि टर्की के जो फ्यूचर एंडेवर्स हैं वो कुछ अलग हैं। It wants to be the leader of this Middle East, specially अगर हम सुन्नी मुस्लिम्स की बात करें तो, क्योंकि वो पुराना सपना ओटोमन एम्पायर वाला देखता है।
अब कल आइसिस और ये सब सीरिया और इराक में जो भी बेस्ड ग्रुप्स हैं उन्होंने टर्की के ऊपर अटैक भी करा। तो इन सब मामलों में टर्की का इंटरनल जो सिचुएशन है वो भी थोड़ा गड़बड़ाया हुआ है, जिससे हमारा जो टर्की के कमिटमेंट पे शक है वो थोड़ा और प्रूव हो जाएगा कि भाई शायद टर्की आए टर्की ना आए, we can not say it with full proof commitment. लेकिन यहां हमें यह भी समझना है कि दो नेटो का कंबाइंड 3.5 मिलियन का फोर्स है और यूएसए का उसमें से 1.4 मिलियन यानी कि 14 लाख के आसपास ट्रूप्स हैं। लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका किसी भी हालत में एक ही फ्रंट पे अपनी सारी की सारी आर्मी इन्वॉल्व नहीं करेगा। उसको यूरोप में भी एक फ्रंट पर खड़ा होकर देखना है जहां पे इजराइल फलस्तीन वॉर चल रही है। और इंपॉर्टेंट बात यहां देखने लायक यह भी है कि नेटो खुद को एक डिफेंसिव ऑर्गेनाइजेशन मानता है, वो ऑफेंसिव नहीं है। अब नेटो इस डिफेंसिव ऑर्गेनाइजेशन के चलते हुए अपने बॉर्डर्स के बाहर कितना इन्वॉल्व होगा यह बात भी देखने लायक होगी। लेकिन यूक्रेन वॉर में हमने ये जरूर देखा है कि भाई जितने भी नेटो मेंबर्स हैं, मेजरली अगर हम पोलैंड और यूएस की बात करें, उन्होंने डेफिनेटली अपने लीथल जो वेपन्स हैं, उनकी जो मिसाइल्स हैं, उनकी आर्टिलरी है, उनके गन्स हैं, चाहे उनके फाइटर जेट्स हैं, ये सब उन्होंने एक नॉन सिग्नेटरी नेशन यूक्रेन को टाइम टू टाइम प्रोवाइड करे। क्योंकि इसके पीछे का कारण यह है कि आज की डेट में यूक्रेन का डिफेंस उनके वाइटल इंटरेस्ट का पार्ट है और उनके लिए बहुत ही क्रूशियल है। अब जब से 2022 की जो फरवरी से ये प्रेजेंट इवेंट शुरू हुआ है, प्रेजेंट कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ है, दरअसल हो तो ये 2014 में गया था, लेकिन इसका प्रेजेंट एपिसोड 2022 की फरवरी से शुरू हुआ है, रशिया और यूक्रेन का कंटेक्स्ट। तो नेटो मेंबर्स ने अपने मिलिट्री बजट्स को उसी वक्त से बढ़ा दिया है। अब इसके अलावा उन्होंने अपने जो पुराने सोवियत एरा टैंक्स थे और फाइटर जेट्स थे वो भी यूक्रेन को भेजे हैं, जो पिछले कुछ मंथ से अब उनकी मदद भी करी जा रही है, उनके द्वारा यूक्रेन की मदद करी जा रही है कि वो इन मॉडल्स को अभी अपग्रेड भी कर ले। और वहीं अपने घर पे वापस back at their homes NATO members ने, जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, अपने F thirty five stealth fighter और अपने M one A two Abrams tanks जैसे state of the art equipments को एक जो उनका आर्सेनल बना हुआ इसका, उसको अपग्रेड करना शुरू कर दिया है। नेक्स्ट जब हम एयरक्राफ्ट्स की बात करते हैं तो भाई नेटो और रशिया के बीच में जो नंबर्स हैं उनमें कोई ज्यादा फर्क नहीं है, लेकिन हमें यहां पे यह नहीं भूलना चाहिए कि नेटो के पास एडवांस्ड फोर्थ और फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट्स हैं, जैसे कि एफ थर्टी फाइव, जैसे कि अपग्रेडेड एफ सिक्सटीन एस। वहीं रशिया अभी भी अपनी outdated technology MiG twenty nine S, MiG thirty one S और S U twenty seven S पर रिलाई करता है, जो एटीज में इंट्रोड्यूस करे गए थे। अब इन तीन प्लेन्स में से भी साढ़े सात सौ एयरक्राफ्ट ही बचे हैं रशिया के पास। अगर आप इसका इंटेंसिटी समझो तो प्री यूक्रेन इन्वेजन के रशिया के पास 1100 फाइटर जेट्स थे, जिसमें से अभी सिर्फ साढ़े सात सौ बचा है। अब इसलिए अगर सिर्फ यूरोपियन नेटो फोर्सेस और रशिया के स्ट्रगलिंग मिलिट्री के बीच एक वॉर होता है तो डेफिनेटली इन सब एविडेंसेस से वी कैन से दैट ये एक वन साइडेड अफेयर होगा।
लेकिन अगर हम पैसिफिक थिएटर की बात करें तो भाई चाइना की मिलिट्री स्ट्रेंथ ने अभी तक रशिया जैसे लॉसेस सफर नहीं करे हैं, बल्कि चाइना का मॉडर्नाइजेशन और मिलिट्री एक्सपेंशन काफी इंप्रेसिव है, जिसकी वजह से उसने जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और फिलीपींस जैसी कंट्री को भी एक एक्साइट करके कि उनको डरा के उनको भी अपने मिलिट्री एक्सपेंडिचर बढ़ाने पर मजबूर कर दिया है। आप भारत में देख लो, डिफेंस इंडिजनाइजेशन, डिफेंस में भी मेक इन इंडिया, आत्मनिर्भरता क्यों है? One of the reasons behind that is हमें अपने बॉर्डर चाइना से प्रोटेक्ट करने हैं। लेकिन फिर भी अगर हम देखें तो चाइना के पास कुछ मेजर कंपोनेंट्स अभी भी मिसिंग है जो उन्हें यूएस नेवी के अगेंस्ट अगर टो टू टो टक्कर लेनी पड़ती है तो वहां पे डेफिनेटली उनको बैक ट्रैक कर सकते हैं। अब एनालिस्ट कहते हैं कि चाइना को कम से कम पांच से दस साल का वेट और करना होगा यूएसए के साथ मिलिट्री कॉन्फ्रंटेशन में आने के लिए। अब यूएसए के साथ अगर चाइना का वॉर होता भी है तो इसमें मेजर रोल जो चाइना की तरफ से है वो पीएलए का जो नेवी है वो निभाएगा। अब अगर हम पीपल्स लिबरेशन आर्मी की नेवी की बात करें यानी कि प्लान की बात करें तो प्रेजेंट डेट में उसके पास 25 मॉडर्न 10,000 टन टाइप 52D destroyers हैं, जिनमें की फुल कैपेबिलिटी है कि वो मिसाइल्स और एयरक्राफ्ट डिफेंसेस को फायर कर सके। अब इन शिप्स में एजिस टाइप रडार सिस्टम है, लेकिन अब तक इनमें H Q twenty six missile system deploy नहीं करा गया है, जो कि शॉर्ट और मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स को एंगेज करने के लिए काफी केपेबल है। तो अब ये हाई वाली जरूर कर सकते हैं, लेकिन इसमें शॉर्ट और मीडियम की कैपेबिलिटी अभी नहीं है और चाइना को ये कैपेबिलिटी डेवलप करने में लगभग एक से दो साल का टाइम लग जाएगा। लेकिन एक से दो साल में चाइना इस सिस्टम को सिर्फ एक आधी शिप पे डिप्लॉय कर पाएगा। अगर उसको ये फ्लीट वाइड डिप्लॉयमेंट करना है उसमें और भी वक्त लगेगा, और तब तक चाइना को अपने H Q one one six B system से ही काम चलाना पड़ेगा, जिसका आज की डेट में मैक्सिमम रेंज सिर्फ सत्तर किलोमीटर है। और इसके बावजूद भी चाइना की जो सबसे बड़ी कमजोरी है वो उसके एयरक्राफ्ट कैरियर्स, जिसकी बात हमने पिछले चैप्टर में करी थी, जो कि यूएसएस जेराल्ड आर फोर्ड के मुकाबले बहुत वीक है। हेंस जब हम नेटो के यूरोपियन फोर्सेस और रशिया के बीच एक वॉर की बात करें तो नेटो डेफिनेटली काफी स्ट्रांग पोजीशन में है, लेकिन पैसिफिक में अगर चाइना और यूएस फोर्सेस के बीच कॉन्फ्लिक्ट होता है तो चाइना को स्पेशली नेवी के टर्म्स में अभी और मॉडर्नाइजेशन की जरूरत पड़ेगी ताकि वो यूएसए के अगेंस्ट टिक सके। अब इसी में चाइना के फोर्थ एयरक्राफ्ट कैरियर की स्पेकुलेशन हो रही है। हालांकि अभी तक इसमें कोई कंफर्मेशन नहीं आई है, लेकिन बहुत सी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने अपनी रीसेंट सैटेलाइट इमेजेस के साथ ये सजेस्ट करा है कि चाइना का एक फोर्थ कैरियर अंडर कंस्ट्रक्शन है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि भाई चाइना एक नया फोर्थ कैरियर बना तो लेगा, लेकिन चाइना के पास अपने दो करंट फ्रंटलाइन कैरियर्स के लिए अभी भी कैरियर पायलट्स की कमी है, तो फोर्थ कैरियर के लिए और भी ज्यादा जो पायलट्स की जरूरत पड़ेगी वो लाएगा कहां पे। अब यूएसए नेवी के नए फोर्ड क्लास सुपर कैरियर्स दुनिया के सबसे पावरफुल वॉरशिप्स और अब तक एक सर्विस में है, और ये चार यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने अपने लिए टारगेट लिया है कि भाई दो हज़ार चौंतीस तक हम चार ऐसे और बना लेंगे।
अब US नेवी के पास इसी के साथ एम्फीबियस रेडी ग्रुप्स जो हमने पहले बात करी। अब ये जो एआरजीज हैं इनके दो या तीन यूनिट्स फॉरवर्डली डिप्लॉयड रहते हैं। अब इन सब चीजों को देखते हुए यूएसए को चाइना का सबसे बड़ा वीक पॉइंट भी मालूम है, जो किसी भी वॉर में बहुत ज्यादा क्रूशियल हो सकता है। और वो वीक पॉइंट ये कि चाइना को आज की डेट में 70 से 75% ऑयल और नेचुरल गैस इंपोर्ट करने पड़ते हैं एक लंबे नेवल रूट के थ्रू। और ये naval route Baltic, Atlantic, Africa, India और इंडोनेशिया के बिल्कुल पास से गुजरता है, जहां पे यूएस की बहुत अच्छी प्रेजेंस है। अब अगर यूएसए या उसके पैसिफिक अलाइज ने इस पेट्रोलियम फ्लो को रोकना चाहा तो चाइना के लिए अपनी इस लंबी सप्लाई चेन को प्रोटेक्ट करना इंपॉसिबल हो जाएगा। और इस केस में चाइना के ट्रक ट्रांसपोर्ट सिस्टम को फ्यूल की कमी के कारण बंद होने में सिर्फ तीन महीने लगेंगे और छः महीने के अंदर फर्टिलाइजर प्रोडक्शन के लिए जितने भी ज़रूरी कंपोनेंट्स चाहिए होते हैं वो सारे खत्म हो जाएंगे, जो उनके फार्मर्स के लिए एसेंशियल है। अब चाहे चाइना सुपीरियर यूएस नेवी को किसी तरह होल्ड ऑफ कर भी लेगा, लेकिन उनकी इकोनॉमी एक साल के अंदर इस ब्लॉकेड की वजह से डेफिनेटली कोलैप्स कर जाएगी और एक मैसिव फेमाइन का थ्रेट बनेगा। चाइना के लिए एक फुल स्केल वॉर लॉन्च करना इतना आसान डेफिनेटली किसी भी हालत में नहीं होगा। और इसके पीछे का जो एक बड़ा कारण है वो है उनकी इकोनॉमी का इनएविटेबल कोलैप्स, जो वॉर के बाद होने वाले कैटेस्ट्रॉफिक फेमाइन की वजह से और ज़्यादा एग्रीवेट हो जाए। चाइना सिर्फ आज की डेट में रॉ पेट्रोलियम का हैवी इंपोर्टर ही नहीं है, बल्कि आज चाइना दुनिया का सबसे बड़ा फूड इंपोर्टर भी है। 2000 से लेके 2020 के बीच चाइना का फूड सेल्फ सफिशिएंसी रेशो 93.6% से गिरकर सिर्फ 65.8% तक रह गया है। यानी कि आज की डेट में चाइना लगभग 34 से 35% ऑफ इट्स फूड नीड्स को इंपोर्ट कर रहा है। ऐसे में अगर आज की डेट में वॉर होता है और अमेरिका उसके ऊपर एक इकोनॉमिक ब्लॉकेड लगा भी देता है, तो भाई पेट्रोलियम तो छोड़ो, वो अपने लोगों के खाने की नीड कहां से पूरी करेगा? Even for that matter military के खाने की नीड कहां से पूरी करेगा? अब चाइना के लीडर्स को यह बात समझ में आती है कि अगर वो एक वॉर को कुछ महीने के अंदर अंदर आउटराइटली नहीं जीत सके, जो कि यूएस नेवी और उसके पैसिफिक अलाइज की कैपेबिलिटीज के चलते हुए हमें मुश्किल ही लगता है, तो वो अपने देश को एक डिजास्टर्स फेमाइन और अपनी इकोनॉमी के कोलैप्स को एक फास्ट पेस खुद ही कर देंगे। और अगर ये वॉर होता है और चाइना हार गया तो वो दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी की जो पोजीशन उसके पास है उसको भी खो देगा। अब इसी के बीच जो सबक है वो चाइना ने यूक्रेन वॉर से भी सीखा। यूक्रेन वॉर डेफिनेटली आज की डेट में चाइना के लिए एक वार्निंग है, क्योंकि यूक्रेन ने दिखाया कि भाई आप well determined well equipped country, चाहे वो छोटी क्यों ना हो, एडवांस टेक्नोलॉजी और एडवांस्ड वेपन्स के थ्रू एक बड़े इन्वेडर को रेजिस्ट कर सकती है।
2022 से रशिया ने फ्रंट खोला था यूक्रेन के खिलाफ और यूक्रेन ने तब से लेकर अब तक उसको होल्ड कर रखा है। यूक्रेन ने सिर्फ 8 सालों में अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटीज को काफी स्ट्रांग बनाया है, जबकि चाइना जिसको हासिल करना चाह रहा है ताइवान, ताइवान को 70 साल से चाइनीज इन्वेशन के लिए यूएसए प्रिपेयर कर रहा है और वो खुद भी अपने आप को प्रिपेयर कर रहा है। ताइवान आज की डेट में यूक्रेन से ज्यादा टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड है और ताइवान स्ट्रेट के 80 माइल्स वाइड ओशन को क्रॉस करना चाइना के लिए एक बड़ा चैलेंज होगा। और साथ ही ताइवान और यूएस ने साथ में आके अपने लिए जो अपना एक artillery system, artillery defence system, missile defence system जो तैयार करा है ना, वो भी चाइना के जितने भी ये कैरियर्स हैं इन सबको कड़ी टक्कर देंगे। हेंस आप कुछ भी लॉजिक लगा के देखो, आज की डेट में even if Russia and China comes together to have a fight against Western nations, NATO, USA combined for Taiwan, it will not be easy for them to win. They will definitely put their economy into a crippling mode. तो चलिए इस सब कॉन्टेक्स्ट में हमारे लिए रशिया और चाइना के डायनामिक्स को जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है, because China is hoping for Russia कि वो उसकी मदद करने आएगा। अब अगर हम रशिया और चाइना के अलायंस को देखें तो ये एक फ्रेजाइल और टेम्परेरी सॉल्यूशन लगता है। सो बेसिकली अगर रशिया और वेस्ट के बीच आज एक फुल स्केल वॉर होता है, लेकिन बाकायदा शर्त यह है कि उसमें न्यूक्लियर वेपन्स ना इन्वॉल्व हों, तो रशिया की मिलिट्री पहले कुछ हफ्तों में ही ऑलमोस्ट वाइप आउट हो जाएगी और उसके बाद चाइना को शायद ये जंग अकेले ही लड़नी पड़ेगी। अब इस आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करने के दो मेजर एविडेंसेस हैं। सबसे पहले यूक्रेनियन इन्वेजन ने ये सारे वर्ल्ड को क्लियर कर दिया है कि Russia United States of America, China या नेटो के सामने एक उतनी स्ट्रॉन्ग मिलिट्री कंटेंडर नहीं रहा है जितना कि लोग उसको समझते हैं या उसका परसेप्शन हुआ करता था। और नंबर टू ये बात है कि रशिया जो आजकल फ्रीक्वेंट न्यूक्लियर थ्रेट्स दे रहा है, पुतिन से भी आपने सुना होगा, उसका रीजन यही है कि कुछ हद तक रशिया भी ये बात जानता है कि कन्वेंशनल मिलिट्री टर्म्स में नेटो के अगेंस्ट उसकी अभी कोई स्टैंडिंग नहीं है, क्योंकि आज की डेट में नेटो के पास अपने एडवांस्ड इक्विपमेंट्स हैं, बेटर ट्रेन ट्रूप्स हैं और शायद न्यूमेरिकल एडवांटेज भी नेटो के पास ही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रशिया क्यों लूज कर रहा है। अब इसके चार मेजर रीजंस हैं। सबसे पहले रशिया की जो मिलिट्री फेलियर्स हैं उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन है उनकी खुद की करप्शन, जो आज रशिया में हर एक लेवल पे छाई हुई है। और एक रिपोर्ट भी आई थी जिसका यह कहना है कि इस करप्शन के चलते रशिया को अपने जीडीपी का 25 से 30% एक साल में लूज करना पड़ता है। अब इसके बाद आता है वहां पे वेस्टर्न सैंक्शंस का इफेक्ट, जिसकी वजह से अब रशिया का जीडीपी एक छोटी सी कंट्री इटली के लेवल तक आ गया है। And even for that matter California, Texas और न्यूयॉर्क जो कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की स्टेट्स हैं, ये रशिया का जीडीपी आज उनसे भी पीछे है।
रशिया का जीडीपी आज सिर्फ 1.4 ट्रिलियन है, जो यूरोपियन यूनियन के 15.28 ट्रिलियन के सामने कुछ भी नहीं है। और इसी में अगर हम US और ईयू का कंबाइंड जीडीपी देखें तो वो आज 35 ट्रिलियन डॉलर्स के आसपास है, जो वर्ल्ड जीडीपी का 40% हिस्सा बनाता है। मतलब रशिया के पास कोई चांस नहीं है कि वो ईयू, नेटो और US के कंबाइंड फोर्सेस को इकोनॉमिकली आउटस्पेंड कर पाएगा। अब अगला रशिया के मिलिट्री सिस्टम में एक और मेजर प्रॉब्लम है और वो है उनका कोहेरेंट एनसीओ यानी कि non commissioned officer training programme. So Russia ने रिसेंट यूक्रेन वॉर में अपने 150 से ज्यादा हाई रैंकिंग ऑफिसर्स को लूज कर दिया है, वो मर गए क्योंकि उनका सिस्टम ऐसा है कि वहां ऑफिसर्स जो हैं वो डायरेक्ट टॉप लीडरशिप से फ्रंटलाइन ट्रूप्स तक ऑर्डर्स देते हैं और इसमें कोई भी इंटरमीडियरी लेवल के ऊपर इंडिपेंडेंट एनसीओ यानी कि नॉन कमीशन्ड ऑफिसर नहीं होता। अब यूजुअली अगर हम एनसीओ का रोल समझें तो एनसीओ फ्रंट पे ऑन ग्राउंड रहता है और रहकर सिचुएशन को असेस करते हुए जो भी जरूरी और इफेक्टिव चेंजेस हैं वो टाइम टू टाइम करता रहता है। अब रशिया में इस इंडिपेंडेंस की कमी की वजह से उनके जो मिलिट्री अटैक्स हैं वो बहुत ज्यादा इनफ्लेक्सिबल और प्रेडिक्टेबल हो जाते हैं, जो आज के जमाने के वॉरफेयर में एक डॉगमेटिक और आउटडेटेड अप्रोच है। अब रशिया का जो ये मेथोडोलॉजी है ये पुराने ट्रेडिशनल वॉरफेयर्स के ऊपर बेस्ड है, या जो भी उसकी टेक्टिक्स हैं वो भी पुरानी वॉरफेयर्स के ऊपर बेस्ड हैं, जो कि टैंक्स के massive waves, infantry attacks, artillery bombardments, ये सब हैंडल करने के लिए काफी हद तक इफेक्टिव हुआ करते थे। But on the other hand NATO, US और even for that matter China, वो आज की डेट में एक बात समझ चुके हैं कि आज के मॉडर्न बैटलफील्ड में या आज के मॉडर्न एनवायरनमेंट में जहां ड्रोन्स, सर्वेलेंस, सैटेलाइट्स और रिकॉनेसेंस प्लेन्स यूज होते हैं, ये रशिया की अप्रोच बिल्कुल इफेक्टिव नहीं रहेगी। और हेंस उन्होंने फ्रंट लाइंस के ऊपर अपने सार्जेंट्स और एनसीओस का जो डिप्लॉयमेंट है वो बहुत अच्छे तरीके से करके रखा है। अब चौथा रीजन है रशिया का लॉजिस्टिक्स। रशिया लॉजिस्टिक्स लेवल पे भी बहुत हद तक स्ट्रगल कर रहा है। अब ट्रेंड ये है कि रशिया का मिलिट्री सिस्टम जैसे ही अपने रेल नेटवर्क से दूर जाता है, यानी कि वो किसी और मीडियम से लॉजिस्टिक्स को मैनेज करने लगते हैं, तो वो फेल हो जाता है। अब इसका परफेक्ट एग्जाम्पल है 40 मील लंबा ट्रैफिक जैम जो कीव के नॉर्थ में 2022 की फरवरी मार्च के आसपास देखा गया था, जहां सब कुछ एक रोड के ऊपर लॉजिस्टिक्स को ट्रांसपोर्ट करते टाइम हॉल्ट पे आ गया था। इसके बाद जब यूक्रेन ने एम वन फोर टू हिमार्स जैसे long range rocket artillery systems use करने शुरू किए जो कि 50 मील दूर तक टारगेट्स को हिट कर सकते थे, तो रशिया के लॉजिस्टिक्स की प्रॉब्लम और भी बढ़ जाती है।
अब इस प्रॉब्लम को हैंडल करने के लिए रशिया ने अपने डिपो को फ्रंट के पास प्लेस करना शुरू करा ताकि वो अपनी लिमिटेड ट्रांसपोर्ट कैपेसिटी जो उनकी है वो उसको एफिशिएंटली यूज कर पाए। बट उसको भी काउंटर करने के लिए यूक्रेनियन फोर्सेस ने नए स्मार्ट एम्यूनेशंस डेवलप कर लिए हैं, जिसका नाम है ground launched small diameter bombs, यानी कि GLSDB। अब जो ये GLSDB है ना, ये 93 माइल्स तक टारगेट को हिट कर सकते हैं और ये चीज रशिया को अपने जो बॉर्डर एरिया है यूक्रेन के पास वाला, वहां पे भी उसके डिपूज में अपना जो एम्यूनेशन है वो डिप्लॉय करने नहीं दे रहे। अब देखिए, चाइना भी रशिया की इस वीक पोजीशन को एग्जैक्टली बिल्कुल डिटेल्ड तरीके में समझता है और अपने दोनों के बीच इस अनइक्वल रिलेशन को भी अच्छे से वो जानता है। And hence China time to time इस इनइक्वालिटी का फायदा उठाने की कोशिश भी करता है। देखो, अगर हम इनके रिलेशन की एवोल्यूशन को देखें तो पहले सोवियत यूनियन के टाइम पर चाइना के साथ बायलैटरल नेगोशिएशंस में यूएसएसआर डोमिनेट किया करता था और चाइना को ऐसे अग्रीमेंट्स एक्सेप्ट करने पड़ते थे जहां वो अनइक्वल टर्म्स में होता था। अब ऐसे में एक बार तो 1969 के टाइम में दोनों देशों के बीच एक बॉर्डर डिस्प्यूट की वजह से बड़े वॉर के करीब भी ये दोनों आ गए थे। लेकिन बाद में रशिया ने डिसाइड किया कि भाई वेस्ट के अगेंस्ट एक अलाई बनाने के लिए चाइना एक ज़्यादा बेनिफिशियल ऑप्शन है, ज़्यादा देन कि मैं इसके साथ बॉर्डर डिस्प्यूट्स के ऊपर लड़ने जाऊं। और हेंस उसी वक्त से रशिया ने चाइना को आर्म करना शुरू कर दिया, यानी कि उस वक्त की यूएसएसआर ने चाइना को आर्म करना शुरू कर दिया। लेकिन चाइना ने अपनी स्ट्रैटेजी कुछ अलग ही सोच रखी थी और वो इसी मोमेंट का फायदा उठाने के लिए रेडी था। अब चाइना ने क्या करा, जो डिफेंस एड उसको यूएसएसआर से मिल रही थी उसने इस रशियन डिफेंस प्रोडक्ट्स को लेना तो चालू रखा, लेकिन साथ के साथ उसने इसी रशियन डिफेंस प्रोडक्ट्स की टेक्नोलॉजी को कॉपी या आप कहिए कि स्टील करना शुरू कर दिया, चोरी करना शुरू कर दिया। और 1990s के बाद से चाइना ओपनली रशियन टेक्नोलॉजी को कॉपी कर रहा है, जो टाइम टू टाइम रशिया के लिए एक एम्बैरेसमेंट का कारण भी बनता रहता है। अब एग्जाम्पल के लिए 1996 में चाइना ने J-11 एयरक्राफ्ट बनाया, जो रशिया के S U twenty seven multi role fighter का लाइसेंस्ड कॉपी था। अब उस वक्त रशिया को यह पता था, लेकिन उसने चाह के भी कुछ एक्शन नहीं लिया। अब उसके पीछे का कारण यह था कि उस वक्त का रशिया जो पोस्ट सोवियत एरा में इकोनॉमिक स्ट्रगल्स फेस कर रहा था, उसने इसके ऊपर रिएक्शन इसलिए नहीं दिया क्योंकि वो चाइना को ये चीज बेच के कुछ ना कुछ कमाना चाहता था, बिकॉज दैट टाइम यूएसएसआर का इकोनॉमी वाज स्ट्रगलिंग। लेकिन जल्द ही चाइना ने इस अग्रीमेंट को कैंसिल करके J-11 को इंडिपेंडेंटली बनाना शुरू कर दिया और इवेंचुअली 400 अनऑथोराइज्ड J-11S बनाए, जिसकी वजह से रशिया को 10 बिलियन डॉलर से ज्यादा का नुकसान हुआ। और आज भी रशिया अपने बेस्ट या near best military equipments China को डेफिनेटली बेचता है, ये जानते हुए कि चाइना उसकी टेक्नोलॉजी को कॉपी कर सकता है। लेकिन अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि भाई आखिर ऐसा क्यों, जब रशिया को पता है मेरी टेक्नोलॉजी कॉपी होनी है।
दरअसल यूक्रेन वॉर के बाद ना रशिया की जो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो बहुत गंदे तरीके से स्ट्रगल कर रहा है और अब रशिया का जो इकोनॉमी है वो चाइना के लार्जर इकोनॉमिक बेस पर डिपेंडेंट हो गया है, जिससे अब भी ये रिलेशनशिप अनइवन बना हुआ है, लेकिन पावर डायनामिक्स में चेंज आ गया है। पावर सारी की सारी चाइना की तरफ से ले गई। अब ऐसे में आपने एक पुतिन का स्टेटमेंट भी सुना होगा जिसमें पुतिन बोल रहा था कि भाई रशियंस को अभी ज़्यादा बच्चे पैदा करने चाहिए क्योंकि उनकी पॉपुलेशन वहाँ पे कम हो रही है। और इसी के बीच में आपको एक बैकग्राउंड स्टोरी भी बताता हूँ। यही वो दौर था नाइनटीन नाइंटीज़ का जब चाइना को इस बात का एहसास हो गया था कि भाई यूएसए अब जब सोवियत यूनियन को हरा चुका है तो वो अपनी जीत का जो ढिंडोरा है वो सारे वर्ल्ड में पीट रहा है and USA is busy in that. Russia क्योंकि उसके जो भी कंट्रीज थी उसके बैकयार्ड में कंट्रीज थी वो सारी की सारी डिसइंटीग्रेट हो चुकी थी, तो यूएसएसआर के पास कुछ था नहीं। अब चाइना ने होमवर्क करना इस टाइम से शुरू कर दिया था और उसके होमवर्क में पहला जो सिनेरियो आया था या one of the most important जो सिनेरियोज था, उसने क्या करा, उसको इस बात का एहसास था कि भाई मेरी जो मेजर नेचुरल रिसोर्सेज की नीड है या मेरी जो मेजर नेचुरल गैस की नीड है या ऑयल की नीड है, वो मैं आज की डेट में सारी की सारी मैरीटाइम ट्रेड रूट के जरिए अपनी ले रहा हूं। अब सेकेंडली चाइना को इस बात का भी पता था कि भाई ये जितने सेंट्रल एशियन नेशंस हैं वो सारे के सारे पहले रशिया के बैकयार्ड में थे सोवियत यूनियन के टाइम पे। आज की डेट का जो कजाकिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है, तजीकिस्तान है, ये सारे के सारे जो नेशंस हैं। अब चाइना ने क्या करा, इनके साथ एक अग्रीमेंट साइन कर लिया और इस अग्रीमेंट के तहत शंघाई फाइव बना था जो बाद में 2001 में जाके एससीओ में तब्दील होगा, जब रशिया भी साथ में आ जाता है 2001, 2002, 2003 के टाइम पे। अब इसी के साथ एक बैकग्राउंड स्टोरी आपको उस वक्त की ये भी जाननी है कि चाइना को उस वक्त के ऊपर ये एहसास हो गया था नाइनटीन नाइंटीज़ के आसपास कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका अपने साथ अब यहाँ अपनी जीत की वजह से, क्योंकि उसने यूएसएसआर को डिसइंटीग्रेट करवा दिया था, तो अपनी जीत की खुशी में मगन है वो, और यूएसएसआर की इकोनॉमी क्रिपलिंग है क्योंकि वो रशिया बन गया, जितनी उसके बैकयार्ड में स्टेट्स थी वो अब उसके साथ है नहीं है। अब इस जो अपॉर्चुनिटी थी, ये जो टाइम ब्रैकेट था, चाइना ने इसका बहुत अच्छे से इस्तेमाल करा। चाइना को इस बात की एग्जैक्ट क्लियरेंस थी उस वक्त के ऊपर दिमाग में कि भाई आज के वक्त के ऊपर मेरा जितना मैरीटाइम ट्रेड है, है ना, उसके थ्रू ही मेरा क्रूड ऑयल और मेरी नेचुरल गैस आती है, लेकिन कल को अगर इनके ऊपर कुछ भी खतरा रहेगा तो भाई मेरे एग्जैक्टली नेबरिंग कंट्रीज में जो कि चार या सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा रिजर्व्स हैं, तो क्यों ना मैं उनसे ही प्रोक्योर करूं। तो हमें 1990 से पहले चाइना के जो ये कंट्रीज़ हैं अपनी सेंट्रल एशियन कंट्रीज़, जो तजिकिस्तान है, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, इनके साथ इनका बॉर्डर लगता है चाइना का। तो चाइना के बहुत ज़्यादा बॉर्डर डिस्प्यूट्स भी हुआ करते थे, लेकिन चाइना ने उस वक्त के बाद अपना बॉर्डर डिस्प्यूट रिजॉल्व करा और इनको अपने साथ मिलाया। तो ऐसे करके एक शंघाई फाइव नामक ऑर्गेनाइजेशन भी बनी थी जो कि एससीओ का, जो अभी अभी सबमिट हुआ पाकिस्तान में, उसका प्रीडिसेसर हुआ करता था।
अब उस वक्त के बाद जो 2001, 2, 3 के टाइम के ऊपर इसकी ऑर्गेनाइजेशन की फॉर्मलाइजेशन भी हुई और रशिया को साथ में लाकर चाइना ने इसको एससीओ बना दिया। तो ये भी एक नैरेटिव याद रखिए, आगे हमारे काम आएगा। अब दूसरी बात अगर हम प्रेजेंट सिनेरियो में आके करें तो चाइना इस वक्त के ऊपर एक बैलेंसिंग स्ट्रैटेजी के अकॉर्डिंग चल रहा है, जिससे वो रशिया की सपोर्ट करता है बट नॉट इन एक्सट्रीम्स, ताकि वो वेस्ट को अनॉय ना करे और साथ ही में वेस्ट के अगेंस्ट रशिया का जो अलायंस है वो भी उसके साथ बना रहे। अब रशिया को टाइम टू टाइम चाइना इसके लिए एक मीगर साथ देता रहता है या मीगर सपोर्ट देता रहता है। अब जो चाइना की स्ट्रैटेजी है ना, ये काफी दिलचस्प है, तो चलिए इसके कुछ एविडेंसेस देखते हैं। जैसे रिसेंट इवेंट्स में जब यूएन में रशिया के यूक्रेन इन्वेजन को कंडेम करने का वोट हुआ तो चाइना ने वोट करने से एब्सटेन किया। अगर हम यहां के नंबर समझें तो 141 कंट्रीज ने रशिया के अगेंस्ट वोट करा और 5 कंट्रीज लगभग रशिया के फेवर में थी, लेकिन चाइना उन 34 कंट्रीज के ग्रुप में रहा जिन्होंने वोट करने से एब्सटेन करा। अब यह पहला मौका था जब चाइना ओपनली रशिया को सपोर्ट कर सकता था, लेकिन उसने इसमें एक बैलेंस स्ट्रैटेजी अपनाई। अगला, जब मार्च 2023 में पुतिन और शी जिनपिंग मिले थे तो पुतिन को इस बात की उम्मीद थी कि चाइना उनके साथ एक डायरेक्ट ऑयल और गैस पाइपलाइन के लिए अग्रीमेंट करेगा, जो चाइना और रशिया के क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस पर डिपेंडेंट को और ज्यादा मजबूत करेगा और इस इकोनॉमिक इंटरडिपेंडेंस की वजह से शायद दोनों देश आपस में एक बेहतर ट्रस्टवर्दी रिलेशन बना पाएंगे। लेकिन शी जिनपिंग ने ऐसा कोई अग्रीमेंट करा नहीं जो चाइना को बाउंड कर पाए। लेकिन उसके बावजूद चाइना ने रशियन इंपोर्ट्स काफी ज्यादा बढ़ा दिए। Again an example of balancing act. अब इस सिनेरियो में जहां रशिया चाइना से बहुत ज्यादा एक्सपेक्ट कर रहा था, इस रीसेंट पुतिन और शी जिनपिंग के समिट को रशिया के नजरिए से एक हिस्टोरियन है सर्जियो रेनको, उन्होंने एक पुराने चाइनीज प्रोवर्ब के साथ इसको डिस्क्राइब करा। उनका कहना है कि loud thunder but few rain drops, और फिर उन्होंने कहा कि actually scratch that, even that thunder wasn't all that loud. अब प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का पुतिन को फाइनली सपोर्ट करने में हेजिटेंट होने का एक कारण और भी सामने आ रहा है, और वो कारण है कि शायद उन्हें लगता है कि पुतिन का फ्यूचर आगे जाके रशिया में खुद ही अनसर्टन है, क्योंकि हमें काफी सारी रिपोर्ट्स देखने को मिली, काफी सारे न्यूज आर्टिकल्स देखने को मिले जो इस बात का एविडेंस देते हैं कि पुतिन की जो हेल्थ है वो ठीक नहीं है। जैसे मार्च 2023 में जब पुतिन क्रीमिया की विजिट पे गए थे तो वो वहां पे लिंप करते हुए दिखाई दिए थे, और अप्रैल में रिपोर्ट्स आई कि भाई उनको सीवियर हेड पेन है, उनको नम, नम उनकी जो टंग है वो नम हो जाती है, ब्लर्ड विजन का भी प्रॉब्लम है उन्हें। अब इसमें कुछ रिपोर्ट्स ये भी सजेस्ट कर रही थी कि शायद उन्हें पार्किंसंस डिजीज हो सकता है, जिससे कि उनके हाथ और पांव में काफी शेकिंग होती रहती है। अब कई लोग ये भी स्पेक्यूलेट करते हैं कि वो शायद कीमोथेरेपी से गुजर रहे हैं, जो कि उनके वेट गेन का एक रीजन हो सकता है।
अब इस चीज को लोग इस बात से भी सप्लीमेंट कर रहे हैं कि शायद अपनी बीमारी के कारण पुतिन डरे हुए हैं और पुतिन अपनी वीकनेस के डर से पुतिन ने अपने आसपास के सभी पोटेंशियल थ्रेट्स को खत्म करना शुरू कर दिया है। जैसे कि यूक्रेन इन्वेजन से लेकर अब तक रशिया के 40 से ज्यादा टॉप मैनेजर्स, बिजनेसमैन और ऑफिशियल्स सस्पिशियस सर्कमस्टांसेस में डेड पाए गए हैं। अब कई केसेस में इनको मर्डर और सुसाइड कहा गया है। जैसे कि मैं एग्जांपल देता हूं आपको, एक व्लादिस्लाव अयायव करके थे जो कि गैज़प्रॉम बैंक के वाइस प्रेसिडेंट थे। अब उन्हें मॉस्को अपार्टमेंट में अपनी प्रेग्नेंट वाइफ और बेटी के साथ डेड पाया गया। अगला एग्जाम्पल है सार्जिया प्रोतोसिनिया का, जो नोवाटेक के फॉर्मर मैनेजर थे। उन्हें भी स्पेन के अपने एक विला में हैंग्ड पाया गया और उनकी वाइफ और बेटी भी साथ में मर्डर करी हुई मिली। रशिया में आज की डेट में इतने ज़्यादा मिस्टीरियस डेथ्स हो रहे हैं कि रशियन मीडिया ने इन इंसिडेंट्स को सडन रशियन डेथ सिंड्रोम यानी कि एसआरडीएस का नाम दे दिया है। अब इन सब डेथ्स में एक कॉमन कॉज है जिसका नाम है डिफेनेस्ट्रेशन। डिफेनेस्ट्रेशन का मतलब होता है कि किसी को बिल्डिंग से गिरा देना। इसकी भी एक फेमस एग्जाम्पल है, राविल मेगनोव नाम का एक व्यक्ति था जो कि लुकोइल के वाइस प्रेसिडेंट थे। अब उन्हें मॉस्को के एक हॉस्पिटल की विंडो से गिरकर उनकी डेथ हो गई, ये न्यूज़ रिपोर्ट्स में बताया गया। उसके बाद फरवरी 2023 में <clears throat> मरीना यनकीना जो कि रशियन डिफेंस मिनिस्ट्री की फाइनेंशियल डिपार्टमेंट की हेड थी, वो भी सिक्सटीन फ्लोर से गिरकर मर गई। एंड इवन जो लोग कस्टडी में हैं उनकी लाइफ भी सेफ नहीं है। जैसे कि एक व्यक्ति था लगोर शुक्रो जो कि एक गवर्नमेंट फर्म के डिप्टी डायरेक्टर थे, उन्हें भी अप्रैल 2023 में सर्बिया के डिटेंशन सेंटर में डेड पाया गया। अब ये सारी चीजें रशिया को एक अनस्टेबल डिक्टेटरशिप की तरह दिखाती हैं जो अपने ही ब्राइटेस्ट माइंड से डरे हुए हैं और अपने अंदर ही दुश्मन बना रहा है। और इस सब में पुतिन की हेल्थ को लेकर भी र्यूमर्स हैं। तो शायद ये सब सर्कमस्टांसेस प्रेसिडेंट शी जिनपिंग को ये सोचने पे मजबूर कर रहे हैं कि वो रशिया के साथ अपनी इन्वॉल्वमेंट को कितना रखें। अब ये भी हो सकता है कि शी जिनपिंग शायद ये भी देख रहे हो कि यूक्रेन वॉर के बाद रशिया में जो लीडरशिप है वो कौन संभालेगा, तो उस हिसाब से अपने रिलेशन उनके साथ चलाएंगे। क्योंकि शी जिनपिंग की कोशिश ये है कि दुनिया चाइना को एक पीस कीपर और वर्ल्ड नेगोशिएटर के रूप में देखे, लेकिन अगर वो ऐसा भी चाहते हैं तो स्टिल शी जिनपिंग को ये बात भूलनी नहीं चाहिए कि इसमें भी उनको एक प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। आप रशिया से चीज़ों को मैनेज कर लोगे, लेकिन अगर आप चाइना की ऐसी परसेप्शन चाहते हो, ऐसा नैरेटिव चाहते हो, तो इसके लिए आपको बैक होम अपने ही गवर्नमेंट के कुछ हॉक्स यानी कि हार्डलाइनर से भी डील करना पड़ेगा। अब अगर शी जिनपिंग सच में रशिया की इन सब चीज़ों को लेकर वरिड हैं तो चलिए एक नज़र रशिया के इंटरनल डायनामिक्स पर भी मार के देख लेते हैं कि वहां पे क्या चल रहा है और इसका क्या इंपैक्ट होगा रशिया चाइना के ऊपर। तो the internal dynamics of Russia. दोस्तों, जब रशिया ने यूक्रेन पर इन्वेजन करा तब दुनिया ने मिलकर रशिया के खिलाफ एक कोल्ड शोल्डर दिखाया।
तो रशिया ने ये क्लेम किया कि भाई आप सब लोग मुझे कोल्ड शोल्डर दिखा रहे हो, लेकिन मेरी चाइना के साथ पार्टनरशिप जो है वो नो लिमिट्स की है। लेकिन इसके रिस्पॉन्स में जल्द ही चाइना ने ये क्लियर कर दिया कि भाई उनकी पार्टनरशिप में भी लिमिट्स हैं। असल में रशिया के जो सच्चे दोस्त हैं वो आज की डेट में सिर्फ ईरान और नॉर्थ कोरिया है। अगर रशिया यूक्रेन वॉर जीतना चाहता है तो उन्हें चाइना की मदद डेफिनेटली लेनी पड़ेगी, लेकिन चाइना के अपने ही प्लान्स हैं और हो सकता है कि चाइना चाहे कि रशिया कैटेस्ट्रॉफिक लेवल पर इस वॉर को हार जाए। अब इसके पीछे का भी अपना ही एक रीजन है। देखो, आज की डेट में Russia is a very vast country. Russia अगर यूक्रेन के साथ आज इन्वॉल्व है तो वो अपने वेस्टर्न फ्रंट पे बिजी है। अब इसी के चलते हुए जो रशिया का ईस्टर्न पार्ट है वो कंप्लीट तरीके से एक बहुत बड़ा एरिया है और वो बहुत ही ज़्यादा लीस्ट पॉपुलेटेड है। ऐसे में रिपोर्ट्स ये भी आ रही थी कि चाइना अपने लोगों की माइग्रेशन उस एरिया में करवा रहा है और धीरे धीरे अपने सिटीजन्स को वहां सेटल करके शायद जब रशिया वीक हो जाए तो चाइना इस अपॉर्चुनिटी का इस्तेमाल करके ईस्टर्न पार्ट ऑफ रशिया पे अपना कुछ कब्जा कर सकता है। अब आप बोलोगे कि ऐसा वो क्यों करेगा? क्योंकि धीरे धीरे वर्ल्ड ओवर जो आइस है आर्कटिक ओशन की वो पिघल रही है और आर्कटिक पॉलिटिक्स की जल्दी ही शुरुआत हो रही है। अब आर्कटिक इतने टाइम से जिसके ऊपर बर्फ जमी हुई है वो रिसोर्सेज का एक भंडार है। अब वर्ल्ड ओवर इसके बारे में दो पॉलिसीज चलती हैं। एक पॉलिसी का नाम है रास नल्लिस, दैट आर्कटिक जो अभी तक बिल्कुल किसी ने एक्सप्लोर नहीं करा था, it was a new thing for the world. तो रास नल्लिस की पॉलिसी है, एक रास कम्युनिस्ट की पॉलिसी है। वेस्टर्न नेशंस का कुछ हद तक मानना है, for that matter European Union का भी, कि भाई आर्कटिक सर्कल जो है वो रास कम्युनिस्ट है, मतलब नई चीज है तो भाई it is everyone's property, सब मिल बांट के यूज करेंगे। वहीं चाइना का आर्कटिक को लेके एक क्लेम ये है कि भाई it is res nullius, that it means it is no one's property, जो जाएगा भाई पहले कब्जा कर लेगा। तो शायद ये वाला इंटेंशन कि रशिया की कैटेस्ट्रॉफिक हार यूक्रेन वॉर में हो, चाइना अपनी आर्कटिक वॉर के लिए भी, आर्कटिक पॉलिसी के लिए भी इस्तेमाल कर सकता है। अब रशिया का यूक्रेन को इन्वेड करना उनके लिए एक बहुत टफ सिचुएशन क्रिएट कर रहा है। अब जैसे तैसे जब फरवरी 2022 के आसपास ये कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ था तो ये कॉन्फ्लिक्ट 18 महीनों तक पहुंच तो गया है, लेकिन इसका जो रशिया का जो ट्रेंड था पहले और आज, उसमें बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग डिफरेंस क्रिएट कर दिया है। अब इनिशियली जब रशिया ने अटैक करा था तो वेस्टर्न नेशंस ने सैंक्शंस के साथ इसका जवाब दिया था। अब उस वक्त के ऊपर सैंक्शंस का रशिया की इकोनॉमी पर इतना ज्यादा असर नहीं पड़ा था, क्योंकि उस वक्त उसके जो एनर्जी के एवेन्यूज थे वो बूमिंग फेज में थे, और उस वक्त वेस्टर्न कंट्रीज ने भी लूमिंग सैंक्शंस के लिए, यानी कि उनको पता था सैंक्शंस आने वाली हैं, तो उसके लिए प्रेपरेशन करते हुए उन्होंने रशिया से एनर्जी के रिजर्व्स को पहले ही भरमार में खरीदना शुरू कर दिया था, ताकि बाद के लिए जब सैंक्शंस आ जाएंगे तो उनके पास कुछ ना कुछ हो। लेकिन अब वो जो बूम है वो खत्म हो चुका है और वेस्टर्न सैंक्शंस और प्राइस कैप्स ने रशिया के एनर्जी एवेन्यूज को बहुत ज्यादा हिट करा है।
अब वेस्टर्न कंट्रीज ने इसे इतना स्ट्रैटेजिकली प्लान करा कि आप ऑस्ट्रक हो जाओगे। अब वेस्टर्न कंट्रीज ने क्या करा कि उन्होंने ये जो प्राइस कैप्स थे, तो इन्होंने प्राइस कैप्स रशिया के ऊपर सिर्फ इतना ही रशिया को स्पेस दिया प्राइस कैप्स रखने का, जिससे कि वो अपने ऑयल और गैस को बेच सके। अब आप बोलोगे कि भाई रशिया बेच क्यों सके? ताकि वर्ल्ड ओवर ऑयल की कमी से ग्लोबल एनर्जी क्राइसिस ना हो, क्योंकि इससे पहले आपने बहुत बार सुना होगा रशिया ओपेक के साथ आकर एक मोनोपोली क्रिएट कर रहा है, एक कार्टेलाइजेशन कर रहा है, तो रशिया का पहले वो रुतबा हुआ करता था। तो इनको ये था कि भाई ग्लोबल लेवल के ऊपर इतना ज़्यादा जो प्राइसेस हैं वो बढ़ ना जाएं, और अगर प्राइसेस बढ़ेंगे तो उसकी इन्फ्लेशन का रैथ इन सबको भी भरना पड़ेगा। तो इसके चलते हुए उन्होंने ये अलाउ करा कि भाई कुछ प्राइस कैप्स रखते हुए रशिया इस ऑयल को बेच ले, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी इंश्योर किया कि भाई किसी भी हालत में रशिया इस तेल बेच के इतना प्रॉफिट ना कमा सके जिससे रशिया को ज़्यादा फायदा हो और वो यूक्रेन वॉर को फाइनेंस कर पाए। अब इसका रिजल्ट ये है कि रशिया का सबसे बड़ा रेवेन्यू सोर्स अब एक ब्रेक इवन स्टेट में आ गया है। ब्रेक इवन यानी कि बिजनेस में एक टर्म यूज होती है जिसका मतलब होता है कि भाई आपको कोई ज़्यादा मुनाफा नहीं हो रहा, जितना लगा रहे उतना वापस आ रहा है। अब इस सबके चलते हुए रशिया ने वेस्टर्न नेशंस की जगह अपना ऑयल अपने ऑल वेदर फ्रेंड्स को बेचने का सोचा, लेकिन रशिया के लिए ये और भी बड़ी प्रॉब्लम तब बन गई जब उन्होंने अपना ऑयल इंडिया को बेचने का डिसीजन लिया। अब जैसे ही इंडिया को पता चला तो इंडिया को पता था कि भाई रशिया हमें तेल क्यों बेचना चाहता है, तो इंडिया ने बोला कि भाई रशिया तुम मुझे तेल बेचना चाहते हो तो I am your friend, तुमने 1971 में मेरी मदद करी, तेल तो मैं तुमसे ले लूंगा, बट भाई अगर तुम डॉलर में पेमेंट चाहते हो वो तुम मेरे से ले नहीं पाओगे, और तुम मुझे बोलोगे भाई रूबल में पेमेंट करो और वो मैं तुम्हें दे नहीं पाऊंगा, तो इसका एक मिडिल वे निकालते हैं, अगर तुम्हें मेरा तेल बेचना है मुझे तो भाई मैं तुम्हें रुपीज में पेमेंट करूंगा। अब रशिया को एक्सेप्ट करना पड़ना था। अब इस वजह से रशिया के पास इंडियन रुपीज का एक बहुत बड़ा स्टॉकपाइल खड़ा हो गया है, और जो इंडियन रुपी है प्रेजेंटली अगर हम देखें तो करेंसी का जो इंटरनेशनल यूज है वो बहुत ही लिमिटेड है, क्योंकि ज्यादातर कंट्रीज आज की डेट में डॉलर्स या यूरोज में ट्रेड करती हैं। अब रुपीस का स्टॉकपाइल इकट्ठा करके एक समीकरण यह भी हो सकता था कि भाई रशिया को इंडिया से कुछ ना कुछ खरीद लेता वो, लेकिन रशिया को इंडिया से ज्यादा कुछ चाहिए भी नहीं है, जिसकी वजह से वो भारत से एक्सपोर्ट भी नहीं कर पा रहा। अब इसलिए जो ये रशिया के पास रुपी का स्टॉकपाइल है, तो जब तक रुपी को ग्लोबल रिजर्व करेंसी नहीं बना दिया जाता, ये रुपीस का स्टॉकपाइल रशिया के लिए एक बेकार असेट है। अब इस इनकम क्राइसिस के साथ रशिया को एडवांस्ड वेपन्स बनाने की भी जरूरत पड़ी। अब ये जो एडवांस्ड वेपन्स हैं इनमें आज की डेट में चिप्स यूज होती हैं, सेमीकंडक्टर्स यूज होते हैं, लेकिन इस सब की शॉर्टेज का भी रशिया को सामना करना पड़ा। अब उसके पीछे का रीजन ये था कि भाई जब आप वेस्टर्न नेशंस के साथ कॉन्फ्लिक्ट में आओगे तो वेस्टर्न नेशंस के जितने भी अलाइज हैं वो आप वो सबको लिवरपूल करेगा आपके अगेंस्ट। और ऐसा ही जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका था उसने ताइवान के केस में करा। अब ताइवान जो कि प्रेजेंट डेट में सेमीकंडक्टर्स और चिप का बहुत बड़ा सोर्स है, साथ ही में हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि वो यूएसए का एक बहुत तगड़ा अलाई भी है।
अब जैसे ही वेस्ट ने सैंक्शंस लगाई तो सैंक्शंस ताइवान के ऊपर भी लागू थी। अब जिस सैंक्शंस की वजह से जो सेमीकंडक्टर्स का सेल ताइवान रशिया को कर रहा था वो होल्ड पे आ गया। अब इसका repercussion back at home Russia में ये निकला कि रशिया अपनी आर्मी के लिए जो भी कंज्यूमर गुड्स हैं, तो जैसे कि मान लो डिश वॉशर है ना, तो डिश वॉशर जैसे कंज्यूमर गुड्स से चिप्स निकालकर अपने मिलिट्री इक्विपमेंट्स के लिए यूज करने लगा। यहां तक नौबत आ गई थी उसके लिए। अब इसी बीच चाइना ने रशिया के ऊपर थोड़ा प्रेशर कम करने के लिए एक कोशिश करी, क्योंकि उसको तो बैलेंस करके चलना है। अब दूसरा चाइना का एक साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट भी था। आप समझिए रशिया है वो बीच में है, वेस्टर्न नेशन ने सैंक्शन लगा दिए, चाइना अभी बनना चाहता है सुपर पावर, तो भाई एक दुश्मन ने अगर ये करा तो दूसरा हेल्प करने के लिए आएगा। तो वेस्टर्न नेशंस के सैंक्शंस को काउंटर करने के लिए चाइना ने डेफिनेटली उस वक्त के ऊपर रशिया की थोड़ी मदद करनी चाहिए, और इस मदद के चलते हुए चाइना ने रशियन एनर्जी इंपोर्ट्स को काफी एक्सपैंड करा और उन्होंने अपने फाइनेंशियल सिस्टम्स का भी रशिया को यूज करने दिया, क्योंकि आपको याद होगा तो उस वक्त के ऊपर जो बैंकिंग के में मैसेजिंग सिस्टम होता है स्विफ्ट, वेस्टर्न कंट्रीज ने रशिया के उसके ऊपर भी बैन लगा दिया था। अब यह सब चाइना इसलिए करा कि जो रशिया है वो वेस्टर्न रिस्ट्रिक्शंस को वेट कर सके। और साथ ही इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स ये भी कहती हैं कि चाइनीज डिफेंस फॉर्म्स ने भी रशिया को कुछ वाइटल मिलिट्री इक्विपमेंट्स और डुअल यूज हार्डवेयर जैसे कि ड्रोन्स और कंप्यूटर चिप्स ये सब भी प्रोवाइड करे हैं, जिससे रशिया को सैंक्शंस इवेड करने में और ज्यादा मदद हो पाए। लेकिन यहां पे डाइकॉटमी की बात यह है कि अभी तक भी चाइना और रशिया के बीच कोई भी हैवी इक्विपमेंट ट्रांसफर को लेके कोई भी अग्रीमेंट साइन नहीं हुआ, जबकि पुतिन डाउटलेसली डायरेक्टली अपनी मीटिंग्स के दौरान चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग से डायरेक्टली ये मांग करते आ रहे हैं कि भाई हमें प्लीज हाई एंड इक्विपमेंट्स दे दो ताकि हम अपने वॉर एफर्ट्स को कंटिन्यू कर सकें। लेकिन इसमें चाइना अपने लिए वो सब कर रहा है जिसकी इसको जरूरत है, लेकिन रशिया को वो दे नहीं रहा। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मार्च 2023 में इंडिया को पीछे छोड़ते हुए चाइना दुनिया का सबसे बड़ा रशियन ऑयल इंपोर्टर बन गया था। अब 2021 के कंपैरिजन में उसने अपना जो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस यानी कि एलपीजी है उसका इंपोर्ट भी डबल कर दिया था। और अगर मैं आपको इसका क्वांटम नंबर्स में बताऊं तो China 1.65 million barrels per day तक क्रूड ऑयल इंपोर्ट कर रहा था। अब इससे चाइनीज नीड्स तो पूरी हो रही हैं, लेकिन रशिया जो सेल्स वेस्ट में लूज कर रहा था वो पूरी तरह से इसके साथ कंपनसेट नहीं कर पाया। तो दोस्तों कुल मिला के जो चाइना है उसने अपना फायदा देखा, एक बैलेंसिंग एक्ट भी खेला और साथ के साथ रशिया की उसको आगे जाके सपोर्ट मिले ये भी इंश्योर करा। तो दोस्तों अब ये तो थी चाइना और रशिया के एक्सेस की कहानी, जहां पे चाइना अपनी जरूरत का सब कुछ रशिया से ले रहा है, लेकिन साथ ही एक बैलेंस मेंटेन करते हुए वेस्ट को भी इतना परेशान नहीं कर रहा, और साथ ही टाइम टू टाइम रशिया को यह भी एहसास करवा रहा है कि भाई मैं तुम्हारी मदद में अभी खड़ा हूं और तुम जब मुझे जरूरत पड़ेगी तो मेरे साथ जरूर आना। लेकिन चलिए अभी वापस अपनी उसी कहानी पे आते हैं कि भाई आखिर ये नौबत आई क्यों थी, चाइना को रशिया की सपोर्ट चाहिए क्यों थी। इसके पीछे का कारण था कि शायद चाइना को यूएसए फेस करना पड़े, और यूएसए को फेस करने का कारण उसका क्या था, आंसर वाज ताइवान। तो चलिए अब इसी के बारे में बात करते हैं कि भाई वाई चाइना वांट्स ताइवान।
अब चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का एक रीसेंट स्टेटमेंट आता है जिसमें उन्होंने कहा कि ताइवान को चाइना के साथ रीयूनाइट करा जाएगा और अगर मुझे इसमें मिलिट्री फोर्स का भी यूज करना पड़ा तो मैं इसको रूल आउट नहीं करूंगा। और उन्होंने 2027 तक अपनी मिलिट्री को यह बात भी बोली है कि भाई तुम लोग रेडी हो जाओ 2027 तक ताइवान को लेने के लिए। लेकिन ये बात और भी इंटरेस्टिंग तब हो जाती है ना जब हम इसको देखते हैं कि मेजॉरिटी ताइवानीज लोग मेनलैंड कम्युनिस्ट चाइना के साथ बिल्कुल जाना ही नहीं चाहते। और इन लोगों को सपोर्ट करने के लिए अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन ने भी प्रॉमिस किया है कि अगर जरूरत पड़ी चाइना ने ताइवान के साथ कुछ भी करा तो यूएसए ताइवान की सपोर्ट में जरूर आएगा। अब अगर हम वर्ल्ड वॉर के बारे में सोचें तो जो एक इंडियन नॉस्ट्राडामस थे, है ना, नॉस्ट्राडामस के नाम से जाने वाले कुशल कुमार थे, उनका प्रेडिक्शन था कि वर्ल्ड वॉर थ्री मिडिल ईस्ट से शुरू होगी, लेकिन ऐसा देखने को नहीं लगता। ये यूरोप से नहीं बल्कि एशिया में यहां से स्टार्ट होता हुआ लग रहा है। लेकिन इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये कि भाई आखिरकार ताइवान इतना इंपॉर्टेंट क्यों है जिसके लिए चाइना यूएसए को इंस्टिगेट करने के लिए रेडी है और यूएसए ताइवान के फ्रीडम और इंडिपेंडेंस को बचाने के लिए चाइना के साथ फाइट करने को रेडी है। अब देखो, चाइना के लिए ताइवान सिर्फ एक नेशनल प्राइड का सवाल नहीं है, बल्कि इसके साथ साथ वो उसके नेशनल डिफेंस के लिए भी एक इंपॉर्टेंट असेट है। अब ताइवान वो जगह है जहां चाइनीज नेशनल्स भाग कर गए थे जब कम्युनिस्ट ने वर्ल्ड वॉर टू के बाद उन्हें हरा दिया था। और जब तक ताइवान इंडिपेंडेंट है, चाइना को एक ग्लोबल मिलिट्री पावर के रूप में कभी भी सीरियसली नहीं लिया जाएगा। अब सोचो ना, जब तुम्हारे अपने ही शोर के पास एक छोटी सी आइलैंड को तुम कंट्रोल नहीं कर पा रहे हो तो भाई तुम्हें वर्ल्ड कैसे मिलिट्री पावर समझेगा। अब इसी के चलते हुए चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के लिए ताइवान एक एग्जिस्टेंशियल थ्रेट भी बन गया है। अब देखो, ताइवान की अगर हम बैकग्राउंड स्टोरी की बात करें तो ताइवान एक डिक्टेटरशिप से इवॉल्व हुआ है और इवॉल्व होते हुए आज एक सक्सेसफुल डेमोक्रेसी का एग्जाम्पल बन चुका है और ये सीसीपी के लिए बड़ी प्रॉब्लम है। अब आप पूछोगे वो कैसे? तो देखो, जब तक ताइवान इंडिपेंडेंट है वो एक सिंबल है चाइनीज लोगों के लिए, एक एग्जाम्पल है कि उनका जीवन कैसे हो सकता था अगर वो सीसीपी के कंट्रोल में नहीं होते। और कोविड के बाद जो extreme measures president Xi Jinping ने लिए हैं, उन्होंने चाइनीज यूथ में अपनी सरकार के लिए काफी डिसइल्यूजनमेंट पैदा कर दिया है। अब ताइवान जो उनके ही शोर के पास एक थ्राइविंग डेमोक्रेसी है, आज के टाइम में उनके लिए एक अपीलिंग चॉइस बन गया है। तो ये स्ट्रगल सिर्फ टेरिटरी का नहीं है, ये एक बड़ी आइडियोलॉजिकल वॉर की लड़ाई है डेमोक्रेसी और अथॉरिटेरियनिज्म के बीच। और इसी वजह से ताइवान आज ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स में एक सेंट्रल मुद्दा बना हुआ है। और जब तक ताइवान इंडिपेंडेंट रहेगा ना, ये चाइनीज लोगों के लिए डेमोक्रेसी का एक स्ट्रॉन्ग सिंबल कंटिन्यूअसली बना रहेगा और लोग उससे इंस्पायर होते रहेंगे।
लेकिन दो और भी बहुत बड़े कारण हैं, या आप सिग्निफिकेंट स्ट्रैटेजिक रीजंस कह लीजिए ना, जिनकी वजह से चाइना ताइवान को वापस लेना चाहता है और यूएसए चाहता है कि ताइवान इंडिपेंडेंट रहे। इनमें से सबसे पहला रीजन है कि एक वेस्टर्न स्ट्रैटेजी है जो वर्ल्ड वॉर टू के बाद even for that matter cold war के आसपास चलाई जा रही थी और अब भी चलती आ रही है, जिसे कहते हैं फर्स्ट आइलैंड चेन। अब इस फर्स्ट आइलैंड चेन स्ट्रैटेजी के तहत एक चेन बनाया जाता है आइलैंड्स का। अब आइलैंड्स क्या होते हैं? बेसिकली ये फ्रेंडली नेशंस हैं। तो ये एक प्रो वेस्टर्न और फ्रेंडली नेशंस की चेन है जो चाइना और रशिया के शोर्स को घेर के रखती है। अब कोल्ड वॉर के दौरान ये जो चेन थी वह फिजिकल बैरियर का काम करती थी कम्युनिस्ट नेवीज के लिए, और अगर वॉर होता तो ये नेवीज ओपन वाटर्स में एंटर नहीं कर पाती इनको डिस्ट्रॉय करे बिना। अब फर्स्ट आइलैंड चेन का एक और एडवांटेज भी है कि फ्रेंडली नेवीज एनिमी शोर्स के पास ऑपरेट कर सकती हैं। अब अमेरिका का अगर यहां पे एग्जैक्टली चेन है तो भाई अमेरिका अपने जितने भी कैरियर्स है वो यहां पे लाके पार्क कर सकता है, और उनकी रिसप्लाई के लिए, उनकी रिपेयर के लिए जितनी भी फैसिलिटीज चाहिए होंगी यूएसए यहां पे बना सकता है। अब इसकी वजह से अमेरिका को फार फ्लंग बेसिस पे डिपेंड नहीं होना पड़ेगा, जिसकी वजह से जो उसके शिप्स हैं और एयरक्राफ्ट्स हैं उनका जो लॉइटर टाइम है वो कम हो सकता है। अब आज के दिन ये स्ट्रैटेजी सोवियत यूनियन और उसके अलाइज को नहीं बल्कि चाइना के एक्सपेंशनिज्म को रोकने के लिए अमेरिका इस्तेमाल कर रहा है, और इसका एक मेजर पिलर है आज की डेट में ताइवान। अब चाइना ने इस चेन को तोड़ने के लिए इलीगली साउथ चाइना सी में आर्टिफिशियल आइलैंड्स बनाने का काम करा था, लेकिन फिर भी ये आइलैंड्स चाइनीज नेवी को फर्स्ट आइलैंड चेन के डिफेंस को पूरे तरीके से तोड़ने का मौका आज भी नहीं देते, और ये हॉस्टाइल नेवीज को इतना दूर पुश नहीं करते कि चाइनीज शिपिंग को जरूरी पेट्रोलियम और नेचुरल गैस की जो उसकी नीड है वो कंटिन्यूअसली उसकी इकोनॉमी के लिए मिलती रहे, जो कि उसके लिए आज की डेट में बहुत ज़्यादा क्रूशियल है। अब दूसरा स्ट्रैटेजिक रीजन जो पूरी दुनिया को इंपैक्ट कर सकता है वो है ताइवान का वर्ल्ड में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल, जो कि उसका सेमीकंडक्टर और चिप टेक्नोलॉजी में है। आज ताइवान दुनिया का सबसे बड़ा चिप मैन्युफैक्चरर है। कंप्यूटर चिप्स और सेमीकंडक्टर की दुनिया में ताइवान का जो आज की डेट में क्लाउड है या ताइवान की टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री का जो क्लाउड है वो इतना गहरा हो गया है या इतना बड़ा हो गया है। इसकी एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको बताऊं, जब उन्होंने रशिया पे एम्बार्गो लगाया था तो उससे रशिया का जो मॉडर्न वेपन्स बनाने का एबिलिटी था वो ऑलमोस्ट चार पांच महीनों के लिए कंप्लीटली खत्म हो गया था। आप सोचो एक देश का छोटे से आइलैंड की टेक्नोलॉजी यानी कि जो इंडस्ट्री है उसकी चिप इंडस्ट्री, उसके लिए छह महीनों के लिए प्रोडक्शन हॉल्ट पे चली गई। ये इंपॉर्टेंस है आज की डेट में ताइवान की। अब ताइवान का कंट्रीब्यूशन ग्लोबल टेक्नोलॉजी की मार्केट में इतना बड़ा है कि जब चाइना का थ्रेट ताइवान पर बढ़ता गया तो उस वक्त के ऊपर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने अपनी कंट्री के अंदर एक इमरजेंसी फंडिंग पास करी ताकि उनके देश में चिप मैन्युफैक्चरिंग के प्लांट्स बन पाए।
और ये हमें आज की डेट में ताइवान के ऊपर US की डिपेंडेंस भी दिखाता है। अब अगर चाइना ताइवान को कब्जा कर लेता है तो वो दुनिया के एडवांस्ड इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स की सप्लाई का कंट्रोल अपने हाथ में कर लेगा और फिर चाइना बाकी देशों को थ्रेटन भी कर सकेगा, उनके ऊपर एम्बार्गोज भी लगा पाएगा, तो और उनके लिए एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर देगा कि भाई यहाँ तो आप सीसीपी की बात मानो, और अगर आप नहीं मानते हो तो भाई आपके ऊपर एम्बार्गोज लगेंगे। और इस सिचुएशन में एक नेशन के पास दो ही चॉइसेस होंगी, या तो अपनी इकोनॉमी को क्रिपल होने दो या फिर प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की बात मानो। चलिए अब इस ताइवान के मुद्दे की जो जियोपॉलिटिकल गेम है ना, एक बार डिटेल में समझते हैं। अब ताइवान की चाइना के साथ एक पुरानी डिस्प्यूट काफ़ी टाइम से चलती आ रही है। दरअसल चाइना ताइवान को एक ब्रेकवे प्रोविंस के रूप में देखता है, जिसे वापस अपने देश का हिस्सा चाइना हर बार बनाने की कोशिश में लगा रहता है। लेकिन काफ़ी ताइवानीज लोग एक अलग नेशन बनने के हक में हैं। अब हिस्टोरिकली ताइवान चाइना का पार्ट रहा है। 1683 से लेकर 1895 तक ताइवान को चाइना की किंग डायनेस्टी गवर्न किया करती थी। उसके बाद लेकिन सिनो जापानीज वॉर के दौरान जापान की जीत हुई और चाइना को ताइवान जापान के हाथों देना पड़ा। अब वर्ल्ड वॉर टू के बाद जापान को ताइवान वापस चाइना को देना पड़ा और 1946 में चाइना में एक सिविल वॉर शुरू हो गई, जो 1949 में माओ जेडोंग की कम्युनिस्ट आर्मी की जीत के साथ खत्म हुई। अब सिविल वॉर के बाद चियांग काई शेक और उनकी नेशनलिस्ट पार्टी जिसका नाम था कुओमितांग केएमटी, वो ताइवान भाग गए। अब केएमटी ने कई सालों तक ताइवान की पॉलिटिक्स पे कंट्रोल रखा, लेकिन चेन केके की डेथ के बाद डेमोक्रेसी मूवमेंट ने ताइवान के अंदर अपना प्रेशर बढ़ाना शुरू कर दिया। अब चेन केके के बेटे चियांग चिंग कुओ ने डेमोक्रेसी का प्रोसेस शुरू करा, जो 2000 के आसपास ताइवान के पहले non KMT president Chen Shui Bian के इलेक्शन तक पहुंच गया। अब इस दौरान चाइना के ताइवान के प्रति हॉस्टिलिटी रही, लेकिन 1980s में रिलेशन थोड़े बेटर हुए जब चाइना ने वन कंट्री टू सिस्टम्स का प्लान प्रपोज करा। अब इस प्लान के अकॉर्डिंग ताइवान को ऑटोनॉमी मिलने का वादा करा गया, लेकिन उनसे शर्त ये रखी गई कि अगर आप चाइनीज रीयूनिफिकेशन को एक्सेप्ट करोगे तभी आपके लिए ये ऑफर है, अदरवाइज ये रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब इस कॉन्टेक्स्ट में ताइवान ने एक मूव करा और वो मूव ये था कि उसने चाइना के लिए इन्वेस्टमेंट के रूल्स जो थे वो रिलैक्स कर दिए, बट डेफिनेटली उस वक्त के ऊपर ताइवान ने चाइना के साथ रीयूनिफिकेशन के लिए नहीं माना। अब हमें इसके बैकग्राउंड में एक स्टोरी और देखनी है कि नाइनटीज से नाइनटीन सेवेंटीज़ के टाइम से US ताइवान का एक क्लोज अलाई रहा है और ताइवान को बिलियंस ऑफ डॉलर का defensive weapon United States of America से मिलता आया है।
आज US की पॉलिसी को स्ट्रैटेजिक एम्बिग्विटी कहा जाता है, जिसमें वो चाइना को रीजनल पावर तो मानता है, लेकिन ताइवान के डेमोक्रेसी और इकोनॉमिक सक्सेस को कंटिन्यूसली सपोर्ट करता रहता है। अब रिसेंट ईयर्स में चाइना परेशान है कि भाई ताइवान के लोग ऐसे पॉलिटिशियंस को इलेक्ट कर रहे हैं जो इंडिपेंडेंस के फेवर में हैं। अब ताइवान में बहुत ही प्रोटेस्ट भी हो रहे हैं, खासकर बीजिंग के खिलाफ जितनी भी उसकी पॉलिसीज हैं उन सबको लेकर ताइवान के लोग प्रोटेस्ट करते रहते हैं। अब ताइवान का जो प्रेजेंट लीगल स्टेटस है वो आज की डेट में अनक्लियर है। ताइवान एज अ कंट्री की अगर हम बात करें तो उसके पास अपना कॉन्स्टिट्यूशन है, डेमोक्रेटिक लीडर्स हैं और लगभग तीन लाख के आसपास एक्टिव ट्रूप्स भी। अब चाइना ताइवान को वापस अपने फोल्ड में लाना चाहता है और ये सिर्फ वो नेशनलिज्म के लिए नहीं बल्कि स्ट्रैटेजिक रीजंस के लिए भी करना चाहता है। अब अगर ताइवान एक इंडिपेंडेंट नेशन बन गया तो US वहां अपने नेवल पोर्ट्स और मिलिट्री बेसेस बना सकता है, जो चाइना के बिल्कुल डोरस्टेप के ऊपर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को लाके खड़ा कर देगा। अब इस इन्फ्लुएंस को काउंटर करने के लिए चाइना ने अपने सेंसरशिप सिस्टम्स को बहुत मजबूत करा। हर तरह का जो भी प्रो ताइवान या प्रो डेमोक्रेसी कंटेंट चाइना के सोशल मीडिया पे होता था उसको एकदम से हटा दिया। कुछ टॉपिक्स जैसे कि चाइना में आज की डेट में भी फॉरबिडन है, उसको आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, उनका मेंशन भी नहीं कर सकते। एग्जाम्पल के लिए जैसे तियानमेन स्क्वायर का मैसेकर है, उसका मेंशन करना भी आज की डेट में फॉरबिडन है, जहां 1989 में 4000 तक स्टूडेंट्स प्रोटेस्टर्स जो थे वो डेमोक्रेसी की जब डिमांड कर रहे थे चाइना के अंदर तो उन्हें मार दिया गया था। अब इसके बारे में वहां पे बात करना, इमेज पोस्ट करना आपको ईयर्स तक प्रिजन में भेज सकता है। चाइना ने इस मैसेकर को अपने मीडिया से पूरी तरह से सेंसर कर दिया। अब पहले चाइना ने ताइवान को प्रॉमिस किया था कि भाई अगर रीयूनिफिकेशन होती है तो ताइवान को वन नेशन टू सिस्टम्स के अंडर काफी ऑटोनॉमी मिलेगी, जैसा हांगकांग के साथ ब्रिटिश हैंडओवर के बाद इंप्लीमेंट करा गया था। अब इस सिस्टम का आइडिया था कि हांगकांग को 50 सालों तक डेमोक्रेटिक फ्रीडम मिलेगी, लेकिन 1997 से 2007 तक की हांगकांग सिटीजन्स के राइट्स काफी बार ब्रीच हुए, जिससे चाइना के जो इंटेंशंस थे उस पर वर्ल्ड लेवल के ऊपर, जियोपॉलिटिकल लेवल के ऊपर एक सवाल उठना शुरू हो गया। और आज के टाइम में बीजिंग का इन्फ्लुएंस हांगकांग में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। प्रोटेस्टर्स को बीजिंग दबा रहा है और लोकल गवर्नमेंट को भी बीजिंग के कंट्रोल में लाने की कोशिश की जा रही है। 2019 में शी जिनपिंग ने ताइवान को एक बार फिर वन कंट्री टू सिस्टम्स का ऑफर दिया था, लेकिन ताइवान ने इसी हांगकांग रिप्रेशन के चलते हुए, इसको देखते हुए उस प्रपोजल को तुरंत रिजेक्ट कर दिया था। अब ताइवान के प्रेसिडेंट ने चाइना के one country two systems proposal को इतना जल्दी और पूरी तरह से इसलिए रिजेक्ट करा है क्योंकि हांगकांग के साथ जो कुछ हुआ है उसके बाद ताइवान के लिए ये मॉडल बिल्कुल अनरिलायबल है। हांगकांग में जैसा चाइना का बिहेवियर रहा है उसके बाद ताइवान को पता है कि अगर वो चाइना के फोल्ड में वापस चला जाता है तो उनकी डेमोक्रेटिक राइट्स और फ्रीडम्स कंप्लीट तरीके से खत्म हो जाएंगी, जो कि वहां पे जनरेशन से चली आ रही हैं।
अब ताइवान की इंडिपेंडेंस सिर्फ चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी यानी कि सीसीपी के लिए एक पॉलिटिकल थ्रेट नहीं है, बल्कि उनके लिए एक मिलिट्री एम्बैरेसमेंट भी है। चाइना जो अपने आप को एक सुपर पावर के रूप में देखता है, उसके लिए ताइवान का इंडिपेंडेंट रहना उसकी इमेज को वर्ल्ड ओवर चैलेंज करता है। एक सुपर पावर की पहचान होती है कि भाई वो अपनी कल्चरल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और मिलिट्री पावर को ग्लोबली प्रोजेक्ट कर सके। लेकिन अगर चाइना, जो हमने पहले बात करी, अपनी कोस्टलाइन पे सिर्फ 100 मील दूर एक छोटे से आइलैंड ताइवान को कंट्रोल नहीं कर पा रहा, तो भाई वो कैसे अपनी पावर को दुनिया भर में प्रोजेक्ट करना चाहता है। अब इससे आपको एक और भी बात समझनी है कि भाई ताइवान का इंडिपेंडेंस ये बात दिखाता है, जो हमने बात करी थी, चाइनीज नेवी अपनी सिर्फ शोरलाइंस पे ऑपरेट करने के लिए रेडी है। चाइना की जो मिलिट्री और पॉलिटिकल पावर है वो अपने रीजन के थोड़ी दूर जाते ही कुछ भी करने में नाकाम है। इसलिए चाइना के लिए ताइवान का कंट्रोल में आना बहुत ही ज़रूरी है, चाहे वो पीसफुल यूनिफिकेशन हो फिर चाहे वो मिलिट्री इन्वेजन हो। लेकिन ताइवान के सिटीजन्स काफ़ी ज़्यादा अपनी इंडिपेंडेंस के सपोर्ट में हैं। अब जैसे रिसेंट पोल्स हुए थे, वो पोल्स हमें दिखाते हैं कि कैसे 90% से ज़्यादा ताइवान के लोग इंडिपेंडेंस के फेवर में हैं। अब ताइवान को कंट्रोल करने से चाइना को यूएसए का जो पैसिफिक रीजन है उससे निकलने का एक और स्ट्रैटेजिक एडवांटेज मिलेगा। ताइवान का स्ट्रैटेजिक लोकेशन जो है वो चाइना को फर्स्ट आइलैंड चेन को ब्रेक करने में मदद करेगा। और ये चेन जो कि एक इनविजिबल चेन है, जो कि जापान, ताइवान और फिलीपींस से जाता है, और यूएसए की जो पैसिफिक डेंस स्ट्रैटेजी उसका एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है, इससे भी चाइना को काउंटर करने में मदद करेगा, जिस वजह से चाइना की जो पैसिफिक में मिलिट्री पोजिशनिंग है वो और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगी। अब ये सब सिनेरियो समझने के बाद आप शायद बेहतर तरीके से समझ पाओगे कि क्यों चाइना और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका दोनों के दोनों ताइवान में इतने ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। लेकिन आखिर में सवाल ये उठता है कि भाई इस ताइवान के लिए अगर दोनों नेशंस आपस में लड़ने आते हैं तो क्या इनकी सपोर्ट में इनके अलाइज भी आएंगे? और अगर इनके अलाइज इनकी सपोर्ट में आते हैं तो can it lead to world war three? तो चलिए अब इसको देखते हैं। अब सवाल यह है कि चाइना कैसे अपने गोल्स को अचीव करेगा। सवाल यह भी है कि भाई क्या चाइना अपने मंसूबों को अचीव करने के लिए, एम्बिशंस को अचीव करने के लिए वर्ल्ड वॉर थ्री भी शुरू कर देगा? और अब सवाल यह भी है कि अगर वर्ल्ड वॉर थ्री शुरू होती है तो भाई चाइना ने कुछ तो प्लानिंग करी होगी इसको जीतने के लिए, और क्या है वो चाइना की स्ट्रैटेजीज और यूएस इसको काउंटर कैसे करेगा। अब चाइना ने US नेवी के अगेंस्ट काफी अच्छी प्लानिंग करी। अगर हम एनालिसिस देखें तो प्लानिंग इज टू गुड और इसमें उन्होंने काफी प्रोग्रेस भी करा है। लेकिन चाइना के जो सरफेस कॉम्बैट शिप्स हैं वो अभी भी अमेरिकन वेसल्स के बराबर नहीं है, क्योंकि चाइना के पास US नेवी के बैटल फोर्स मिसाइल्स का सिर्फ दो तिहाई हिस्सा ही है।
अब वैसे भी चाइना का जो एयरफोर्स है और यूएसए का एयरफोर्स है, अगर हम उन दोनों को भी कंपेयर कंपेयर करें तो चाइना का एयरफोर्स यूएसए के एयरफोर्स के सामने आज की डेट में कंप्लीटली आउटक्लास्ड है। और हर डिपार्टमेंट में, आप किसी भी डिपार्टमेंट का नाम लो एयरफोर्स की दुनिया में यूएसए ज़्यादा पावरफुल और बेहतरीन कैपेबिलिटीज रखता है। अब इन सब चीज़ों को एनालाइज करके मैंने आपको बताया कि भाई चाइना ने एक ब्यूटीफुल स्ट्रैटेजी बनाई है। अब एक ही एरिया बचता है जिसमें चाइना का एज है और वो है long range air to air missiles. China का पीएल फिफ्टीन मिसाइल रेंज में अमेरिकन ए वन ट्वेंटी से ज़्यादा आगे है, लेकिन यूएस इस गैप को कम करने के लिए अपना नया A two sixty joint advance tactical missile develop कर रहा है, जो चाइनीज मिसाइल को एक्सीड कर देगी, लेकिन उसी की डेवलपमेंट में अभी थोड़ा टाइम लगेगा। तो प्रेजेंट एडवांटेज इस फील्ड में चाइना के पास है। लेकिन सोचने लायक बात यह है कि भाई चाइना की जो ये पावर है मिसाइल्स वाली, ये तो भाई तभी काम में आएगी ना जब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका अपनी नेवी को चाइनीज शोर्स के आसपास ले आएगा। अब चाइना ने इसके लिए एक स्पेशल स्ट्रैटेजी भी डेवलप करी है जिसे कहा जाता है एंटी एक्सेस एरिया डिनाइल या ए टू एडी पॉलिसी। अब ये स्ट्रैटेजी क्या है? अब इस स्ट्रैटेजी का गोल सिंपल है कि भाई अमेरिकन शिप्स और स्पेशल मिशन एयरक्राफ्ट्स जैसे कि एवैक्स है और जो कि यूएसए के टैंकर्स भी हैं उसमें कुछ, अब इनको चाइनीज शोर से दूर रखना है ताकि people's liberation navy freely operate कर सके। अब इस स्ट्रैटेजी का कोर यह है कि चाइना का जो people's liberation army rocket force है, जो हमने पहले देखा था पीएलएआरएफ, वो कोल्ड वॉर के बाद से यूएसए के लिए सबसे बड़ा थ्रेट जो बन के आया है उसको इन्होंने कंटिन्यू रखना है। अब पीएलएआरएफ का स्ट्रांग होना अपने आप में एक रीजन रखता है और वो रीजन ये है कि चाइना को कभी भी इंटरमीडिएट रेंज फोर्स ट्रीटी का हिस्सा नहीं बनाया गया और इसी वजह से यूएस और सोवियत यूनियन के अपोजिट चाइना ने अपने कन्वेंशनल बैलिस्टिक मिसाइल्स का एक बड़ा स्टॉकपाइल बना के रख लिया है। आज चाइना के पास 1400 बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं और उनके साथ कई हंड्रेड्स ऑफ क्रूज मिसाइल्स भी हैं। इनमें से कई मिसाइल्स शॉर्ट रेंज हैं जो ताइवान का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर अटैक करने के लिए उसकी मदद करेंगी, लेकिन कुछ मिसाइल्स में जो रेंज है वो बहुत लंबी भी है जिससे वो यूएसए के जितने भी बेसेस हैं, चाहे फिर वो जापान में है, चाहे साउथ कोरिया में है, चाहे फिलीपींस में है, चाहे थाईलैंड में है, इन सबको हिट कर पाएगा। और कुछ तो गुआम जैसे क्रिटिकल यूएस बेस तक भी पहुंच सकते हैं। अब वर्ल्ड वॉर के शुरुआती दिनों में पीएलएआरएफ का रोल काफी क्रिटिकल रहेगा। यूएसए और चाइना दोनों के पास पावरफुल काउंटर फोर्स कैपेबिलिटीज हैं और जो भी पहले स्ट्राइक करेगा उसको स्ट्रैटेजिक एडवांटेज डेफिनेटली मिलेगा। अब दोनों के बीच जो वॉर शुरू होगा वो ऑलमोस्ट सर्टेनली एक bolt out of the blue attack होगा, मतलब एक अनएक्सपेक्टेड फर्स्ट स्ट्राइक जिसमें hundreds of ballistic missiles launch किए जाएंगे। अब टारगेट्स मेनली यूएस बेसिस ही होंगे जो इसी रीजन में है, चाइना के आसपास है, और चाइना के लिए इसमें सबसे इंपॉर्टेंट टारगेट होगा गुआम।
लेकिन इस स्ट्रेटेजी के साथ एक बड़ा रिस्क भी है कि भाई अगर चाइना यूएसए के बेसिस को जापान और साउथ कोरिया में टारगेट करता है तो ये दोनों नेशंस के साथ यूएसए के बाकी अलाइज और साउथ चाइना सी के बाकी के कंटेंडर्स भी इस कॉन्फ्लिक्ट में शामिल हो जाएंगे। तो चलिए अब हम इस सिनेरियो को देखते हैं कि भाई अगर ऐसा होता है तो क्या ये कंटेंडर्स हैं, क्या इनमें कैपेबिलिटीज हैं, क्या इनके खुद के इंटरेस्ट रहेंगे। सबसे पहले साउथ कोरियन एस्पेक्ट को देखते हैं। अब साउथ कोरिया शायद कॉन्फ्लिक्ट में डायरेक्टली पार्टिसिपेट करने से हेजिटेट करेगा, क्योंकि उन्हें यह डर होगा कि भाई अगर नॉर्थ कोरिया इस मौके का फायदा उठा गया तो शायद वो रीयूनिफिकेशन करने के लिए यहां पे वॉर शुरू कर दे। और एक्चुअली अगर चाइना को जीतना है तो उसके लिए बेस्ट स्ट्रैटेजी भी यही होगी कि भाई पैसिफिक वॉर शुरू होने से पहले वो नॉर्थ कोरिया को रैंप अप करे और उसको एक इंस्टिगेट करे कि भाई तुम साउथ कोरिया पे अटैक कर दो, जिससे साउथ कोरिया इतना बिजी हो जाएगा कि नॉर्थ कोरियन एग्रेशन को हैंडल करने में ही उसकी सारी एनर्जी, उसकी सारी इक्विपमेंट, उसकी सारी मिलिट्री लग जाएगी और वो यूएसए के साथ उस फ्रंट पे, ताइवान वाले फ्रंट पे, गुआम वाले फ्रंट पे पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा। अब नॉर्थ कोरिया का थोड़ा सा अग्रेसिव बिहेवियर जो है वो साउथ कोरिया को इस वॉर में शामिल होने से रोक भी सकता है कि भाई अगर वो डायरेक्टली अटैक नहीं भी करता, थोड़ा बहुत अग्रेशन दिखाता है, तो शायद साउथ कोरिया अपने डिस्ट्रक्शन के डर से अमेरिका के साथ इस सपोर्ट में ना जाए या इस वॉर में सपोर्ट ना करे। अब उसके चलते हुए जो साउथ कोरिया है उस कंटेक्स्ट में ये माना जा रहा है कि फिर वो अपने अमेरिकन अलाइज को पब्लिकली सपोर्ट करने तक ही सीमित रहेगा। लेकिन इसमें एक ये भी है कि भाई why South Korea might participate in the war. लेकिन इसमें एक ये भी है कि भाई why South Korea might participate in the war. तो पार्टिसिपेट करने का तो आज की डेट में एक ही रीजन दिख रहा है कि भाई शायद ये वॉर जो साउथ कोरियन डिफेंस इंडस्ट्री है उसके इंटरेस्ट में डेफिनेटली रहेगी, जो वहां की गवर्नमेंट को पुश कर सकती है इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए। अब अगली कंट्री वहीं पे आती है जापान। अब अगर जापान की बात करें तो ये स्टोरी थोड़ी सी अलग है। अब चाइना और जापान के बीच पुरानी राइवलरी है और आज भी दोनों के बीच काफी टेंशन और बैड ब्लड है। जापान और यूएस का ये अग्रीमेंट भी है कि भाई चाइना ग्लोबल डेमोक्रेसीज के लिए एक बहुत तगड़ा थ्रेट है। अब अगर ताइवान जो कि एक फेलो डेमोक्रेसी ही है चाइना के हाथ लग जाएगा तो ये अथॉरिटेरियनिज्म की तरफ एक बड़ा ग्लोबल शिफ्ट होगा। अब जापान के लिए चाइना का डोमिनेंट रीजनल पावर बनना एक बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेज भी होगा, क्योंकि जापान के भी इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट्स चाइना के पास से ही गुजरते हैं। एग्जैक्टली वैसे जैसे यूएसए ने चाइना के ट्रेड रूट्स की जो जगुलर वेन थी उसके ऊपर कदम रखा था बाय साउथ चाइना सी के अपने आसपास एरियाज में लाइज बना के, वैसे ही जापान का जो ट्रेड रूट है वो सारे का सारा चाइना से निकलता है। तो चाइना का जापान की ट्रेड रूट के ऊपर जो जगुलर वेन है उसके ऊपर एक फुट होल्ड है।
अब अगर ताइवान चाइना कब्जे में चला जाता है और फर्स्ट आइलैंड चेन ब्रेक हो जाती है तो जापान का यूएसए के साथ वॉर में ज्वाइन करना लगभग तय हो जाएगा। और इसके बाद चाइना फिर कुछ भी करे, Japan will definitely be there in the war. इसके बाद जापान का अपने कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट करना, जिसमें अब उनकी मिलिट्री को एक्सपीडिशनरी डिप्लॉयमेंट की भी परमिशन उन्होंने दे दी है, वो भी इस बात का प्रूफ है कि जापान एक्टिवली अपनी शिप्स, अपने ट्रूप्स और अपने प्लेन्स को यूएसए और ताइवान की मदद के लिए डेफिनेटली रेडी कर रहा है। और ये चाइना के लिए एक सीरियस प्रॉब्लम है, क्योंकि जापान यूएस के नेवल और एयर फोर्सेस एक कन्वीनियंट स्टेजिंग ग्राउंड प्रोवाइड कर देंगे इस सारी फोर्सेस को जो भी चाइना के खिलाफ लड़ने आ रही हैं। अब इसलिए चाइना को जापान के एयर बेसेस और हार्बर्स को टारगेट करने के लिए काफी सारी बैलिस्टिक मिसाइल्स का यूज करना पड़ेगा, ताकि यूएस मिलिट्री को वहां से ऑपरेट करने पर रोका जा सके। लेकिन चाइना के वॉर प्लान्स में फिर भी तीन बहुत बड़े प्रॉब्लम्स होंगे। सबसे पहला, ताइवान पर इन्वेड करना कोई एक दिन का काम नहीं होगा। इस मिशन को अंजाम देना एक काफी लंबी और कॉम्प्लेक्स प्रोसेस के थ्रू होगा। सबसे पहले चाइना को अपनी जो शिप्स हैं उनको नियर बाय हार्बर्स में इकट्ठा करना पड़ेगा। फिर लाखों ट्रूप्स को जो चाइना के अलग अलग मिलिट्री डिस्ट्रिक्ट्स में तैनात हैं उनको ईस्टर्न फ्रंट पे लाना होगा ताकि वो शिप्स पर बोर्डिंग कर सकें। लेकिन ये सिर्फ ट्रूप्स को लाने तक सीमित नहीं होगा, उनका फूड, उनका वाटर, उनकी मेडिसिन जैसी जितनी भी ज़रूरी सप्लाईज हैं उनको भी मिलियंस ऑफ टन्स में इकट्ठा करना पड़ेगा और ताइवान स्ट्रेट के अक्रॉस अपनी शिप्स को प्लेस करना पड़ेगा। अब हर चीज़ की प्लानिंग काफ़ी प्रिसाइज तरीके से करनी होगी, लेकिन इस सब में टाइम लगेगा। The main factor will be time. और इसी के साथ चाइना को अपने हंड्रेड्स ऑफ एयरक्राफ्ट्स को भी नियर बाय एयरफील्ड्स पर शिफ्ट करना पड़ेगा ताकि वो इन्वेजन के वक्त रेडी रह पाए। अब ये इन्वेजन जो है वो एक सडन अनएक्सपेक्टेड अटैक नहीं बन पाएगा, बल्कि ये एक पब्लिक इवेंट की तरह होगा जिसकी वार्निंग काफी मंथ्स पहले मिल जाएगी। अब इसकी वजह से हर मूव, हर प्रिपरेशन सबको दिख जाएगी और दुनिया को इस बात का एहसास होते देर नहीं लगेगी कि चाइना अपना नेक्स्ट कदम कब बढ़ाने वाला है या कब उठाने वाला है। और इसी पब्लिक सिनेरियो का फायदा उठाएगा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अब देखते हैं यूएसए इस टाइम को कैसे यूटिलाइज करेगा। अब अगर चाइना ताइवान पर इन्वेड करने का सोचता है तो उसे एक और बड़ा चैलेंज फेस करना पड़ेगा और वो है ग्लोबल रिस्पॉन्स। यूएसए और उसके अलाइज पहले से ही इस सिचुएशन के लिए तैयार होंगे। यूएसए अपनी तरफ से इंटरनेशनल सपोर्ट गैदर करने की कोशिश करेगा ताकि चाइना के अगेंस्ट एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाई जा सके या फिर एक नेशनल मिलिट्री कोलिशन बनाई जा सके, बिल्कुल वैसे जो गल्फ वॉर के टाइम उसने ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म में करके दिखाया था। और अब तो यूरोपियन नेटो पार्टनर्स भी यूएसए के साथ अपना सपोर्ट दिखाने लगे हैं और वो और भी स्ट्रांग हो गया है। और पहली बार अनप्रेसिडेंटेड मूव में यूरोपियन यूनियन ने अपने शिप्स साउथ पैसिफिक में पेट्रोल के लिए भी भेजने शुरू कर दिए हैं। अब पिछले छह महीनों में ये रूटीन पेट्रोल सिर्फ एक मैसेज देने के लिए ही हो रही है कि यूरोप यूएसए इस वक्त साथ में खड़े हैं और ताइवान पर किसी भी इन्वेजन का जो जवाब है वो साथ में मिलकर देंगे।
अब अगर चाइना इन्वेड करता है तो इसका मतलब होगा कि उसे एक इंटरनेशनल कोलिशन का सामना करना पड़ेगा। ये चाइना के लिए एक डॉन्टिंग प्रॉब्लम बन जाएगी, क्योंकि चाइना के पास बहुत कम मीनिंगफुल अलायंसेज हैं जो उसे हर वक्त बिना किसी कंडीशन के सपोर्ट करेंगे। अब अगर प्रैक्टिकल देखा जाए और अगर ये वॉर एक ग्लोबल फोर्स के अगेंस्ट होती भी है तो चाइना के सपोर्ट में कोई भी मेजर पावर तो डेफिनेटली हमें नहीं देखने को मिल रहा। अब दूसरा प्रॉब्लम चाइना के लिए यह है कि चाइना का बैलिस्टिक मिसाइल फोर्स जो US फोर्सेस के लिए एक डेडली थ्रेट माना जा रहा है, शायद उतना इफेक्टिव ना होगा जितना चाइना खुद सोच रहा है। चलो इस सिचुएशन को ना समझ के देखते हैं। देखो, एक स्टेशनरी टारगेट पे हिट करना, जैसे कि मान लो कोई एयरबेस है या कोई और जगह है जो फिक्स्ड है, वहां पे मिसाइल को टारगेट करना इतना मुश्किल नहीं होता, फिर चाहे वो हजारों मील दूर क्यों ना हो। और चाइनी चाइना के जो मॉडर्न मिसाइल्स की एक्यूरेसी है वो अभी काफ़ी इंप्रूव हो चुकी है और वो कुछ ही मीटर्स का फर्क छोड़ते हैं इन टारगेट्स को हिट करने के लिए, पाँच से दस मीटर एट मैक्स। लेकिन यूएसए के कंटेक्स्ट में प्रॉब्लम ये आएगी कि ओशन के बीच एक मूविंग टारगेट पे, जैसे कि एक वॉरशिप को हिट करना, वो एक अलग लेवल का चैलेंज है, क्योंकि वॉरशिप बहुत स्पीड से चल रहा होगा। अब बैलिस्टिक मिसाइल्स या लॉन्ग रेंज वेपन्स को एक मूविंग टारगेट हिट करने के लिए प्रिसाइज ट्रैकिंग डेटा चाहिए होगा। अब पहले तो उनको शिप को ढूंढना पड़ेगा, फिर उनको उसे आइडेंटिफाई करना पड़ेगा और फिर उसकी एग्जैक्ट लोकेशन को ट्रैक करना पड़ेगा जो कि कॉन्स्टेंटली मूव हो रही है। ये सब चीजें चाइना की बैलिस्टिक फोर्स को डेफिनेटली वीक कर देंगे। अब चाइना ने अपने ग्राउंड बेस्ड और सैटेलाइट बेस्ड रडार्स को काफी इंप्रूव करा है, पर अभी भी ये रडार्स सिर्फ अप्रॉक्सीमेट डिस्टेंस ही दे सकते हैं, एग्जैक्ट पिन पॉइंट अभी भी नहीं है इनके पास। अब सैटेलाइट्स थोड़ी बेटर एक्यूरेसी प्रोवाइड करते हैं, लेकिन उनकी ट्रैकिंग टेम्परेरी होती है क्योंकि वो अर्थ के राउंड ऑर्बिट में रहते हैं और हमेशा वो अपने टारगेट पे फोकस नहीं कर पाते। अब एक्यूरेट और कंटिन्यूअस ट्रैकिंग के लिए चाइना को एडवांस्ड सेंसर टेक्नोलॉजी की जरूरत होगी और अभी तक ये क्लियर नहीं है कि चाइना के पास वो कैपेबिलिटी है या नहीं है। चाइना सेज है, but intelligence agency says that नहीं, चाइना एक हैवॉक क्रिएट करने के लिए बोलता है। अब हालांकि चाइना ने अपने ड्रोन्स और एवैक्स अर्ली वार्निंग एयरक्राफ्ट में इन्वेस्टमेंट डेफिनेटली करा है जो थ्योरेटिकली काम कर सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली इसके कोई एविडेंसेस नहीं। लेकिन इन एयरबॉर्न असेट्स को US एयरफोर्स से टक्कर लेनी पड़ेगी, जो दुनिया की सबसे कैपेबल एयरफोर्स है। अब चाइना के पास इस मामले में थोड़ी बहुत एडवांटेज ये भी है कि भाई यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को अपने एयरक्राफ्ट्स को बहुत दूर तक ऑपरेट करना पड़ेगा, क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा एरिया कवर करना है, जो अपने आप में यूएसए के लिए एक चैलेंज होगा। लेकिन यूएसए ने अपने एयर और सी ड्रोन्स की स्ट्रेंथ को इतना ज़्यादा बढ़ा लिया है और नए जो टैंकर ड्रोन्स आए हैं उसके पास, उन सबकी वजह से यूएसए वेपन्स की जो रीच है वो बहुत ज़्यादा एक्सपैंड होकर डेडली हो चुकी है। अगर हम सीधे शब्दों में बात करें तो यूएसए का ग्लोबल रीच और पावरफुल इतना ज़्यादा है कि वो आज उसकी जो प्रेजेंस है वो ग्लोब के हर एक कोने पे है।
अब ये पूरा मामला बेसिकली एक टेक्नोलॉजी के कैट एंड माउस गेम जैसा हो जाएगा, जहां दोनों साइड अपनी रीच और एक्यूरेसी को एक्सटेंड करने में लगी होंगी और जो भी एक दूसरे को पहले ट्रैक कर लेगा that person is definitely going to have the first movers advantage. अब मान लो चाइना किसी हद तक डेटा को ट्रैक करके जो मूविंग टारगेट है उसको टारगेट करने में सक्षम हो भी जाता है या ट्रैक करने में भी सक्षम हो जाता है, इसके बाद भी चाइना की एक और मजबूरी है, एक चाइना की और वीकनेस है, और वो है चाइना की ओवरसीज ट्रेड पर उसकी डिपेंडेंसी। अब अगर चाइना की जो जगलर वेन है ट्रेड वाली, यूएसए ने आके उसके ऊपर पांव रख दिया, मलक्कन स्ट्रेट को उसने what we can call it उसने ब्लॉक कर दिया, तब आप क्या करोगे? देखो चाइना अपने मेजॉरिटी ऑयल और नेचुरल गैस गैस के जो इंपोर्ट्स हैं उसके लिए ओवरसीज ट्रेड पे डिपेंडेंट है। अब हाँ, definitely that is an accepted fact कि रशिया के साथ चाइना के दो लैंड बेस्ड पाइपलाइंस हैं, पर इनमें से एक जो सखलेन से आती है वो आसानी से क्रूज मिसाइल स्ट्राइक का टारगेट बन सकती है, स्पेशली अगर सबमरीन से स्ट्राइक हो तो वो और भी प्रिसीजन बढ़ जाएगी। अब इसका मतलब ये है कि अगर ओवरसीज ट्रेड डिसरप्ट होती है तो चाइना के पास सिर्फ एक ही रिलायबल इनफ्लो बचेगा, और ये दोनों उसे ऑयल और नेचुरल गैस उस वक्त पे लाके देगा, क्योंकि यही वाला सकलेन को छोड़ के फिर यही पाइप बचती है जो फार वेस्ट पे है, जो यूएसए की रीच से काफी दूर होगी, क्योंकि चाइना ज्योग्राफिकली बहुत वास्ट है। लेकिन ये इनफ्लो चाइना के करंट फॉसिल फ्यूल की जो सप्लाई है उसके सामने बहुत छोटा प्रूव होगा, पूरी तरह से फुलफिल नहीं करके दे पाएगा, और कुछ ही हफ्तों में चाइना का जो ऑयल रिजर्व है इसकी वजह से वो खत्म हो जाएगा। अब मिलिट्री कुछ महीनों तक अपने स्ट्रैटेजिक रिजर्व्स के दम पर जरूर फाइट कर पाएगी, लेकिन सिविलियन सेक्टर की जो एनर्जी है वो स्टार्व हो जाएगी। अब इसका रिजल्ट ये होगा कि चाइना की जो इंटरनल डोमेस्टिक इकोनॉमी है वो काफी हद तक कोलैप्स करने लगेगी। अब साथ ही चाइना का 60% से ज्यादा जो ट्रेड है वो ओशन के थ्रू होता है, और आप सबको पता है कि चाइना माल एक्सपोर्ट भी बहुत करता है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में उसका बहुत दबदबा चलता है, तो ये एक्सपोर्ट भी कहां से करेगा? और वॉर की सिचुएशन में ये जो सारे का सारा ट्रेड है ये सारे का सारा ट्रेड रुक जाएगा और इसका सारा क्रेडिट जाएगा यूएसए की नेवी को। अब मान लो अगर चाइना अपने बैलिस्टिक मिसाइल्स के फोर्स से यूएसए नेवी को दूर रखने में सक्सेसफुल हो भी जाए, तब भी ये बैलिस्टिक मिसाइल्स यूनाइटेड स्टेट्स के मैसिव सबमरीन फ्लीट के अटैक को नहीं रोक पाएंगे। अब यूएसए के सरफेस टास्क फोर्सेस जो हैं वो आसानी से उस टाइम में चाइना के जो मैरीटाइम ट्रेड रूट्स हैं उनको चोक कर पाएंगे, और वो चोक भी उनको मल्टीपल स्ट्रैटेजिक पॉइंट्स पे करेंगे, जैसे कि मलक्का स्ट्रेट, जैसे कि गल्फ ऑफ ओमान, जैसे कि पनामा कैनाल। अब चाइना ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए अपने आउटसाइड पोर्ट्स और एयरफील्ड्स को सिक्योर करने की कोशिश करेगा ताकि वो स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट वाटरवेज के पास अपनी फोर्सेस का बेस बना सके। लेकिन तब तक चाइना सिर्फ एक स्मॉल बेस ही सिक्योर कर पाएगा, और वो है उसका जिबूती।
लेकिन वहां भी कुछ ही मील दूर अमेरिका का वहां पे भी एक बेस है। और जब बात आती है जियोपॉलिटिकल सपोर्ट की तो दुनिया काफी हद तक यूएस की आइडियोलॉजिकल साइड पर होगी। यूएसए के पास बहुत सारे पार्टनर्स और अलाइज हैं जो इस नैरेटिव का यूज करके चाइना को नए मिलिट्री बेसेस बनाने से रोकेंगे। अब इसका मतलब यह है कि इवन अगर चाइना टेक्नोलॉजिकली और मिलिटरीली स्ट्रॉन्ग बन भी जाएगा, उसकी ट्रेड डिपेंडेंसी और उसकी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स उसके लिए एक वीक पॉइंट यूएसए के कंपैरेटिवली हमेशा बनी रहेंगी। हालांकि चाइनीज नेवी आज दुनिया की लार्जेस्ट नेवी है, लेकिन इनमें से ज्यादातर शिप्स छोटी वेसल्स हैं जो मेनली मिसाइल बोट्स या नेबरिंग नेशंस के फिशिंग और ऑयल एक्सप्लोरेशन शिप्स को हरास करने के लिए डिजाइन करी गई हैं। ये शिप्स यूएस के कैरियर स्ट्राइक ग्रुप्स को किसी भी हालत में फेस करने के लिए नहीं बनाई गई। अब सब प्लानिंग के बावजूद चाइना के पास अभी भी कोई वायबल सोल्यूशन नहीं है, ना तो अभी के टाइम के लिए और ना ही इसके पास लॉन्ग टर्म के लिए है। हाँ, चाइना स्टेडिली अपनी ब्लू वाटर नेवी को बिल्ड कर रहा है जो फार फ्रॉम होम ऑपरेशंस को हैंडल कर सके, लेकिन इस गोल को अचीव करने में चाइना को अभी काफी वक्त लग जाएगा। यूएसए इस रेस में अभी भी फर्मली लीड कर रहा है। और जब सबकी नजरें रशिया पर हैं जो ईस्टर्न यूरोप में अपनी मार्च कर रहा है यूक्रेन के ऊपर, चाइना के लिए जियोपॉलिटिक्स का ये चैलेंज और भी डॉन्टिंग हो जाता है, क्योंकि अब उसकी सपोर्ट में प्रेजेंटली रशिया उतना इफेक्टिवली नहीं आ पाएगा, क्योंकि रशिया को प्रेजेंटली दो फ्रंट्स के ऊपर इन्वॉल्व होना पड़ेगा। अब इस कंटेक्स्ट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो ताइवान के बाद चाइना के लिए बचेगी वो है साउथ चाइना डिस्प्यूट को जल्दी से जल्दी रिजॉल्व करना। तो चलो अब देखते हैं कि भाई ये क्या है साउथ चाइना सी डिस्प्यूट, जो आज की डेट में चाइना की जो ट्रेड वाली जगुलर वेन है वो बना हुआ है, जिसके ऊपर यूएसए कदम रखना चाहता है। अब साउथ चाइना सी में चाइना का जो रोल है और जो बाकी कंट्रीज के साथ उसके कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उसको समझने की थोड़ी कोशिश करते हैं और देखते हैं कि ये इशू सिर्फ टेरिटरी का नहीं है बल्कि रिसोर्सेज और पावर के कंट्रोल का भी है। पहले तो ये सवाल उठता है कि भाई चाइना को साउथ चाइना सी की इतनी जरूरत क्यों है। अगर देखा जाए तो चाइना ने एक क्लियर गेम प्लान बना रखा है। चाइना पहले करता क्या है इस एरिया में, बहुत मस्त स्ट्रैटेजी है उसकी। चाइना पहले अपने लिए एक नेचुरल बीच हेड ढूंढता है। अगर बीच हेड मिल जाए नेचुरल तो भाई वेल एंड गुड है उसके लिए, लेकिन जब वो नेचुरल बीच हेड उसे नहीं मिलता तो वो अपने तरीके से अपने खुद के बेस बनाने लग जाता है। अब साउथ चाइना सी में छोटे आइलैंड्स को टेक ओवर करने के अलावा चाइना ने अब वहां पे आर्टिफिशियल आइलैंड्स भी बनाने शुरू कर दिए हैं। और शायद आज के पहले जब आपने साउथ चाइना सी का नाम सुना होगा और आज नाम सुन रहे होगे, आपके पर्सपेक्टिव में एक बदलाव आया होगा कि क्यों चाहिए चाइना को साउथ चाइना सी। अब ये आइलैंड्स चाइना की जो मिलिट्री स्टेजिंग ग्राउंड्स हैं उसके लिए वो तैयार कर रहा है, जहां से वो अपने रीजनल डोमिनेंस को अनचैलेंज रख सकता है।
अब ये आर्टिफिशियल आइलैंड्स जो रीफ्स या रॉक्स पर बनाए जाते हैं, उन्हें पहले ड्रेजिंग प्रोसेस से सॉलिड ग्राउंड दिया जाता है, फिर उस सॉलिड ग्राउंड के ऊपर हार्डर मटेरियल डाल के वो छोटे छोटे मिलिट्री बेसेस बना लिए जाते हैं और इस तरह से चाइना उन अनडिस्प्यूटेड एरियाज को अपनी टेरिटरीज में कन्वर्ट करता है और बाकी कंट्रीज को एक क्लियर मैसेज भेजता है कि भाई ये वाटर्स चाइना के कंट्रोल में है और किसी दूसरी कंट्री को इंटरफियर करना यहां पे महंगा पड़ेगा। अब कुछ लोग कहेंगे कि भाई ये चाइना का बस मैक्सिमलिज्म है, वो अपने सराउंडिंग वाटर्स पर कंट्रोल जमाना चाहता है। लेकिन अगर हम डीपर जाएं तो साउथ चाइना सी में इकोनॉमिक और स्ट्रैटेजिक इंटरेस्ट भी हैं जो इस सिचुएशन को और कॉम्प्लेक्स बना देते हैं। अब एस्टिमेट्स के हिसाब से, रिपोर्ट्स के हिसाब से, न्यूज़ न्यूज़पेपर्स के हिसाब से आज की डेट में साउथ चाइना सी में 11 बिलियन बैरल्स का क्रूड ऑयल है और 200 ट्रिलियन क्यूबिक फीट की नेचुरल गैस रिजर्व है। अगर चाइना इस सी पर अपना कंप्लीट कंट्रोल जमाने में सक्सेसफुल हो जाता है तो भाई उसके जितने एनर्जी रिसोर्सेज हैं काफी लंबे समय तक वो इसका मसला डेफिनेटली हल कर लेगा अपने बिल्कुल नेबरहुड में से ही, जो कि उनकी बूमिंग पॉपुलेशन और एनर्जी डिमांड्स को बहुत लंबे समय तक सेटिस्फाई करके रखेगा। अब एक और एंगल है कि भाई साउथ चाइना सी के जो फिशिंग जोन्स हैं ये भी काफी वैल्यूएबल हैं। जैसे कि हमने बात करी थी आज की डेट में चाइना लगभग अपना 35% खाना इंपोर्ट कर रहा है और दुनिया की 10% फिशरीज साउथ चाइना सी में है। अब चाइना जिसका food demand day by day और बढ़ता जा रहा है, वो यहां के फिश रिसोर्सेज के इंपोर्ट पर रिलाई किए बिना अपनी फूड सिक्योरिटी को सिक्योर कर सकता है। और आखिरी में इसका फायदा उसको यह भी होगा कि ये कंट्रोल इनडायरेक्टली उसके नेबरिंग पुअर कंट्रीज को उसके साथ अलाइन होने पे डेफिनेटली मजबूर करेगा, जो आज की डेट में यूएसए के अलाइज है। क्योंकि भाई फूड और रिसोर्सेज पे कंट्रोल किसी को भी इन्फ्लुएंस करने में एक बड़ा जियोपॉलिटिकल टूल है। लेकिन ये सिर्फ चाइना और रिसोर्सेज की बात नहीं है, साउथ चाइना सी पर और भी कंट्रीज का क्लेम है, जैसे कि Philippines, Vietnam, Brunei, Taiwan, Malaysia, ये सब आज की डेट में साउथ चाइना सी पे अपना कंट्रोल मानते हैं और इनको सपोर्ट करता है यूएस। इनका कहना है कि उनके क्लेम्स हिस्टोरिकल फैक्ट्स और ज्योग्राफी पे बेस्ड है। और प्रॉब्लम तब और कॉम्प्लेक्स हो जाती है जब US नेवी भी साउथ ईस्ट एशियन अलाइज के साथ मिलकर साउथ चाइना सी में अपनी प्रेजेंस दिखाती है और वहां पे एक्सरसाइजेस करती है। अब इस चीज को चाइना एक प्रोवोकेशन की तरह देखता है, क्योंकि उसका कहना है कि भाई इस एरिया में United States of America interfere करके चाइना के स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के साथ खेल रहा है। अब साउथ चाइना सी सिर्फ एक टेरिटरी नहीं है, ये एक मेजर कमर्शियल पैसेज भी है जो एशिया को यूरोप और अफ्रीका से कनेक्ट करता है। आज की डेट में वर्ल्ड का वन थर्ड से ज़्यादा शिपिंग ट्रेड, जो कि अगर मैं आपको फिगर्स में बताऊं तो 3.37 ट्रिलियन डॉलर्स के आसपास है, वो सारे का सारा यहीं से गुजरता है। अगर यहां पर चाइना का कंप्लीट कंट्रोल आ जाता है तो भाई उनका ग्लोबल ट्रेड और इन्फ्लुएंस पे जो कंट्रोल आएगा वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होके आएगा।
अब इसी के चलते हुए ये मामला कई बार इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल्स में भी गया। जैसे 2016 में हेग के इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल ने रूल किया था कि भाई चाइना का साउथ चाइना सी पर हिस्टोरिकल राइट्स नहीं है, पर चाइना ने इस रूलिंग को ओपनली रिजेक्ट कर दिया और बोला कि भाई हेग कोर्ट तुम्हें तो कुछ पता ही नहीं है, और बोला कि भाई मैं यहां पे अपना क्लेम कंटिन्यू रखूंगा। अब साउथ एशियन नेशंस ने सोचा कि भाई शायद हम हेग के पास मामला नहीं सुलझा पाए तो बायलेटरल टॉक्स के जरिए चाइना के साथ इन डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करके देख लेते हैं। अब इसी के बीच उन्होंने आसियान के जरिए भी चाइना के साथ मिलकर एक ऑफिशियल कोड ऑफ कंडक्ट बनाने की कोशिश करी ताकि साउथ चाइना सी में क्लैशेस और कॉन्फ्रंटेशन से बचा जा सके। लेकिन इन सब में मुझे लगता है कि शायद ये जो प्रॉब्लम है वो एक टेरिटरी का प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि ये रिसोर्सेज और जियोपॉलिटिकल पावर की प्रोजेक्शन है। ये एरिया ना सिर्फ इकोनॉमिक और स्ट्रैटेजिक रिसोर्सेज प्रोवाइड करता है, बल्कि इसके कंट्रोल से चाइना अपने इन्फ्लुएंस और पावर को ग्लोबल लेवल तक बढ़ा सकता है। लेकिन इसके कॉन्फ्लिक्ट्स और बाकी कंट्रीज के इंटरेस्ट को देखते हुए ये टेंशन शायद इतनी आसानी से खत्म होने वाला नहीं है, क्योंकि जो भी लोग साउथ चाइना सी में चाइना के खिलाफ लड़ रहे हैं किसी ना किसी तरीके से they are being backed by United States of America and USA South China Sea, जो कि चाइना की ट्रेड की जगलर वेन है, उसके ऊपर से डेफिनेटली कभी भी अपना फुटहोल्ड छोड़ने के लिए रेडी नहीं होगा। अब इस कंटेक्स्ट में क्वेश्चन आगे ये उठता है हमारे सामने कि भाई क्या चाइना फिर अपने आप को कल सुपर पावर के रूप में देखता है? क्या वो सुपर पावर बन पाएगा? लेकिन इससे भी बड़ा सवाल ये है कि भाई दुनिया के लिए सुपर पावर बनने के चक्कर में क्या सबसे बड़ा थ्रेट चाइना के रूप में ईस्ट में ही छुपा हुआ है? क्या चाइना सच में दुनिया को टेक ओवर करने का प्लान बना रहा है? अब आज के टाइम में चाइना एक मैसिव वर्ल्ड पावर के रूप में उभर कर आया है, यह बात तो सबको एक्सेप्ट करनी होगी। अगर आप मॉडर्न स्टैंडर्ड्स देखें तो शायद यूएसए के बाद चाइना को दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सुपर पावर कहा जाता है। ये देश जिसमें दुनिया की सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है, यूएसए के कंपैरिजन में लगभग चार गुना ज्यादा लोग चाइना में रहते हैं। अब चाइना के पास दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है और टेरिटोरियल साइज के मामले में भी ये रशिया और कनाडा के बाद तीसरे नंबर पे आता है। और इसी के साथ चाइना दुनिया के कुछ चुनिंदा न्यूक्लियर पावर्स के ग्रुप में भी शामिल है। और इन सब चीज़ों के चलते हुए चाइना की जो एम्बिशंस हैं वो शायद इस कॉन्टिनेंट से भी बहुत आगे तक जा चुकी हैं। ये कहानी सिर्फ एशिया तक सीमित नहीं है। जब हम चाइना के मिलिट्री एक्सपेंशन, उसकी इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस और उसके पॉलिटिकल रीच को देखते हैं तो भाई ऐसा लगता है कि चाइना की नज़रें पूरी दुनिया पे हैं। लेकिन यहां पे सोचने की बात यह है कि क्या चाइना सच में दुनिया को अपने कब्जे में लेना चाहता है, या फिर वो अपने सर्वाइवल और ग्रोथ के लिए अपनी पोजीशन को बस सिक्योर कर रहा है और दुनिया को डरावा दे रहा है। अब ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब वक्त के साथ ही मिलेगा, लेकिन अभी के लिए अगर हम बात करें तो दुनिया को चाइना के उठाए हर कदम को बहुत गौर से देखना होगा। अगर हम चाइना के वर्ल्ड प्लान्स को समझना चाहें तो सबसे पहले हम उसके आसपास में एक जगह है हांगकांग, उसकी केस स्टडी से इसको अच्छे से समझ सकते हैं।
अगर हम हांगकांग इशू की बात करें तो हांगकांग की स्टोरी एक ऐसे कॉन्फ्लिक्ट की स्टोरी है जिसमें हिस्ट्री, ऑटोनॉमी, पावर डायनामिक्स सब कुछ मिक्स हो रहा है और इसी से हम चाइना के मंसूबों को अच्छे से समझ पाएंगे। तो देखो, सब शुरू होता है 1842 में, जब पहले ओपियम वॉर के बाद ब्रिटिश एम्पायर ने हांगकांग आइलैंड का एक हिस्सा अपनी कॉलोनी बना लिया था। अब उसके बाद में चाइना ने न्यू टेरिटरीज ब्रिटिशर्स को निन्यानवे साल की लीज पर दे दिया और इसी टाइम हांगकांग एक बिजी कमर्शियल पोर्ट और मैन्युफैक्चरिंग हब भी बन गया। अब जैसे ही 1997 में लीज खत्म होने का टाइम आया, ब्रिटेन और चाइना ने हांगकांग के फ्यूचर पर बात की और एक यूनिक सॉल्यूशन सोचा। वही सॉल्यूशन जो हम चाइना में डिस्कस, ताइवान में डिस्कस करके आए हैं, और ये सॉल्यूशन का नाम था वन कंट्री टू सिस्टम्स। अब इस सॉल्यूशन के तहत हांगकांग को चाइना के साथ मर्ज तो किया गया, लेकिन अपनी ऑटोनॉमी और लीगल सिस्टम मेंटेन करने का प्रॉमिस करा गया। इसका मतलब यह है कि भाई हांगकांग को 50 साल तक अपने बॉर्डर्स, लीगल सिस्टम और बेसिक राइट्स जैसे कि free speech, right to assembly, ये सब चीजें रखने का अधिकार मिलेगा। लेकिन दोनों के बीच में अग्रीमेंट होने के बाद ये अग्रीमेंट ज्यादा देर तक स्मूथली नहीं चल पाया और पिछले कुछ सालों में बीजिंग ने धीरे धीरे हांगकांग के ऊपर अपना ग्रिप टाइट करना शुरू कर दिया है और इसके लिए बीजिंग के पास एक बहुत तगड़ा हथियार है, वो है सेंसरशिप का। अब बीजिंग के सेंसरशिप के डर से आज की डेट के हांगकांग के आर्टिस्ट और राइटर्स ने अपने ऊपर सेल्फ सेंसरशिप का प्रेशर फील करना शुरू कर दिया है, जिससे जो उनकी डेमोक्रेसी है वो काफी हद तक लिमिटेड हो गई है, क्योंकि प्रेस हो गया, आर्टिस्ट हो गए, राइटर हो गए, the ones who express the views of the people in the democracy are also the fourth pillar of democracy. अब 2019 में तो सिचुएशन और भी सीरियस हो गई थी, जब हांगकांग में बहुत बड़े लेवल के ऊपर प्रोटेस्ट शुरू हो गए थे। अब एक एक्स्ट्राडिशन बिल प्रपोज किया गया था जो मेनलैंड चाइना में फ्यूजिटिव्स को भेजने की परमिशन देता था। अब इससे हांगकांग के लोगों के मन में यह डर फैल गया कि भाई चाइना इस बिल को मिसयूज करेगा पॉलिटिकल डिसिडेंट्स को कंट्रोल करने के लिए। अब हांगकांग में जैसे ही प्रोटेस्ट शुरू हुए, इस बार जो बीजिंग का रिस्पॉन्स था वो और भी ज्यादा अग्रेसिव होके आया। अब बीजिंग ने क्या करा कि उन्होंने पब्लिक गैदरिंग्स पर बैन्स लगाने शुरू कर दिए और जितने उसके पॉलिटिकल डिसिडेंट्स थे उनको जेल में डालना शुरू कर दिया। अब इसी के बीच चाइना के लिए हांगकांग सिर्फ एक फाइनेंशियल हब ही नहीं, लेकिन एक नेशनल सिक्योरिटी या नेशनल प्राइड का मुद्दा भी बन गया था, जो चाइना के इन्फ्लुएंस और पावर को वर्ल्ड के सामने डेमोन्स्ट्रेट कर रहा था। चाइना के अंदर भी काफी चेंजेस आ चुके हैं। 1949 में जब माओ जेडोंग के अंदर चाइना कम्युनिस्ट नेशन बना था, तब वो काफी स्ट्रिक्ट पॉलिसीज के साथ चलता था, जो कंट्रीज को बाद में फिर फेमाइंस और रिप्रेशन की तरफ ले गई थी। लेकिन फिर डेन जियाओपिंग और प्रेजेंट लीडर जी जिनपिंग के आने के बाद चाइना ने अपना मॉडल चेंज कर लिया।
और अब presently China government controlled capitalism के हाइब्रिड सिस्टम पर चलता है। अब इस इकोनॉमिक मॉडल ने चाइना की इकोनॉमी को ग्लोबल सुपर पावर बनाने में काफी हेल्प करी और आज चाइना दुनिया का लीडिंग इलेक्ट्रॉनिक्स, अप्लायंसेस और रेयर अर्थ मिनरल्स का प्रोड्यूसर है। लेकिन मॉडर्नाइजेशन के साथ साथ चाइना में चाइनीज गवर्नमेंट का कंट्रोल भी उतना ही ज्यादा स्ट्रांग होता रहा है और बढ़ता रहा है। अब चाइना में आजकल टेक्नोलॉजी और इंटरनेट का एक्सटेंसिव यूज और इंटेलिजेंस गैदर करने का एक नया ट्रेंड चला है, जहां पे स्टेट गवर्नमेंट खुद वहां पे इन्वॉल्व है। चाइनीज वेबसाइट्स और ऐप्स जैसे कि टिकटॉक एक्सटेंसिवली वर्ल्ड ओवर जहां जहां भी ऑपरेट कर रही हैं वहां से डेटा कलेक्ट करती हैं और ये डेटा फिर चाइनीज गवर्नमेंट के पास चला जाता है और इस डेटा का इस्तेमाल वो अपनी सर्वेलेंस और कंट्रोल सिस्टम को और टाइट करने के लिए यूज करता है। अब हांगकांग को जो ऑटोनॉमी दी गई थी वो भी अब लार्जली अंडरमाइन हो चुकी है। इलेक्शंस अब भी होते हैं पर चाइना उन कैंडिडेट्स को डिस्क्वालीफाई या अरेस्ट कर देता है जो उसकी पॉलिसीज के खिलाफ खड़ा होता है। अब जब कोविड के दौरान शटडाउन्स आए तो चाइना ने इस अपॉर्चुनिटी का यूज करके प्रोटेस्ट और पब्लिक गैदरिंग्स को इफेक्टिवली बैन कर दिया कि भाई कोविड का टाइम चल रहा है, तुम लोग इकट्ठे नहीं हो सकते और तुम प्रोटेस्ट भी नहीं करोगे। और सिर्फ हांगकांग ही नहीं, चाइना ने इंटरनली भी अपने अंदर एक सोशल क्रेडिट सिस्टम बनाया है। आप सब लोग जान के हैरान हो जाओगे। अब इस सोशल क्रेडिट सिस्टम के तहत जो सिटीजन्स के बिहेवियर और गवर्नमेंट लॉयल्टी के बेसिस पर अपने सिटीजन्स को एक स्कोर असाइन करता है, इस स्कोर के बेसिस के ऊपर देखा यह जाता है कि भाई अगर आपका स्कोर हाई है तो आपको कुछ स्पेशल प्रिविलेजेस मिलेंगी, लेकिन अगर आपका स्कोर कम है तो आपकी जिंदगी बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्टेड कर दी जाएगी। यह सिस्टम चाइना के लोगों पर एक इनडायरेक्ट कंट्रोल रखने का ही एक तरीका है, जिससे चाइनीज गवर्नमेंट उनकी डेली लाइफ को मॉनिटर करती है, यानी कि कुल मिलाकर एक सर्वेलेंस स्टेट जैसा माहौल क्रिएट कर देती है। अब अगर आप चाइना के अंदर हैं तो भाई आपके ऊपर एक स्ट्रिक्ट सर्वेलेंस और कंट्रोल का लेयर डेफिनेटली चढ़ा रहेगा, लेकिन अगर आप चाइना से बाहर हैं तो आपकी सिचुएशन इस बात पर डिपेंड करेगी कि भाई आप कहाँ हैं और चाइना का इन्फ्लुएंस आपसे कितनी दूरी पे है। अब हांगकांग में ये इन्फ्लुएंस और भी ज्यादा विजिबल है because of its proximity with China, और चाइना के लिए हांगकांग एक ऐसा सिंबल है जो उनके एक्सपेंडिंग पावर और एम्बिशंस को रिफ्लेक्ट करता है। अब हांगकांग के केस स्टडी को समझने के बाद हम जरा रीजनल डायनेमिक्स पे भी नजर डाल लेते हैं, जिससे कि हम इस सवाल का जवाब ढूंढ पाएंगे कि हांगकांग जैसे क्या चाइना अपने आसपास के इंटायर रीजन के लिए भी कुछ ऐसी ही प्लानिंग्स कर रहा है। तो चलिए एक नए चैप्टर की शुरुआत करते हैं, the regional dynamics of China. देखिए, रीजन में सबसे बड़ा मिलिट्री पावर होने की वजह से काफ़ी कंट्रीज चाइना को डायरेक्टली चैलेंज करने से पहले ही पीछे हट जाती हैं, लेकिन अब तक चाइना ने भी ओपन मिलिट्री एक्शन लेने की बजाय सॉफ्ट पावर के जरिए इन सबको जीतने की कोशिश की है।
अब चाइना का रीजन में सबसे टेंस जो रिलेशन है वो वियतनाम के साथ है, जिसके साथ चाइना पहले कई वॉर्स लड़ चुका है। आजकल वियतनाम के कोस्ट लाइन पर चाइना का जो इंक्रीजिंग इंक्रोचमेंट है और वियतनामीज शिप्स को हैरास करने का जो ट्रेंड है वो भी इस दोनों कंट्रीज़ के बीच जो टेंशन है उनको और बढ़ा रहा है। अब 2014 में चाइना ने वियतनाम के ओशन टेरिटरी के डीप एरिया में एक ऑयल रिग बनाने का काम भी शुरू करा था, जिसकी वजह से भी इन दोनों के जो रिलेशन थे वो और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो गए थे। अब इस एरिया में और इस रीजन में दो और मेजर पावर्स भी हैं, that is North Korea and India. और यहाँ पे इन दोनों को मेजर कहने का मेरा कंटेक्स्ट है कि भाई ये दोनों के दोनों न्यूक्लियर पावर्स हैं। अब इनमें से एक जो न्यूक्लियर पावर है वो है नॉर्थ कोरिया। तो भाई नॉर्थ कोरिया तो अक्सर चाइना के साथ अलाइंड रहता है। अब बचा इंडिया। अब इंडिया के साथ जो चाइना है वो डुअल फ्रंट स्ट्रैटेजी के तहत गेम खेलता है। एक तो अरुणाचल प्रदेश, अक्साई चिन, गलवान जैसे एरियाज में खुद ही उसके साथ टसल करता रहता है, और दूसरा इंडिया के वेस्टर्न बॉर्डर की तरफ से अपने पाकिस्तानी पॉन्स के जरिए इंडिया के साथ कभी-कभी कॉन्फ्लिक्ट करता है, उसका ध्यान और रिसोर्सेज डाइवर्ट करने की कोशिश करता है, और ऐसे इंडिया और चाइना का जो जियोपॉलिटिकल सिनेरियो है वो चलता रहता है। लेकिन इस रीजनल डायनामिक्स में भारत एक डेफिनेटली मेजर प्लेयर है जिसको हमें थोड़ा डिटेल में देखना पड़ेगा और हमें पूरी की पूरी जो ये इंडो चाइना गेम है उसको समझना पड़ेगा। अब दोस्तों पिछला हफ्ता इंडियन जियोपॉलिटिक्स के लिए काफी बिजी रहा है। सब शुरू हुआ Indian foreign minister doctor S Jaishankar के इस्लामाबाद विजिट से, जो 10 सालों में पहली बार इतने सीनियर इंडियन ऑफिशियल का पाकिस्तान विजिट था। और ये विजिट एससीओ की मल्टीलेटरल कॉन्फ्रेंस के लिए था, जिसका जियोपॉलिटिकल इंपैक्ट काफी बड़ा हुआ। इसके बाद फिर एक खबर आई कि भाई इंडिया और चाइना के बीच लद्दाख में एलएसी पर एक डिसएंगेजमेंट पैक्ट साइन हो गया है। अब लगभग 5 सालों से गलवान के वक्त से इनफैक्ट जो मिलिट्री टेंशंस दोनों देशों के बीच में चल रही थी उसमें कुछ एक्सटेंट तक हमें एक एंड दिखाई दिया। अब ये पैक्ट तब और भी फॉर्मल हो गया जब Indian prime minister Narendra Modi और Chinese president Xi Jinping Kazan में, जो रशिया में एक शहर है, वहां पे जब ब्रिक्स का समिट हो रहा था तो उसके साइडलाइंस के ऊपर इन दोनों ने 2020 के बाद एक बाइलेटरल मीटिंग करी। अब यहां सोचने वाली बात यह कि भाई दो बड़ी पावर्स जो अक्सर एक दूसरे से टकराव में रहती हैं, अब एक तीसरे देश की जमीन पर मिलके काम करने के लिए रेडी हो गई हैं। एंड ऑनेस्टली शी जिनपिंग का ये कदम, एक बॉर्डर डीएस्केलेट करने वाला और बाइलेटरल मीटिंग वाला, ये दो कदम उनके दो सारी कंट्री के लिए, सारी दुनिया के लिए इनफैक्ट एक शॉकिंग कदम थे।
लेकिन अगर देखा जाए तो चाइना के बढ़ते इकोनॉमिक क्राइसिस ने शायद शी जिनपिंग को कुछ हद तक इन अनएक्सपेक्टेड कंसेशंस को देने पर मजबूर करा हो। अगर हम चाइनीज इकोनॉमी की बात करें तो चाइनीज इकोनॉमी अपने सबसे स्लो ग्रोथ पे है। अगर हम नंबर्स में देखें तो ये 4.6% है, जो पिछले 18 महीनों में सबसे कम है। प्रॉपर्टी सेक्टर जो कभी चाइनीज इकोनॉमी का लगभग 30% हिस्सा हुआ करता था, वो लगातार 3 साल से स्लंप में है और यूथ एम्प्लॉयमेंट भी 18.8% तक पहुंच गई है। ये डाउनटर्न चाइना की इकोनॉमी के स्ट्रक्चरल इश्यूज को रिफ्लेक्ट करते हैं, जिससे इकोनॉमिक स्टेगनेशन और सोशल टेंशन काफी हद तक बढ़ रहे हैं। और शायद यही टेंशन की वजह से चाइनीज लोगों का एक मत यह भी है कि भाई अगर उन्हें सीसीपी की जगह ताइवान जैसा लिबरल कंट्रोल मिलता तो शायद आज वो आज कंडीशन में नहीं होते। अब इस कंटेक्स्ट में आप फिर से इस बात को उससे रिलेट कर लो कि भाई ताइवान को कैप्चर करना चाइना के लिए और भी ज़रूरी हो जाता है। अब साथ ही ये टेंशन अब शी जिनपिंग और चाइनीज गवर्नमेंट की लेजिटिमेसी पर भी क्वेश्चन रेज कर रही है, जो अब तक एक स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिक परफॉर्मेंस पर टिकी हुई थी। अब आईएमएफ के हिसाब से चाइनीज लोकल गवर्नमेंट्स पर 60 ट्रिलियन युआन का डेट है और प्रॉपर्टी मार्केट चाइना की एकदम से कोलैप्स हो गई है और कोलैप्स होने की वजह से जो वहां का क्लैश, जो कैश फ्लो है वो एकदम से ड्राई अप हो गया है। अब शी जिनपिंग ने रिसेंटली एक बड़ा मॉनेटरी स्टिमुलस भी अनाउंस किया था, जिसके तहत उन्होंने अपने देश में इंटरेस्ट रेट्स को कट किया और स्टॉक मार्केट्स और बैंक्स के लिए बेल आउट पैकेजेस भी अनाउंस करे। पर इसमें चाइना को और डेट ऐड करना पड़ा, जो अपने साथ एक एडेड रिस्क लेके आता है, क्योंकि भाई अगर आप बेल आउट कर रहे हो तो कहीं ना कहीं से पैसा लेके आओगे और चाइना के पास पैसा है नहीं, पैसा लिया डेट में और डेट ने एक एडेड रिस्क ऐड कर दिया। क्योंकि अब अगर ये प्लान फेल आउट हुआ तो चाइना एक जापान जैसे डिफ्लेशनरी स्पाइरल में फंस जाएगा। अब इस बैकड्रॉप में शी जिनपिंग का इंडिया के साथ बॉर्डर इशू पर सॉफ्टन होना इवन एक कॉमन मैन को भी काफी हद तक समझ आता है। अब उन्होंने ये डिसएंगेजमेंट पैक्ट अपने डोमेस्टिक इकोनॉमिक इश्यूज को थोड़ा टाइम देने के लिए किया, ताकि जो मिलिट्री टेंशन्स हैं उससे चाइना की इकोनॉमी का जो रिसोर्स है वो ड्रेन ना हो, और US इलेक्शंस के चलते हुए अगर उन्हें ईस्ट में एक फ्रंट खोलना भी पड़े तो वो अपने मिलिट्री रिसोर्सेज को एफिशिएंटली यूज कर पाए। और इसी के चलते हुए कजान में उनका प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ हैंडशेक एक प्रैग्मेटिज्म का सिंबल माना जा रहा है, जो दिखाता है कि भाई वो अपनी प्रायोरिटी एरियाज में एक डेफिनेट शिफ्ट ला रहे हैं। लेकिन ये सब वेस्ट के लिए एक थ्रेट की तरह है। अगर इंडिया और चाइना कभी भी करीब आते हैं तो वेस्ट का एशिया पर इन्फ्लुएंस और कम हो सकता है और वेस्ट को ये मंजूर नहीं है। पर कजान का ये बायलैटरल मीटिंग हमें दिखाता है कि अब वेस्ट कुछ नहीं कर सकता जो चाइना और इंडिया को उनके इंडिपेंडेंट रास्ते पर जाने से रोक सके, क्योंकि वो वेस्ट या मेनली यूएसए ही था जिसने फाइव आईज अलायंस के चलते कनाडा के साथ दिया और निज्जर मर्डर केस में इंडिया के विकास यादव, इंटेलिजेंस एजेंसीज और डिप्लोमेट्स के खिलाफ एक पब्लिक अनाउंसमेंट करके एलिगेशंस लगाए।
जिसके चलते इंडिया और कनाडा के बीच एक डिप्लोमेटिक एक्सपल्शंस का सिनेरियो क्रिएट हुआ। अब जो एस जयशंकर हैं वो भी एससीओ समिट अटेंड करने पाकिस्तान में गए और मोदी का ब्रिक्स के साइडलाइंस पे पुतिन के साथ इनफॉर्मल डिनर और शी जिनपिंग के साथ बायलैटरल मीटिंग वेस्ट को इसी चीज का करारा जवाब है। लेकिन भारत को इस वक्त के ऊपर बहुत ही कॉशियस रहना होगा, क्योंकि शी जिनपिंग ने जब 11 साल पहले चाइना ड्रीम का वादा किया था तब उन्होंने अपने लोगों को दुनिया की सबसे बड़ी पावर बनाने का प्रॉमिस किया था। लेकिन अब आज जो ग्राउंड रियलिटी है वो कुछ और ही सिग्नल दे रही है। लोग रनस्यू यानी देश छोड़ने की इच्छा में इंटरेस्ट दिखाने लगे हैं और शी के लिए ये एक कॉस्टली लेसन है जो अब उन्हें डोमिनेंस की जगह डिटैंच की तरफ लेके जा रहा है, जिसके चलते इंडिया को अभी भी अलर्ट रहना होगा, क्योंकि किसी भी मोमेंट पे पीएलए का बिहेवियर फ्रेजाइल पीस को डिसरप्ट कर सकता है। जैसे कहते हैं ना कि there are many slips between the cup and the lip, तो इंडिया चाइना के कप एंड लिप्स के बीच दो मेजर स्लिप्स हैं, पहला अरुणाचल और दूसरा अक्साई चिन। चाइना और इंडिया के बीच के बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट्स में अरुणाचल प्रदेश और अक्साई चिन दो बहुत ही क्रिटिकल रीजन्स हैं जिनके ऊपर दोनों कंट्रीज अपना क्लेम रखते हैं। ये टेरिटरी सिर्फ ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज तक लिमिटेड नहीं है, इनमें स्ट्रैटेजिक और इकोनॉमिक फैक्टर्स भी डीपली इन्वॉल्व हैं जो इन डिस्प्यूट्स को और कॉम्प्लेक्स बना देते हैं। चलो इन रीजन्स को पहले डिटेल में देखते हैं। चलिए सबसे पहले हम अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं। अब चाइना का क्लेम है कि अरुणाचल प्रदेश जो इंडिया का नॉर्दर्न मोस्ट स्टेट है, असल में ये साउथ तिब्बत का पार्ट है, इसलिए वो उनका हिस्सा होना चाहिए। अब इस क्लेम के अगेंस्ट इंडिया अपनी सोवरेनिटी को प्रोजेक्ट करने पर फोकस करता है, लेकिन ताइवान भी साउथ तिब्बत पर अपना राइट जताता है। अब अरुणाचल प्रदेश का जो लोकेशन है वो भी इस कॉन्फ्लिक्ट को और ज्यादा इंटेंसिफाई कर देता है, क्योंकि ये स्टेट भूटान, म्यांमार, तिब्बत और इंडिया के असम और नागालैंड के बीच में लोकेटेड है। और इस पोजीशन के एग्जैक्टली आसपास में जहां पे भूटान वाला एरिया है वहां पे भी चाइना क्राइसिस क्रिएट करके बैठा है और वो एरिया इंडिया के चिकन नेक के बिल्कुल पास में है। दरअसल अगर हम इसका बैकग्राउंड देखें तो 1913 और 1914 में ग्रेट ब्रिटेन, चाइना और तिब्बत के रिप्रेजेंटेटिव्स ने शिमला कॉन्फ्रेंस रखी थी, जिसमें मैकमोहन लाइन एस्टैब्लिश की गई, जो ब्रिटिश इंडिया और आउटर तिब्बत के बीच एक बाउंड्री सेट करती है। अब तिब्बत और ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने तो इस लाइन को एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन चाइनीज रिप्रेजेंटेटिव्स ने इस बाउंड्री को कभी नहीं माना और तब से लेकर अब तक इस डिमार्केशन को चाइना इनवैलिड डिक्लेयर करता आया है। अब 1962 की सिनो इंडियन वॉर में चाइना ने अरुणाचल प्रदेश के बहुत बड़े हिस्सों पर कब्जा कर लिया था, लेकिन वॉर खत्म होने के बाद चाइना वापस लौट गया। अब रिसेंट ईयर्स में चाइना ने अरुणाचल प्रदेश पर अपना क्लेम ओपनली एजर्ट करना शुरू कर दिया है और इसमें भी खास तौर पर तवांग डिस्ट्रिक्ट में, जो स्ट्रैटेजिकली तिब्बत और भूटान के साथ बॉर्डर शेयर करता है।
अब चाइना ने तो नए मैप्स बना के पुराने मैप्स को रिप्लेस करना भी शुरू कर दिया है, जिसमें इन एरियाज के नए चाइनीज नेम्स हैं, ताकि अपना क्लेम वो और भी स्ट्रॉन्ग तरीके से प्रोजेक्ट कर पाए। लेकिन इसके साथ साथ हमें हिडन स्टोरी समझनी होगी। अरुणाचल प्रदेश में चाइना का इकोनॉमिक इंटरेस्ट है। दरअसल अरुणाचल प्रदेश के रिसोर्सेज भी इस डिस्प्यूट को और ज्यादा फ्यूल करते हैं। ये रीजन जो है वो गोल्ड और लिथियम जैसे रेयर मिनरल्स के डिपॉजिट्स के लिए जाना जाता है और चाइना इन नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करना चाहता है। अब इतना ही नहीं, इसका अगर मैं आपको एविडेंस दूं तो चाइना ने तिब्बत की लूनी काउंटी में एक मैसिव माइनिंग ऑपरेशन करा, जिसमें उन्हें ये पता चला या उन्होंने ये डिस्कवर करा कि इस वाले एरिया में गोल्ड और सिल्वर के जो डिपॉजिट्स हैं वो लगभग 60 बिलियन डॉलर के आसपास के हैं। और आज की डेट में ये लूनी काउंटी वाला एरिया एग्जैक्टली बाउंड्री शेयर करता है अरुणाचल प्रदेश के साथ। और इसी वजह से आज की डेट में चाइना सिर्फ स्ट्रेटेजिक कारणों की वजह से नहीं बल्कि इकोनॉमिक इंटरेस्ट की वजह से भी अरुणाचल के ऊपर अपना क्लेम जताता है। अब अगला एस्पेक्ट है अक्साई चिन का। अब अगर हम अक्साई चिन की बात करें तो ये एक ऐसी टेरिटरी है जो कश्मीर के पास है और जहां पर चाइना और इंडिया के इंटरेस्ट डायरेक्टली टकराते हैं। अक्साई चिन प्राइमरीली जिंजियांग के साउथ वेस्टर्न पार्ट में आता है और थोड़ा सा तिब्बत में भी इंक्लूड होता है, जबकि इंडिया का कहना है कि भाई ये लद्दाख रीजन का हिस्सा है। अब ये एरिया काफी रिमोट और हार्श क्लाइमेट के लिए जाना जाता है और वहां मेनली नोमैडिक ट्राइब्स रहती हैं। 1950s तक ये एरिया रिलेटिवली इग्नोर किया जाता था, लेकिन चाइना ने वहां तिब्बत और जिंजियांग को कनेक्ट करते हुए एक मिलिट्री रोड बना दिया है, जिससे इंडिया को बहुत ज्यादा गुस्सा आया। अब ये रोड 1962 के सिनो इंडियन कॉन्फ्लिक्ट का एक मेजर ट्रिगर भी बन गया था और वॉर के बाद चाइना ने लगभग 14,700 स्क्वायर माइल्स का एरिया अक्साई चिन में अपने कंट्रोल में कर लिया था। दोनों कंट्रीज ने 1993 और 1996 में कुछ अग्रीमेंट्स भी साइन करे, जिसमें लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, जिसे हम फेमसली एलएसी बोलते हैं, उसको रिस्पेक्ट करने का कमिटमेंट करा गया था। अब एलएसी वो लाइन है जो इंडियन कंट्रोल्ड और चाइनीज कंट्रोल्ड टेरिटरीज को सेपरेट करती है, लेकिन ये बाउंड्री भी क्लियर नहीं है और इसी की वजह से इन दोनों देशों के बीच फ्रीक्वेंटली हमें कुछ कुछ स्टैंड ऑफ्स और क्लैशेस देखने को मिलते हैं। लेकिन इसके पीछे का बैकग्राउंड रीजन भी कुछ और ही है। जैसे अरुणाचल में वहां की इकोनॉमिक जो कैपेबिलिटी है उस रीजन की, गोल्ड की या आप मान लीजिए अदर रिजर्व्स की, वैसे ही अक्साई चिन भी अपने आप में एक स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस रखता है। अब अक्साई चिन की जो लोकेशन है ना, वो चाइना के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रेटेजिक है। ये रीजन मेनली अगर हम इसकी हाइट की बात करें तो 17,700 फीट के आसपास की हाइट है इसकी, जो चाइना को एक हाई ग्राउंड एडवांटेज देता है। अगर कभी चाइना और उसके नेबर्स जैसे कि इंडिया या पाकिस्तान के बीच वॉर होता है तो अक्साई चिन का हाई ग्राउंड चाइना की मिलिट्री ऑपरेशंस को सपोर्ट कर सकता है और उन्हें एक इससे बड़ा टेक्टिकल एडवांटेज भी होगा।
अब ये कॉन्फ्लिक्ट्स सिर्फ बॉर्डर्स के नहीं है। अरुणाचल प्रदेश और अक्साई चिन का डिस्प्यूट सिर्फ बॉर्डर लाइंस तक लिमिटेड नहीं है। अब आज की डेट में अरुणाचल प्रदेश और अक्साई चिन का जो डिस्प्यूट है वो सिर्फ बॉर्डर लाइंस तक लिमिटेड नहीं है, ये स्ट्रैटेजिक, इकोनॉमिक और कल्चरल फैक्टर्स का कॉम्बिनेशन है। चाइना अपने नेशनलिस्टिक और इकोनॉमिक गोल्स को परस्यू करना चाहता है, जबकि इंडिया अपनी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और सोवरेनिटी को डिफेंड करना चाहता है। अब ये दोनों रीजन्स एशिया में एक पावर डायनामिक्स को डीपली इंपैक्ट कर रहे हैं। अरुणाचल के नेचुरल रिसोर्सेज, अक्साई चिन का हाई ग्राउंड एडवांटेज और दोनों रीजन्स का जियोपॉलिटिकल सिग्निफिकेंस इस पूरे सिनेरियो को और भी कॉम्प्लेक्स बना देता है। अब चाइना अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ाना चाहता है और इंडिया भी अपनी पोजीशन को एक असर्ट करना चाहता है कि भाई ये हमारी ज़मीन है, हम इससे पीछे नहीं हटेंगे। अब इन सब फैक्टर्स को देखते हुए ये कॉन्फ्लिक्ट फिलहाल रिजॉल्व होते हुए नहीं दिखते। अगर ये अग्रीमेंट हुआ भी है, that might have two implications कि चाइना या तो ईस्टर्न फ्रंट खोलना चाहता है या चाइना की इकोनॉमी क्रिपलिंग है। और इस सब में हमें जो ये केस स्टडीज हैं, इससे एक बात तो क्लियर हो जाती है कि भाई अपने रीजनल पावर स्टेटस को China sheer force of will के जरिए एस्टैब्लिश कर रहा है, लेकिन इसके एग्जैक्टली अपोजिट हमें उसकी जो स्ट्रैटेजी दूसरी जगह पे है वो कंप्लीट अलग तरीके से देखने को मिलती है। जैसे कि हम अगर अफ्रीका में देखें तो अफ्रीका में चाइना की स्ट्रैटेजी बिल्कुल अलग है। अफ्रीका जो कि हिस्टोरिकली कॉलोनियलिज्म, ऑक्यूपेशन और ब्रूटल स्लेव ट्रेड का शिकार रहा है, वहां कई नेशंस को ब्लडी वॉर्स के बाद ट्वेंटियथ सेंचुरी में इंडिपेंडेंस मिली। और इसी वजह से जहां कई अफ्रीकन कंट्रीज आज भी यूरोप और नॉर्थ अमेरिका के साथ अच्छे डिप्लोमेटिक रिलेशंस में हैं, लेकिन कुछ आज भी पुराने वुंड्स को अब तक हील कर रही हैं और उनके जो वुंड्स हैं वो अभी तक भी हील नहीं हुए हैं। और इसी वजह से चाइना को इस बात का पता है एंड हेंस चाइना को अफ्रीका में अपने एक्सपेंशन के लिए एक मैसिव अपॉर्चुनिटी इन देशों में नजर आती है। लेकिन यहां चाइना इन देशों को अपने साथ करने के लिए इनको इंटिमिडेट नहीं करता, बल्कि इन देशों को अपने साथ करने के लिए उनको पैसे देता है, वहां पे इन्वेस्टमेंट्स करता है और बाय करने की कोशिश करता है। तो चलिए अब जो एग्जैक्टली अपोजिट सिनेरियो इंडिया से द ग्रेट अफ्रीकन स्टोरी, उसको भी जान लेते हैं। अगर हम अफ्रीकन एस्पेक्ट की बात करें तो चाइना और अफ्रीका जो आज का इनका रिलेशनशिप है वो एक टिपिकल इकोनॉमिक पार्टनरशिप से काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स और लेयर्ड है। अब चाइना ने अपना फोकस साउथ चाइना सी और एशिया के दूसरे रीजन्स के बियॉन्ड एक्सपैंड करना शुरू कर दिया और ये आज की एक्सपेंशन इसकी अफ्रीका तक पहुंच गई है। आज हम बात करते हैं चाइना के लिए अफ्रीका में इन्वेस्टमेंट्स का क्या इंपॉर्टेंस है और ये पार्टनरशिप दोनों के लिए कैसे डिफरेंट डायमेंशंस में वर्क कर सकती है। अब सबसे पहले बात करते हैं कि भाई चाइना का अफ्रीका में स्ट्रैटेजिक इंटरेस्ट क्या है। अब देखा जाए तो अफ्रीका चाइना के लिए एक अट्रैक्टिव इन्वेस्टमेंट ग्राउंड बन गया है। अब आप पूछेंगे क्यों? क्योंकि अगले 30 सालों में अफ्रीका की पॉपुलेशन डबल होने का एस्टिमेट है।
जहां वर्ल्ड ओवर जो पॉपुलेशन है उसका मीडियन जो पॉपुलेशन का नंबर है वो डिक्लाइन हो रहा है, वहीं ये माना जा रहा है कि अगला जो पॉपुलेशन ग्रोथ आएगा that is definitely going to be in Africa, और ये ग्रोथ किसी भी और कॉन्टिनेंट के कंपैरिजन में हाईएस्ट होगा। यही नहीं, दुनिया के टॉप टेन फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमीज में से सात अफ्रीका में है और इसी वजह से अफ्रीका को फ्यूचर इन्वेस्टमेंट्स के लिए एक हॉटस्पॉट माना जा रहा है। अब चाइना का अप्रोच काफी स्मार्ट है। अब चाइना के इन्वेस्टमेंट्स जो अफ्रीका में है वो अफ्रीका के फ्यूचर को देखते हुए ही नहीं बट कि अपने जियोपॉलिटिकल एम्बिशंस को एक्सपैंड करने के लिए भी हैं। अब चाइना का यहाँ पे गेम प्लान क्या है? अब चाइना का गेम प्लान ये है कि यार चाइना यहाँ पे लो स्किल जॉब्स क्रिएट करता है और लो स्किल जॉब्स को क्रिएट करके वहाँ के लोकल लोगों को एम्प्लॉयमेंट देता है, उनकी एम्प्लॉयमेंट में कंट्रीब्यूट करता है। लेकिन जो भी हायर लेवल और डिसीजन मेकिंग पोजीशंस होती हैं वो सारी की सारी चाइनीज वर्कर्स के हाथ में रहती हैं। इससे चाइना दो लेवल्स के ऊपर अपने आप को बेनिफिट देता है। एक तो भाई उनके अंदर एक मास पॉपुलैरिटी आएगी कि भाई चाइनीज कंपनी हमारे लोगों को जॉब्स दे रही है, लेकिन साथ ही साथ अफ्रीका में जो लेबर रेट्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा इकोनॉमिकल हैं और चाइना मैन्युफैक्चर के सेक्टर में यहाँ पे ये एडवांटेज भी ले रहा है। अब अगर देखें हम चाइना के लिए तो फायदे की बात है, लेकिन क्या अफ्रीका के लिए भी ये पार्टनरशिप फायदेमंद है? अब अगर हम ये रिलेशनशिप अफ्रीका के लिए देखें तो अफ्रीका के नज़रिए से ये पॉजिटिव भी है और नेगेटिव भी है। अब पॉजिटिव वाला एस्पेक्ट हम ऊपर डिस्कस कराए, लेकिन नेगेटिव एस्पेक्ट के रूप में कुछ लोग इसको डेट ट्रैप मानते हैं। अब डेट ट्रैप के रूप में अगर जब हम इसको देखते हैं तो चाइना अफ्रीका की कई कंट्रीज को इंफ्रास्ट्रक्चर लोन दे रहा है, लेकिन अगर ये प्रोजेक्ट्स प्रॉफिटेबल नहीं हुए तो इन कंट्रीज को रीपेमेंट में डेफिनेटली इशू फेस करना पड़ सकता है, जैसा कि हमने होता हुआ श्रीलंका में देखा। अब इन सिचुएशंस में कंट्री के पास अपने स्ट्रेटेजिक असेट्स या रिसोर्सेज को चाइना के कंट्रोल में देने के अलावा कोई और ऑप्शन बचेगा नहीं, जो उनकी सोवरानिटी के लिए एक थ्रेट बन जाएगा। अब इसके अलावा चाइना के हैवी इंडस्ट्रियलाइजेशन से अफ्रीका का जो एनवायरनमेंट है वो भी इफेक्ट हो रहा है। अफ्रीकन गवर्नमेंट से इन इन्वेस्टमेंट्स का जो इकोनॉमिक बेनिफिट्स है उससे इतनी अट्रैक्टेड है कि अभी ये इश्यूज को लार्जली इग्नोर कर रहे हैं कि भाई एनवायरनमेंट में जंगल कट रहा है, कटने दो, चाइना की फैक्ट्री लगनी चाहिए। अब अगर हम चाइना का लॉन्ग टर्म गेम प्लान समझें भाई आखिरकार ये करना क्या चाहता है, देखो चाइना अपने इन्फ्लुएंस को स्ट्रेटेजिकली एक्सपैंड कर रहा है, बिल्कुल उसी तरह जैसे पुराने जमाने में सुपर पावर्स किया करते थे। यूरोप और नॉर्थ अमेरिका के साथ चाइना एक कॉशियस डिप्लोमेसी और साइबर टैक्टिक्स का यूज कर रहा है, लेकिन अफ्रीकन और थर्ड वर्ल्ड नेशंस के साथ एक फ्रेंडली और इन्वेस्टमेंट बेस्ड अप्रोच रख रहा है, जिसके थ्रू चाइना उनका एक स्ट्रॉन्ग अलायंस नेटवर्क बनाना चाहता है जो आगे चलकर पुराने वर्ल्ड पावर्स को चैलेंज देने में उसका मदद करेगा।
अब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी को कई लोग चाइनीज सेंचुरी कहते हैं, क्योंकि चाइना की इकोनॉमी पहले से बहुत फास्ट ग्रो कर रही है, लेकिन कोविड नाइनटीन के इकोनॉमिक इंपैक्ट ने इस ग्रोथ को स्लो डाउन कर दिया है। इस स्लो डाउन ने काफ़ी रेपरकशंस भी दिए चाइना को, पर आगे देखना ये होगा कि चाइना कैसे इस चैलेंजेस को हैंडल करता है। तो चलिए अब एक जियोपॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक चैलेंजेस देखते हैं। चाइना का अग्रेसिव मिलिट्री एक्सपेंशन और डोमेस्टिक पॉलिसीज उसकी ग्रोथ को काफी हद तक ब्लॉक कर रहे हैं। और वेस्टर्न कंट्रीज में चाइना के अगेंस्ट डिप्लोमेटिक सेंटिमेंट्स जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, स्पेशली उसका जो उइगुर मुस्लिम्स का ट्रीटमेंट है और इंटर्नमेंट कैंप्स हैं, है ना, और इन सब की वजह से एक नेगेटिव नैरेटिव वहां पे क्रिएट हो रहा है। अब इसके साथ साथ बुद्धिस्ट और फलून गोंग माइनॉरिटीज के अगेंस्ट भी हार्श एक्शंस ले रही है चाइनीज सरकार, जिस वजह से भी वेस्ट अब चाइना में हैवी इन्वेस्टमेंट से कॉशियस हो गया है। अब कुछ एक्सपर्ट्स ये भी स्पेकुलेट कर रहे हैं कि ये मूव्स चाइना के लिए फ्यूचर मिलिट्री एम्बिशंस की प्लानिंग हो सकती है। अगर कभी चाइना और यूएस या नेटो के बीच कॉन्फ्लिक्ट होता है तो भाई चाइना अफ्रीका में जो चाइना का इन्फ्लुएंस और इंफ्रास्ट्रक्चर है वो उनके ग्लोबल पावर प्रोजेक्शन में काम आएगा। लेकिन इसके साथ ही वॉर के दौरान उन अफ्रीकन कंट्रीज को भी रिस्क फेस करना पड़ेगा, क्योंकि चाइना के जो नेटवर्क्स और इन्वेस्टमेंट्स हैं वो वल्नरेबल हो जाएंगी। अब अगर हम मिलिट्री स्ट्रेंथ की बात करें तो आज के टाइम पे चाइना दुनिया की एक पावरफुल मिलिट्री फोर्स बन गया है, जो शायद सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट है। लेकिन रशिया के पास सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स हैं, पर उनका सिस्टम इतना ज़्यादा रिलायबल नहीं है कि भाई इमरजेंसी में सब मिसाइल्स काम कर पाएंगी, क्योंकि आज तक उन्होंने उसको टेस्ट ही नहीं करा। अब चाइना का जो फोकस है वो कन्वेंशनल और नॉन न्यूक्लियर फोर्सेस दोनों पे है, जिसमें हमने उसका पीएलएआरएफ देखा, और वो अपने इन्फ्लुएंस को एक्सपैंड करने के लिए सॉफ्ट पावर और इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट्स का स्मार्ट यूज भी कर रहा है, जो अफ्रीका में हमें क्लियरली देखने को मिला। अब ये पार्टनरशिप सिर्फ रिसोर्सेज और इकोनॉमी तक लिमिटेड नहीं है। चाइना का ग्लोबल इन्फ्लुएंस बिल्ड करने के लिए उसने एक नया मॉडल निकाला है। आज के ग्लोबल लैंडस्केप में जहां सुपर पावर नए अलायंसेज और स्ट्रैटेजीज एक्सप्लोर कर रही हैं, चाइना और अफ्रीका का ये रिलेशनशिप आने वाले समय में और भी इंपैक्टफुल और कॉम्प्लेक्स बन सकता है। अब चाइना का ग्लोबल डोमिनेशन का एक प्लान ऐसा हो सकता है जो ट्रेडिशनल मिलिट्री कैंपेन से हट के स्मार्ट स्ट्रैटेजीज, अलायंसेज और इकोनॉमिक कंट्रोल पर फोकस करता है। ये प्लान धीरे धीरे उनके एक्सपेंशनिस्ट टैक्टिक्स, साइबर वॉरफेयर और इन्फ्लुएंस बिल्डिंग के मिक्स से पूरा होता है। अब देखते हैं कि ये कैसा काम करेगा, लेकिन उसके लिए चाइना ने अपने लिए कुछ three to four steps strategy बनाई है। सबसे पहले स्ट्रैटेजी का पार्ट है अलाइज और स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप्स। तो सबसे पहले चाइना अपने करंट अलाइज को एक्टिवेट करेगा। रशिया और नॉर्थ कोरिया इसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। रशिया पहले ही यूक्रेन वॉर के दौरान चाइना का क्लोज अलाई बन चुका है और सैंक्शंस को इग्नोर करते हुए चाइना उसकी इकोनॉमिक मदद भी कर रहा है। इसलिए अगर चाइना ताइवान पर अटैक प्लान करेगा तो वो रशिया को अपने साथ ले सकता है। और नॉर्थ कोरिया जो अब तक साउथ कोरिया के इंडिपेंडेंस को कभी नहीं मान पाया, उस मोमेंट का यूज करके साउथ कोरिया पर प्रेशर बिल्ड कर सकता है।
अब दूसरा चाइना का हथियार है साइबर वॉरफेयर, कि छुपके से अटैक करें। अब चाइना का अगला बड़ा वेपन उनका साइबर वॉरफेयर का इंफ्रास्ट्रक्चर है। अब सोचो अगर एक सुबह अमेरिका उठे और देखे कि भाई इंटरनेट डाउन है, स्मार्ट डिवाइसेस फेल हो रहे हैं और गवर्नमेंट सिस्टम्स भी काम नहीं कर रहे, अगर यूएस साइबर अटैक में बिजी हो गया तो चाइना के वॉरशिप्स ताइवान पर शेल्स गिरा सकते हैं और अपना कंट्रोल एस्टैब्लिश कर सकते हैं। ये एक without firing a bullet strategy हो सकती है जिसमें चाइना छुपके से अपने गोल्स अचीव करेगा और यूएसए को बिजी रखेगा। अब तीसरा स्टेप जो चाइना ने डिवाइस करा है वो है strategic invasion points. China South China Sea में अपना कंट्रोल पहले से बना चुका है, लेकिन उसका नेक्स्ट मूव वियतनाम और फिलीपींस में अपने मिलिट्री बीच हेड्स एस्टैब्लिश करना है। वहां से वो यूएसए के अलाइज के अगेंस्ट अपने फुटहोल्ड को और स्ट्रांग बना सकता है और सिचुएशन को और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स भी कर सकता है। अब नॉर्थ कोरिया इस टाइम पर डीएमजेड यानी कि डीमिलिटराइजेशन जोन क्रॉस करके साउथ कोरिया पर डायरेक्ट थ्रेट क्रिएट कर सकता है, जो यूएस और अलाइज को और भी वीक कर देगा। और लास्टली सप्लाई चेन ब्लॉकेड। अब जंग में सप्लाई चेन एक क्रिटिकल फैक्टर होता है। रशिया ने यूक्रेन वॉर में जो सप्लाई चेन इश्यूज फेस किए वो चाइना यूएसए के अगेंस्ट क्रिएट कर सकता है। अब चाइना जो अफ्रीका और एशिया में अपना इकोनॉमिक और पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस ऑलरेडी बना चुका है, उन रीजन्स का यूज करके यूएसए को क्रिटिकल रिसोर्सेज और सप्लाई से कट ऑफ करने का ट्राई करेगा। अब ताइवान का सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री भी यहाँ इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि अगर ताइवान चाइना के कंट्रोल में आता है तो यूएसए के एडवांस टेक्नोलॉजी और मिलिट्री वेपन्स में डेफिनेटली इश्यूज आएंगे। और फाइनल स्टेप में यूएसए की पोजीशन पर चाइना चैलेंज करेगा। अब चाइना का एम डायरेक्टली यूएसए के साथ लार्ज स्केल मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट में एंगेज होने का नहीं है। उसको कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग है कि यूएसए की मिलिट्री कैपेबिलिटीज आज की डेट में कितनी है। अब उसका लॉन्ग टर्म प्लान है कि धीरे धीरे अपने अलायंसेस, रिसोर्सेज और रीजनल कंट्रोल को इतना एक्सपेंड करे कि वो ग्लोबल डोमिनेंस का सबसे बड़ा कंटेंडर बन जाए। अगर कभी हवाई जैसी स्टेट्स पर भी इन्फ्लुएंस दिखाया तो चाइना यूएसए के ग्लोबल इमेज को और भी ज़्यादा डैमेज कर देगा। इस स्ट्रैटेजी के थ्रू चाइना आगे चलकर एक ऐसी पावर बन सकता है जो बिना बड़ी मिलिट्री कॉन्फ्रंटेशन के अपने गोल्स को अचीव कर ले। लेकिन ये डिपेंड करेगा ग्लोबल रिएक्शन पर कि क्या यूएसए और उसके अलाइज टाइम पर एक्शन लेते हैं या धीरे धीरे चाइना का डोमिनेंस देखते रहे। लेकिन इस सबके बावजूद अभी तक हमने चाइना के बिगेस्ट असेट या वेपन के बारे में डिस्कस नहीं करा। जरा सोचिए क्या होगा वो। The answer to your question is data. तो चलिए डिस्कस करते हैं अगला, द डेटा वॉर. अब चाइना ने अपने ग्लोबल इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के लिए कई स्ट्रैटेजीज अपनाई हैं जो सिर्फ मिलिट्री और इकोनॉमिक पावर तक लिमिटेड नहीं है, बल्कि साइबर वॉरफेयर और प्रोपेगेंडा भी इनका एक बड़ा हिस्सा है। ये सब चाइना को एक ऐसे लेवल पर लेके जा रहे हैं जहां वो अपनी पोजीशन को पूरी दुनिया में एजर्ट करना चाहता है और साथ ही अपने क्रिटिसिज्म और ऑपोजिशन को भी टैकल कर सकता है। अब प्रोपेगेंडा और ऑनलाइन इन्फ्लुएंस की अगर हम बात करें तो चाइना का ऑनलाइन इन्फ्लुएंस काफ़ी स्ट्रक्चर्ड है, जिसमें वो प्रोपेगेंडा और मिस इन्फॉर्मेशन का इस्तेमाल करता है। उनके प्रोपेगेंडिस्ट कॉन्स्पिरेसी थ्योरी स्प्रेड करते हैं और मीम्स के जरिए चाइना के आइडियाज़ और नैरेटिव्स को वर्ल्ड ओवर प्रमोट करते हैं।
ये एक तरह का सॉफ्ट पावर टूल है जिससे वो अपनी आइडियोलॉजी और पॉलिटिकल पोजीशन को सटली पुश करता रहता है और उनको जो इंटरनेशनल क्रिटिसिज्म मिलता है उसका भी रिस्पॉन्स देते रहते हैं, जिसमें वो हार्श जस्टिस सिस्टम को एज अ डेटरेंट इस्तेमाल करेगा। अब चाइना के पास एक और डेटरेंट है, वो है उनका स्ट्रिक्ट और हार्श जस्टिस सिस्टम, जिसमें वो सीवियर पनिशमेंट्स और डेथ पेनल्टीज सिर्फ मेजर क्राइम्स के लिए नहीं बल्कि छोटे इन्फ्रैक्शंस के लिए भी दे सकता है। और इस वजह से चाइना अपने सिटीजन्स के साथ साथ कभी-कभी फॉरेन नेशनल्स को भी अरेस्ट कर लेता है, स्पेशली तब जब प्रिजनर एक्सचेंजेस या उसको इंटरनेशनल बार्गेनिंग करनी हो। जैसे एग्जांपल के तौर पे जब हुआई के सीईओ को कनाडा में अरेस्ट किया गया था तो चाइना ने तुरंत एक कैनेडियन सिटीजन को ड्रग चार्जेस पे अरेस्ट कर दिया। अब ये एक सिग्नल है कि भाई चाइना अपने अलाइज और एडवर्सरीज के साथ अपना इन्फ्लुएंस कैसे एजर्ट करता है और इंटरनेशनल स्टेज पर कैसे अपना रीच दिखाता है। China time to time manoeuvre करता रहता है। अब ताइवान पर चाइना का फोकस, और अगर हम रशिया यूक्रेन वॉर का ऑब्जर्वेशन करें तो चाइना का सबसे ज़्यादा स्ट्रेटेजिक फोकस ताइवान पर है, जो उसके मेजर एक्सपेंशनिस्ट गोल्स का एक मेजर पार्ट है। लेकिन वो रशिया यूक्रेन वॉर को भी क्लोजली ऑब्जर्व कर रहा है, क्योंकि उससे आइडिया मिल रहा है उसको कि भाई कैसे इंटरनेशनल रिस्पॉन्स को हम एक नैरेटिव बिल्डिंग में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब हो सकता है कि भाई अगर चाइना ताइवान पर एक्शन ले तो भाई world over west narrative change कर दे, लेकिन रशिया को जो सैंक्शंस और आइसोलेशन फेस करना पड़ रहा है उससे चाइना काफ़ी कुछ ऑलरेडी सीख चुका है, जिससे वो वो चीज़ नहीं होने देगा। अब ताइवान एक यूनिवर्सली रिकॉग्नाइज्ड इंडिपेंडेंट कंट्री नहीं है, इसलिए चाइना के पास एक लीगल स्टैंड पॉइंट का एज है। लेकिन यूएसए ने ताइवान की डिफेंस का कमिटमेंट दिया है, जो सिचुएशन को और भी ज़्यादा डेलिकेट बना रहा है। अब अगर चाइना ताइवान पर अटैक करता है तो ये एक मेजर ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट में बदल सकता है, इसके न्यूक्लियर कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। लेकिन शायद इसी वजह से चाइना अभी अपने अग्रेसिव प्लान्स को स्लो डाउन कर रहा है और ग्लोबल अप्रोच ले रहा है जो उसके लिए सेफ और स्ट्रैटेजिक होगी, और वो है साइबर वॉरफेयर की। अब चाइना का साइबर वॉरफेयर इंफ्रास्ट्रक्चर दुनिया में सबसे पावरफुल और ऑर्गेनाइज्ड सिस्टम्स में से एक माना जाता है। उनके पास साइबर वॉरियर्स तीन मेजर ग्रुप्स में डिवाइडेड हैं। एक मिलिट्री फोर्स जो साइबर अटैक्स के लिए ट्रेंड है, दूसरा गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का ग्रुप जो साइबर एस्पियोनाज और वॉरफेयर में इन्वॉल्व है, और तीसरा एक ऐसा लूज नेटवर्क है जिसमें नॉन गवर्नमेंट हैकर्स हैं जो चाइना के इंटरेस्ट्स के लिए वर्क करते हैं, लेकिन चाइना उन्हें हमेशा डिनायल मोड पे रखता है। अब चाइना के हैकर्स ने कई देशों के क्रिटिकल डेटा और सिस्टम्स को ब्रीच किया है। ऑस्ट्रेलिया के इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स के ब्लूप्रिंट्स तक हैक कर लिए गए थे। कनाडा और जापान पर भी कई साइबर अटैक्स हुए जो उनकी कंपनीज और इंस्टीट्यूट्स को टारगेट करते हैं। इंडिया ने भी कई denial of service attacks report किए हैं और यूक्रेन ने भी शुरुआती दिनों में साइबर अटैक्स फेस किए थे, जो शायद रशिया के बिहाफ पर चाइना नहीं करे होंगे। अब इवन वेटिकन, जो कि एक रिलीजियस अथॉरिटी है, उसने भी चाइना से लिंक्ड हैकिंग अटैक्स रिपोर्ट किए हैं।
अब सबसे ज्यादा टारगेट ऑफ कोर्स US रहता है। चाइनीज हैकर्स ने US मिलिट्री, गवर्नमेंट, कमर्शियल और इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशंस को टारगेट किया। 2010 में गूगल हैक हुआ था, जिसने उनके यूजर्स की प्राइवेसी को भी कॉम्प्रोमाइज कर दिया था। उसके बाद नॉर्थ्रॉप ग्रूमन और डो केमिकल जैसे डिफेंस और इंडस्ट्रियल जायंट्स पर भी अटैक करे गए। इन अटैक्स ने US के साइबर सिक्योरिटी को एक मेजर चैलेंज फेस करने पे मजबूर कर दिया। लेकिन इन साइबर अटैक्स का असली मकसद कुछ और ही है। चाइना का साइबर वॉरफेयर सिर्फ इंफॉर्मेशन चुराने या गवर्नमेंट सीक्रेट्स एक्सेस करने तक लिमिटेड नहीं होता। ये एक ऐसे लेवल तक जाता है जहां वो इंफ्रास्ट्रक्चर को डिसरप्ट कर सकते हैं और सिस्टम्स को डिसेबल कर सकते हैं और अपने एडवर्सरीज को एक इकोनॉमिक और स्ट्रैटेजिक लॉस दे सकते हैं। आप सोचो, अगर चाइना एक large scale cyber attack initiate करे जो यूएसए और अलाइज के क्रिटिकल सिस्टम्स को शट डाउन कर दे, इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड्स, कम्युनिकेशन नेटवर्क्स और जितनी भी बैंकिंग सिस्टम्स हैं उन सबको कॉम्प्रोमाइज कर दे। अब ये सब without a single bullet being fired हो सकता है और इस डिसरप्शन का फायदा उठाकर चाइना अपने स्ट्रैटेजिक गोल्स को अचीव कर सकता है, जैसे कि एक इमीडिएट रेड ऑन ताइवान। अब चाइना का बड़ा गेम प्लान क्या है? देखो, चाइना का प्लान बस मिलिट्री माइट और इकोनॉमिक पावर के थ्रू नहीं, बल्कि स्ट्रैटेजिक अलायंसेस, साइबर वॉरफेयर और इनडायरेक्ट इन्फ्लुएंस के थ्रू ग्लोबल डोमिनेंस एस्टैब्लिश करना है। और वो धीरे धीरे अपने पावर और इन्फ्लुएंस को इस तरह से बढ़ा रहा है कि ट्रेडिशनल मिलिट्री कॉन्फ्रंटेशन के बिना भी वो एक सुपर पावर बन सकता है। जैसे जैसे चाइना अपने साइबर कैपेबिलिटीज और डिप्लोमेटिक स्ट्रैटेजीज को रिफाइन कर रहा है, उसका फोकस ये है कि वो दुनिया में अपने लिए एक डोमिनेटिंग पोजीशन बनाए और अपने एडवर्सरीज को वीकन करे। अब एक कंक्लूजन इसका ये निकलता है कि चाइना के इंटरनेशनल एम्बिशंस क्लियर है और वो अपनी पोजीशन को as a global super power strengthen करना चाहता है, पर इसके लिए वो ट्रेडिशनल मिलिट्री कॉन्फ्रंटेशन से हटकर साइबर वॉरफेयर, इकोनॉमिक डोमिनेंस और स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप्स का इस्तेमाल कर रहा है। उनका focus slow and steady approach पे है और वो अपने अलाइज, साइबर नेटवर्क्स और इकोनॉमिक स्ट्रैटेजीज के जरिए ग्लोबल डायनामिक्स को अपने फेवर में बदल रहा है। अब ये स्ट्रैटेजी कम नॉइस क्रिएट करती है, लेकिन रिजल्ट उसी इंटेंसिटी से देती है जितना कि एक बैटल ग्राउंड में बुलेट फाइट से होता है। अब चाइना का ये अप्रोच उसके ग्लोबल टेक ओवर प्लान को रिफाइन और स्ट्रेंथन कर रहा है, जिसमें वो अपने एडवर्सरीज को वीकन करते हुए अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा रहा है और एक ऐसे फ्यूचर की तरफ बढ़ रहा है जहां वो एक अनडिस्प्यूटेड सुपर पावर बन सकता है। अब इसके बाद जब हम चाइना की साइबर वॉरफेयर या चाइना की हैकिंग को देख चुके हैं, तो सवाल ये उठता है कि भाई आखिरकार चाइना को डेटा चाहिए क्यों? अब चाइना के साइबर हैकिंग के एफर्ट्स और उसके टेरिटोरियल एक्सपेंशंस के पीछे असली मकसद क्या है? ये एक ऐसा सवाल है जो दुनिया भर के एनालिस्ट को सोचने पर मजबूर कर रहा है। अब चाइना के लिए ये सब सिर्फ टेक्टिकल और मिलिट्री एडवांटेज तक सीमित नहीं है, बल्कि अपने आने वाले इकोनॉमिक और ग्लोबल सुपर पावर गोल्स को अचीव करने का एक हिस्सा है।
सबसे पहले अगर हम डेटा और इंटेलिजेंस गैदरिंग की बात करें तो स्ट्रेटेजिक एडवांटेज के चलते हुए चाइना के साइबर हैकिंग का प्राइमरी मकसद टेक्नोलॉजी और मिलिट्री इंटेलिजेंस को गैदर करना है। अब इस इंटेलिजेंस को यूज करके चाइना अपनी मिलिट्री और इकोनॉमिक स्ट्रेंथ को ग्रो कर रहा है। ट्रेड सीक्रेट्स और टेक्नोलॉजिकल ब्लूप्रिंट्स को हैक करना उनके चाइनीज स्टाइल कैपिटलिज्म का एक सिग्निफिकेंट पार्ट बन गया है। जैसे ही वो कॉन्फिडेंशियल डेटा चुराते हैं, वो उसे अपने डोमेस्टिक कंपनीज को कॉम्पिटिटिव एज देने के लिए यूज करते हैं, ताकि वो मेजर वेस्टर्न प्रोडक्ट्स के चीपर वर्जन डेवलप कर सकें। और ये अपनी इकोनॉमी को फास्ट ट्रैक पर ले जाने का एक टूल है जो चाइना को ग्लोबल मार्केट में प्रेजेंट टाइम पे एक टॉप कंटेंडर बना रहा है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में। लेकिन उनका हैकिंग सिर्फ प्राइवेट कंपनीज तक सीमित नहीं है, वो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस और मिलिट्री डेटाबेसेस को भी टारगेट करते हैं, क्योंकि इनमें कॉन्फिडेंशियल डिप्लोमेटिक इंफॉर्मेशन और स्ट्रैटेजिक प्लान शामिल होते हैं। अब ये कॉन्फिडेंशियल डेटा फ्यूचर कॉन्फ्लिक्ट्स में काम आ सकते हैं, जिसमें वो यूएस और उसके अलाइज के सिस्टम्स को डिसेबल करने का एक तरीका ढूंढ सकता है। अब अगर हम अगली बात करें तो साइबर वॉरफेयर का रोल चाइना के फ्यूचर वॉरफेयर प्लान्स में एक की रोल प्ले करेगा। अगर कभी चाइना ताइवान या किसी और नेशन पर full stay full scale attack plan भी करता है तो यूएसए के क्रिटिकल सिस्टम्स को एक स्पेसिफिक मूवमेंट पर शट डाउन करना उन्हें वो स्ट्रेटेजिक एज दे देगा जो बैटल फील्ड में शायद China United States of America से ना ले पाए। जब यूएस अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को रीसेट करने में बिजी होगा, तब फिर से चाइना ताइवान पर अपना एक होल्ड एस्टैब्लिश कर लेगा, जो उसका लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजिक गोल उसे आराम से अचीव करवा के दे सकता है। अब चाइना ओपनली कभी अपने हैकिंग ऑपरेशंस को एक्सेप्ट नहीं करेगा। अक्सर जब उनसे पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि भाई हमें नहीं पता आप किस हैकिंग की बात कर रहे हो, लेकिन साइमल्टेनियसली वो दूसरी कंपनीज को हैक करते रहते हैं। ये डिनाई और डिसरप्ट स्ट्रैटेजी उन्हें प्लॉजिबल डिनाइबिलिटी देती है। अब अगर हम साउथ चाइना सी की बात करें तो रीजनल कंट्रोल और एक्सपेंशन के चलते हुए ताइवान और हांगकांग के साथ साथ साउथ चाइना सी भी चाइना के एक्सपेंशनिस्ट गोल्स का एक सेंट्रल पार्ट है। चाइना का क्लेम है कि वो साउथ चाइना सी में अपनी सॉवरेनिटी असर्ट करते हैं और वहां फॉरेन मिलिट्रीज के इंटेलिजेंस गैदरिंग एक्टिविटीज को रोकने का पूरा अधिकार रखते हैं। अब ये क्लेम उन्हें डायरेक्टली वियतनाम, फिलीपींस, इंडोनेशिया और कई दूसरे साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज के साथ कॉन्फ्लिक्ट में डाल रहा है। और ये वही रीजन है जहां चाइना ने मल्टीपल आर्टिफिशियल आइलैंड्स और मिलिट्री बेसेस एस्टैब्लिश करे हैं ताकि उनका प्रेजेंस परमानेंट हो और वो अपने क्लेम्स को प्रैक्टिकली और ज़्यादा इन्फोर्स कर पाएं। अब जैसे हमने देखा था कि हेग ट्राइब्यूनल ने फिलीपींस के फेवर में रूलिंग दी थी, लेकिन चाइना ने इंटरनेशनल रूलिंग्स को ओपनली इग्नोर कर दिया था। अपने हरासमेंट टेक्टिक्स और टेरिटोरियल क्लेम्स को उसने अग्रेसिवली कंटिन्यू रखा। अब उनका ये जो स्टैंड है वो हमें दिखाता है कि भाई उनका गोल सिर्फ रीजन को कंट्रोल करना नहीं है, बल्कि अपने नेबर्स को इंटिमिडेट करना है और अपने इन्फ्लुएंस में लाना है। अगर हम आसपास के रीजन्स की बात करें तो चाइना उनके लिए भी एक बड़ा थ्रेट बन गया है। अपनी साइबर कैपेबिलिटीज, मिलिट्री एक्सपेंशन और स्ट्रैटेजिक टेरिटोरियल क्लेम्स के साथ वो एक ऐसे पावर में ट्रांसफॉर्म हो रहा है जो किसी भी ट्रेडिशनल सुपर पावर से टक्कर लेने की क्षमता रखता है।
उन्होंने एशिया में अपना रीच ताइवान और हांगकांग से लेकर साउथ चाइना सी तक एक्सटेंड कर लिया है और ये चीज़ उनके रीजनल इन्फ्लुएंस को और भी सॉलिडिफाई कर रही है। अब चाइना के इस अग्रेसिव एक्सपेंशन और मिलिट्री बिल्डअप ने रशिया के साथ साथ दुनिया के कई और नेशंस को भी अलर्ट कर दिया है। उनका एम सिर्फ ये नहीं है कि वो एक रीजनल पावर बने, बल्कि अपने आसपास के कंट्रीज पर इतना कंट्रोल जमा लें कि अगर कभी उनको कोई बड़ा स्ट्रैटेजिक मूव करना हो तो उनके पास रेजिस्टेंस फेस करने का चांस बिल्कुल मिनिमम हो। हेंस एक ग्लोबल सुपर पावर बनने का चाइना का जो ये लॉन्ग टर्म गेम है, उसमें असली गोल सिर्फ टेक्नोलॉजी और मिलिट्री इंटेलिजेंस पर नहीं रुकता। ये एक वेल थॉट आउट प्लान का हिस्सा है जो उनको एक अनडिस्प्यूटेड ग्लोबल सुपर पावर बनने की तरफ लेके जा रहा है। साइबर वॉरफेयर, टेरिटोरियल एक्सपेंशन और इकोनॉमिक कंट्रोल के जरिए वो अपनी पोजीशन को ग्लोबली एस्टैब्लिश करना चाहता है। और ये सब स्टेप्स दिखाते हैं कि वो अपने पीसेस को धीरे धीरे बोर्ड पर रख रहा है और जब वक्त आएगा तो वो अपना स्ट्रैटेजिक मूव डेफिनेटली करेंगे। चाइना के एक्शंस उनके अलाइज और एडवर्सरीज के लिए एक वेकअप कॉल है, क्योंकि उनका ये प्लान इतना सटल और सिस्टमैटिक है कि जब तक वो अपने गोल्स अचीव करेंगे तब तक दुनिया उनका काउंटर प्लान करने में ऑलरेडी लेट हो चुकी होगी। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि भाई how will West react to this. तो दोस्तों, अगर चाइना के पास आज की डेट में अपने वेपन के तौर पे डेटा है तो भाई वेस्ट के पास अपने सैंक्शंस हैं जो अभी तक इफेक्टिव तो रहे हैं, लेकिन अभी चाइना ने रशिया के जरिए अपनी स्मार्ट डिप्लोमेसी के साथ इन्हें भी कुछ हद तक बाईपास करने का एक वे आउट ढूंढ लिया है। तो क्या है वेस्टर्न नेशंस की सैंक्शंस गेम, चलिए इसे जानते हैं। अब अगर हम सैंक्शंस वॉर को देखें तो डेफिनेटली इन्होंने रशिया को इंपैक्ट करा, लेकिन इन्होंने रशिया और चाइना की डायनामिक्स को भी इंपैक्ट करा। सबसे पहले हम अगर ऑयल शिपिंग और इंश्योरेंस के सेक्टर में देखें तो रशिया का जो डिपेंडेंस है वो काफ़ी हद तक चाइना के ऊपर बढ़ गया था। जब वेस्ट ने रशिया ऑयल शिपिंग को इंश्योर करने पर सैंक्शंस लगाए तो रशिया को अपनी एनर्जी एक्सपोर्ट्स के लिए जो ऑप्शंस थे वो बहुत लिमिटेड मिलने लगे। अब इस मोमेंट का फ़ायदा चाइना ने उठाया। चाइना ने अपने सुपर टैंकर्स और थर्ड पार्टी वेसल्स को इंश्योरेंस प्रोवाइड करने का काम शुरू कर दिया ताकि रशिया अपने ऑयल को एक्सपोर्ट कर पाए। अब एक चाइनीज एग्जीक्यूटिव ने रिवील करा कि 2023 में चाइना ने 18 सुपर टैंकर्स और 16 वेसल्स को इंश्योर करा, जिनके जरिए 15 million metric tons of crude oil transport हुआ। लेकिन इस मदद के पीछे चाइना का अपना मोटिव है। ये सिर्फ रशिया को सपोर्ट करने का एक रास्ता नहीं, बल्कि रशिया को चाइना पर और डिपेंडेंट बनाने का उसका एक टूल है। यानी जितना ज़्यादा रशिया चाइना के सपोर्ट पर डिपेंडेंट होता है, उतना ही चाइना उसके इकोनॉमिक और पॉलिटिकल डिसीजंस में इन्फ्लुएंस कर पाएगा।
अब दूसरा ट्रेड और युआन का डोमिनेंस। देखो, रशिया और चाइना के बीच अब ज्यादातर ट्रेड ट्रांजैक्शंस चाइनीज युआन में हो रही हैं, जैसा कि भारत ने करा था, जो चाइना के लिए एक मेजर विन है। पहले रशिया अपने एक्सपोर्ट्स का सिर्फ 0.5% युआन में करता था, लेकिन अब ये बढ़कर 14% हो चुका है। अब इससे रशिया का जो ट्रेड है और भी चाइना की तरफ शिफ्ट हो रहा है और चाइना डिमांड कर रहा है कि सारी की सारी ट्रांजैक्शंस जितनी भी बाकी बची हैं वो भी युआन में ही हो। अब इस वजह से युआन रशिया में डोमिनेंट करेंसी भी बन गया है, जो चाइना के लिए एडवांटेजियस है। पर इस शिफ्ट का डाउनसाइड रशिया को फेस करना पड़ रहा है, और वो डाउनसाइड ये है कि रशिया के पास युआन रिजर्व्स तो हैं, लेकिन उनका एक लिमिटेड इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस रशिया की ओवरऑल ट्रेड और इकोनॉमी को लिमिट कर रहा है। कुछ वैसा ही सिनेरियो जैसा भारत के रूपी के केस में हुआ था। अब रशिया के पास ऐसी करेंसी रिजर्व्स हैं जो ज्यादा ग्लोबल एक्सेप्टेंस नहीं रखते और रशिया के लिए ग्लोबली एसेंशियल गुड्स एक्वायर करना मुश्किल हो रहा है। अब अगला अगर हम साउथ चाइना सी और टेरिटोरियल कंट्रोल की बात करें तो इसमें भी सैंक्शंस का एक मेजर रोल है। अब चाइना ने अपने रीजनल एक्सपेंशन को सिर्फ इकोनॉमिक पार्टनरशिप तक सीमित नहीं रखा, वो साउथ चाइना सी में अपना कंट्रोल भी असेट कर रहा है, जो इंडोनेशिया, वियतनाम, फिलीपींस जैसे देशों के साथ कॉन्फ्लिक्ट्स को जन्म दे रहा है। अब हेग ट्राइब्यूनल ने भी, जो हमने पहले बात डिस्कस करी कि फिलीपींस के फेवर में रूलिंग दी थी, लेकिन चाइना ने इसको इग्नोर करते हुए हरासमेंट और टेक्टिक्स अपनाए, जो कि वो अग्रेसिवली अभी तक भी कंटिन्यू कर रहा है। अब ये सब दिखाता है कि भाई वो अपने रीजनल डोमिनेंस के लिए किसी भी इंटरनेशनल रूलिंग को नहीं मानता। अब इसी के बीच इन सब सैंक्शंस का फायदा चाइना रशिया के मंचूरिया और फार ईस्ट में रिसोर्सेज के लिए भी उठाना चाहता है। तो देखो, रशिया के कंटेक्स्ट में चाइना का लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट सिर्फ करंट ट्रेड और पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस तक लिमिटेड नहीं है। उनका एक मेजर टारगेट रशिया का मंचूरिया और रशियन फार ईस्ट है। ये रीजन्स चाइना के लिए क्रिटिकल रिसोर्सेज जैसे कि एनर्जी और वाटर होल्ड करते हैं, जो उनके ड्रॉट्स और वाटर शॉर्टेजेस को मिटिगेट कर सकते हैं। रशिया फार ईस्ट में वास्ट अनएक्सप्लोर्ड रिसोर्सेज रखे हुए हैं और चाइना अगर इनका एक्सेस पा ले तो उसका इकोनॉमी और एनर्जी सिक्योरिटी बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे। अब इसके बाद चाइना रशिया से हिस्टोरिकल रिवेंज लेने का भी सोच रहा है। अब चाइना को अपना पुराना हिस्ट्री भी याद है, जब 1858 में रशियन एम्पायर ने चाइना पर ह्यूमिलिएटिंग ट्रीटीज इंपोज की थी और मंचूरिया के रीजन्स छीन लिए थे। अब चाइना अपने पास्ट के जूनियर पार्टनर स्टेटस का गुस्सा भी कैरी करता है और वो रशिया पर अपने इन्फ्लुएंस को इस बार डोमिनेट करना चाहेगा। अब रशिया की वीकनेस ऑलरेडी हो चुकी है वेस्टर्न सैंक्शंस की वजह से और यूक्रेन वॉर के फेलियर्स में। अब जिससे चाइना को एक अपॉर्चुनिटी मिल गई है कि वो रशियन टेरिटरीज और रिसोर्सेज पर अपना लॉन्ग टर्म कंट्रोल एस्टैब्लिश कर पाए।
अब इसी के बीच अगर हम बिगर पिक्चर को एनालाइज करें तो रशिया इज गेटिंग वीक और चाइना इज राइजिंग. रशिया और चाइना का पार्टनरशिप अब जूनियर सीनियर पार्टनर से हटकर डिपेंडेंसी और डोमिनेंस पर शिफ्ट हो गया है। रशिया के पास अब सिर्फ न्यूक्लियर वेपन्स का स्ट्रेटेजिक एडवांटेज है, लेकिन उनका ओवरऑल इन्फ्लुएंस और रिलायबिलिटी हर एक सेक्टर में वीक हो चुकी है। चाइना जो अपने इकोनॉमिक और मिलिट्री स्ट्रेंथ में रैपिडली एक्सपैंड कर रहा है, इस डिपेंडेंसी का पूरा फायदा उठा रहा है और अपने ग्लोबल डोमिनेंस के गोल को अचीव करने के लिए रशिया को एक स्टेपिंग स्टोन की तरह यूज कर रहा है। अब चाइना के ये मूव्स उसके लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी को हाईलाइट करते हैं। वो रशिया के रिसोर्सेज, टेरिटरीज और इकोनॉमी को अपने एडवांटेज के लिए शेप कर रहा है। जब तक वो अपने बिगर गोल्स, जो कि एक ग्लोबल सुपर पावर का स्टेटस है और यूएसए का रिप्लेसमेंट है, जब तक वो ये अचीव नहीं कर लेता, ये वो रुकने वाला नहीं है। अब तब तक ये जो पार्टनरशिप है वो रशिया के लिए उतनी ही बेनिफिशियल नहीं होगी जितनी चाइना के लिए है। और जैसे जैसे रशिया वीकन होता जा रहा है, वैसे वैसे चाइना उसके ऊपर अपना कंट्रोल और इन्फ्लुएंस और भी बढ़ाता जा रहा है। अब इन सब पॉइंट्स को देखा जाए तो चाइना का रशिया के साथ ये रिलेशनशिप एक केयरफुली प्लान्ड और सेल्फ सर्विंग अप्रोच है, जो आगे चलकर उसको ग्लोबली और भी पावरफुल बनाने में मदद करेगा। रशिया के रिसोर्सेज और टेरिटरीज पर इंटरेस्ट रखते हुए चाइना अपने रीजनल और इंटरनेशनल गोल्स को अचीव करने में लगा हुआ है और ये क्लियर है कि वो रशिया की वीकनेस का पूरा पूरा फायदा उठाने से कभी नहीं रुकेगा। अब लास्ट में हम अगर अपनी बात करें कि भाई इन सब चीजों में हम भारत को कहां पे देखते हैं, तो वैसे तो अपने आप में एक ये बहुत लंबा टॉपिक, अगर आपको इसके ऊपर एक स्पेसिफिक वीडियो चाहिए तो आप कमेंट्स में जरूर मेंशन करिएगा, I will make on that. But present Bharat का कंटेक्स्ट हम तीन चार पॉइंट जो इस ब्रिक्स समिट के हाईलाइट्स थे जो वो रशिया के कजान सिटी में हुआ उससे समझ सकते हैं। अब यहां पे भारत ने अपनी स्ट्रैटेजिक डिप्लोमेसी का प्रदर्शन करते हुए चार महत्वपूर्ण पॉइंट्स पर फोकस करा। भारत की ये पूरी पॉलिसी का मकसद सिर्फ अपनी इंटरनेशनल इमेज को और मजबूत करना नहीं था, बल्कि अपने बड़े कॉम्पिटिटर्स खास तौर पर अमेरिका और चाइना को एक क्लियर और जोरदार मैसेज देने पर भी था। सबसे पहले बात हम करते हैं डी डॉलराइजेशन की और मल्टीपोलर वर्ल्ड के कॉन्सेप्ट की। अब भारत ने इस समिट के दौरान यह बात बिल्कुल साफ कर दी कि वो सिर्फ यूएस डॉलर पर ग्लोबल ट्रेड और इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन के लिए डिपेंडेंट नहीं रहना चाहता। अब भारत का मकसद है कि वर्ल्ड ट्रेड में एक से ज्यादा करेंसीज का यूज हो, यानी कि एक मल्टीपोलर करेंसी सिस्टम बनाया जाए, जिसका सीधा मतलब यह है कि अब सिर्फ डॉलर ही नहीं बल्कि हर कॉन्टिनेंट के बड़े देशों की करेंसीज भी ग्लोबल ट्रेड में शामिल होनी चाहिए। अब भारत ने इसके जरिए एक इनडायरेक्ट मैसेज चाइना को भी दिया, जो काफी टाइम से अपने युआन को ब्रिक्स की ऑफिशियल करेंसी बनाने का सपना दिखा रहा था।
अब भारत ने बिल्कुल साफ कर दिया कि अगर ब्रिक्स में करेंसी रिजर्व बनाने की बात होगी तो सिर्फ युआन नहीं बल्कि इंडियन रूपी और रशियन रूबल भी उसका हिस्सा होंगे। यानी भारत ने यह क्लियर किया कि ब्रिक्स एक मल्टीपोलर करेंसी ब्लॉक होगा जिसमें हर मेंबर का योगदान होगा और किसी एक मेंबर का डोमिनेंस नहीं होगा। इससे अमेरिका को भी यह सिग्नल मिला कि अगर उसने दूसरे देशों के साथ फेयर रिलेशंस नहीं बनाए रखे तो भारत के पास इंटरनेशनल ट्रेड को डॉलर से अलग ले जाने का ऑप्शन डेफिनेटली है। एंड ये करारा जवाब था जो यूएसए और कनाडा ने फाइव आईज अलायंस के चलते हुए निज्जर मर्डर केस में हमारे डिप्लोमेट्स, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज और हमारे लोगों को फ्रेम करा है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज भारत ने जो यहां पे करी वो है एस्ट्रो डिप्लोमेसी। अब इसमें भारत और रशिया ने अपने बीच एक अग्रीमेंट साइन करा है। अब कजान समिट के साइडलाइंस में भारत और रशिया ने एक बड़ी यूनिक और विजन से भरी पार्टनरशिप का अनाउंसमेंट किया, जिसे हम एस्ट्रो डिप्लोमेसी कहते हैं। भारत और रशिया ने मिलकर स्पेस एक्सप्लोरेशन कंसोर्टियम बनाया है, जो छोटे छोटे मॉड्यूलर न्यूक्लियर रिएक्टर्स को मून के सरफेस पर एस्टैब्लिश करने का प्रयास करेगा। यहां बात एक माइक्रो स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर की हो रही है जो सिर्फ पांच मेगावाट तक की बिजली जनरेट कर सकता है। यानी ये एक एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर है जो फ्यूचर में साइंटिफिक रिसर्च और एनर्जी रिसोर्सेज के एक्सप्लोरेशन में इसका बहुत तगड़ा योगदान होगा। अब इस अलायंस का सीधा मैसेज चाइना और अमेरिका दोनों को गया है। पहला ये कि भाई एक तो टफ रिस्पॉन्स है अमेरिका के उस अग्रेसिव स्टैंड का जिसके अगेंस्ट वो इंडिया को टारगेट करने में लगा हुआ है, जैसे कि खालिस्तानी गुरपतवंत सिंह पन्नू और कनाडा में ट्रूडो के एक्शंस के चलते हुए डिप्लोमेटिक टेंशन जो उसने सारी की सारी इंडिया पर डाल दी। अब दूसरा ये अग्रीमेंट रशिया का भी एक टफ रिस्पॉन्स है चाइना के खिलाफ कि भाई चाइना ने रशिया के साथ एक लूनर रिसर्च स्टेशन बनाने की प्लानिंग में रशिया को जूनियर पार्टनर की तरह ट्रीट करना शुरू कर दिया था, लेकिन रशिया ने भारत के साथ जुड़कर अपनी ऑटोनॉमी और डोमिनेंस का प्रदर्शन करा है। और जितनी अब तक हम नैरेटिव बिल्ड करते आए हैं रशिया के दौरान कि इट इज गेटिंग वीक, ये उसका भी उसको चाइना को एक कड़ा जवाब था। अब ग्लोबल साउथ और साउथ साउथ कोऑपरेशन की अगर हम बात करें, जो तीसरा एस्पेक्ट है, तो भारत ने यह भी डेमोन्स्ट्रेट करा कि भाई वो ग्लोबल साउथ के लीडर्स में से एक है और साउथ साउथ कोऑपरेशन का जरिया बन सकता है। इस पूरे कजान समिट के दौरान भारत ने यह एम्फेसाइज करा कि आज digital public infrastructure, disaster resilience infrastructure और इंटरनेशनल सोलर अलायंस जैसे इनिशिएटिव्स भारत की लीडरशिप में ग्लोबल साउथ के देशों में काफी प्रोग्रेस कर रहे हैं। यह सब उस पॉइंट को रीएम्फेसाइज करता है कि भारत के पास सिर्फ आइडियाज नहीं बल्कि रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट्स हैं जो डेवलपिंग नेशंस को एम्पावर कर सकते हैं। अब इस स्टेप से भारत ने अपनी इंटरनेशनल क्रेडिबिलिटी को और भी मजबूत कर दिया है। खास तौर पर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबरशिप के लिए भारत का क्लेम और भी ज्यादा स्ट्रांग हो गया है।
अब इस पूरी अप्रोच ने वेस्ट और स्पेशली US को भी ये सिग्नल दिया है कि भारत एक रिस्पॉन्सिबल और इंपैक्टफुल इंटरनेशनल प्लेयर है, जो सिर्फ बातें नहीं करता बल्कि ग्राउंड पर रियल प्रोजेक्ट्स भी इंप्लीमेंट करता है। और लास्टली इथियोपिया की ब्रिक्स में इनकलकेशन। अब अफ्रीका के इस रीजन में अपना प्रभाव बढ़ाने के लिए भारत ने स्ट्रैटेजिकली इथियोपिया को ब्रिक्स में शामिल करा के अपना फुटहोल्ड वहां पे मजबूत किया, जो इन दोनों नेशंस का रीजनल राइवल है। अब इस इंक्लूजन का सीधा इंपैक्ट यह है कि अफ्रीका में जो चाइना का प्रभाव था वो अब कम हो सकता है, क्योंकि इथियोपिया के ब्रिक्स में आने से वहां चाइना का इंफ्लुएंस डाइल्यूट होगा। भारत ने स्ट्रेटेजिक मूव से चाइना को इनडायरेक्ट मैसेज दिया है कि जो काम चाइना ने एससीओ यानी कि शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन में पाकिस्तान को इंक्लूड करके भारत के अगेंस्ट करा था, अब उसी तरीके से भारत ने ब्रिक्स में इथियोपिया को लाके चाइना को काउंटर किया है। इन चार मास्टर स्ट्रोक्स के जरिए भारत ने साफ और जोरदार मैसेज दिया है कि अब भारत एक रिस्पॉन्सिबल, ऑटोनॉमस और केपेबल ग्लोबल पावर बन गया है, जो कि इंटरनेशनल रिलेशंस में अपने इंडिपेंडेंट स्टैंड को प्रोजेक्ट कर सकता है। अब इस सब एनालिसिस को जानने के बाद what are your views about it? Will this Taiwan and North Korean peninsula region will be the next war theater? And India इसके दौरान क्या स्टैंड लेगा और क्या इंडिया को स्टैंड लेना चाहिए? So that was analysis for today's video. I hope you like it. What are your views about it? Do mention in the comments. If you want more videos like this, do mention in the comments. I'll see it and I'll respond to you personally.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।